माइक्रोसोफ पाउपॉइंट के कई वर्जिन्स पहले आ चुके हैं और हर नए वर्जिन में माइक्रोसोफ द्वारा कुछ नए फीचर्स एड़ किये जाते हैं साथ ही उसे कारी करने की दृष्टी से आसान बनाया जाता है MS पाउपॉइंट का उप्योग मुख्यतया स्कूल्स में, ओफिस मीटिंग्स में, सेमिनाज में किसी भी प्रोजेक्ट को प्रेजन्ट करने के लिए किया जाता है Microsoft PowerPoint 2016 इसके पुराने सभी वर्जिन से अधिक उप्योगी है इसमें कई नई चीजें दी गई हैं, जैसे ओनलाइन फोटो या पिक्चर्ज इंसर्ट करना ओनलाइन वीडियो इंसर्ट करना वन ड्राइव ऑप्शन की साहता से प्रेजन्टेशन को ओनलाइन सेव और शेयर करना इसके अलावा इसमें कई नई तरह के अनिमेशन इफेक्ट, थीम्स आदी दिये हुए हैं जिनकी साहता से आप अपने प्रेजन्टेशन को आकर्शक बना सकते हैं तो आईए अब आपको Microsoft PowerPoint 2016 की प्रारंभिक जानकारी देदें सबसे पहले Start या Window बिटन पर क्लिक करें All Programs में जाएं और यहां से PowerPoint 2016 पर क्लिक करें यह PowerPoint 2016 ओपन हो गया है Left and Side में आपको वो फाइल्स दिखाई देंगी जिन पर आपने पहले काम किया होगा और उन्हें आपको ढूढना नहीं होगा आप डिरेक्ली यहीं से क्लिक करके उनको उपन कर सकते हैं यहां पर कई तरह की Template दी हुई हैं जैसे Gallery, Parcel, Wood Type, इत्यादी इनकी सायता से आप अपनी पसंद और आवशक्ता के अनुसार अपना presentation बना सकते हैं जो भी Template आप Select करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें अब यह देखिए इसमें कुछ और Color Options भी आ रहे हैं इन में से जो भी आप चाहें वो चुन सकते हैं और उसको फिर खोलने के लिए Create पर क्लिक करें अब हम PowerPoint 2016 बंद कर देते हैं यह हमने देखा PowerPoint उपन करने का एक तरीका अब दूसरी तरह से इसे उपन करके देखते हैं स्टार्ट पर क्लिक करें नीचे बॉक्स में PowerPoint 2016 टाइप करें यह देखिए सबसे उपर यह नाम आ गया है अब आप चाहें तो एंटर प्रेस करें या फिर इसी पर क्लिक करके इसे खोल लें हम इसमें अभी blank presentation चुन रहे हैं PowerPoint के features का उप्योग करने से पहले हम इसके interface के बारे में जानेंगे साथ ही हम यह भी समझ जाएंगे कि जरुरत के समय कौन सा tool हमें कहा मिलेगा इस window में सबसे उपर आपको title बार दिखाई देगा जिस भी नाम से आपने file save कर रखी होगी वो नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा left side में यहाँ आपको quick access toolbar दिखाई देगा जिसकी सायता से आप ज्यादा तर काम आने वाले features जैसे save, undo, redo इत्यादी का उपयोग कर सकते हैं आप इन में अपनी जरुरत के अनुसार options add भी कर सकते हैं और जिन options की उपयोगिता नहीं हैं उन्हें हटा भी सकते हैं यहाँ पर आपको ribbon मिलता है जिसमें अलग-अलग tabs होते हैं जैसे file, home, insert, design, इत्यादी जब भी हम powerpoint open करते हैं तो by default home tab selected होता है हर tab में अलग-अलग blocks और उनके features होते हैं जैसे home tab में clipboard, slides, font, paragraph, drawing, editing, इत्यादी blocks होते हैं और उसके अंदर उनके features होते हैं इसी तरह से insert tab में slides, tables, images, illustrations, इत्यादी blocks होते हैं हर tab में आपको इसी तरह से अलग-अलग blocks और उनके features मिलेंगे यहाँ पर view tab के पास में tell me नाम का एक नया advanced feature है इसका उप्योग करने के लिए या तो यहाँ पर click करें या फिर अपने keyboard पर alter और Q keys प्रेस करें इस option की सायता से आप PowerPoint के किसी भी option पर शीक्रिता से पहुँच सकते हैं मालीजे आपको search करना है symbol option तो आप यहाँ type करें symbol यह देखिए यह option यहाँ पर दिखाई दे रहा है इस पर click करके आप इसे use कर सकते हैं right hand corner पर आपको ribbon display option मिलता है जिसकी सायता से आप इस ribbon को hide या unhide कर सकते हैं इसमें तीन options हैं पहला है auto hide ribbon अगर आप इस option को select करते हैं तो यह उपर जो ribbon था वो hide हो गया है जब भी आप उसे वापस चाहें तो उपर mouse ले जाकर के click कर दें तो वो ribbon आ जाएगा और उसके बाद फिर नीचे कहीं पर click करेंगे तो यह ribbon अपने आप hide हो जाएगा इसमें दूसरा option है show tabs इस option को select करने पर tabs आपको नजर आएंगे पर उनके अंदर जो blocks होते हैं या commands होती हैं वो नजर नहीं आएंगी उनको देखने के लिए जिस भी tab की commands या blocks आपको चाहें उस tab पर आप click कर दें तो यह देखें नीचे उससे जुड़े हुए सारे blocks आ गए नीचे कहीं भी click करने पर यह commands वापस से hide हो जाएंगे तीसर ओप्शन है Show tabs and commands इस पर click करने पर आपको सारे tabs और सारे commands नजर आएंगे और click करने पर भी यह height नहीं होंगे फिर इसके बाद आपको minimize, restore और close के buttons मिलते हैं Ribbon में सबसे पहला tab होता है file का जिसमें आपको options मिलते हैं यदि आप powerpoint 2007 पर काम कर रहे हैं तो यह options आपको office button के अंतरगत मिलेंगे देखिए यह new, open, save इत्यादी options आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं इस arrow पर click करने पर आप वापस main screen पर आ जाएंगे यहाँ पर जिस slide पर आप काम कर रहे होते हैं वो slide दिखाई देती है जैसे इस slide पर दो boxes बने हुए हैं प्लेस होल्डर पहले वाले box में लिखा हुआ है click to add title इसमें क्लिक करके आप जो भी title देना चाहें वो दे सकते हैं और नीचे वाले box में लिखा है click to add subtitle इसमें क्लिक करके आप जो भी subtitle देना चाहें वो दे सकते हैं आप चाहें तो इन boxes को चोटा या बड़ा भी कर सकते हैं इसे चोटा या बड़ा करने के लिए आप उस पर click करें और उसके बाद ये जो आपको चोड़ी शोटे circles दिख रहे हैं यहाँ पर mouse ले जाकर के उसे ड्रैक करके आप चोटा या फिर बड़ा कर सकते हैं लेफ्ट साइड में स्लाइड पैन होता है हम जितनी भी स्लाइड इंसर्ट करते हैं वो सब यहाँ पर दिखाई देती है और यहाँ से हम एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर जा सकते हैं स्लाइड पैन को छोटा या बड़ा करने के लिए जो बीच में एक लाइन दिखाई दे रही है इस पर माउस ले जाकर के क्लिक करें और उसके बाद लेफ्ट या राइट साइड में ड्रैक करके आप इसे छोटा या बड़ा कर सकते हैं एक से ज्यादा स्लाइड इंसर्ट करने पर राइट हैंड साइड पर आपको स्क्रोल बार दिखेगा इसकी सहायता से भी आप एक से दूसरी स्लाइड पर जा सकते हैं यह देखिए अभी हम first slide पर हैं, जैसे जैसे हम scroll bar आगे बढ़ाएंगे या नीचे की तरफ आएंगे, तो यह हम अगली slide पर पहुँचते जाएंगे, आईए अब हम screen के नीचे के हिस्से के बारे में समझते हैं, यह status bar है, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हम किस slide पर हैं और इस file में कितनी slides हैं, इसके अलावा आप अपने presentation के बारे में कोई note या comment भी दे सकते हैं, पर ध्यान रखें कि जो note या comment आप देंगे, वो slide show present करने पर नजर नहीं आएगा, इसके बाद यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के views हैं, जिने हम बाद में समझेंगे, यहाँ zoom का option है, जिसके साहता से आप slide को छोटा या बढ़ा करके देख सकते हैं, यहाँ से हम fit slide to current window option भी choose कर सकते हैं, जिससे slide window screen के size के हिसाब से fit हो जाएगी, यह हमने MS PowerPoint open करके रखा है, सबसे पहले हम file tab के अंतर गताने वाले options को एक-एक करके समझेंगे, यहाँ पर हम आपको एक बाद बता दें कि यह जो file tab आप देख रहे हैं, MS PowerPoint 2007 में यह office button के नाम से होता है, MS PowerPoint में नई file लाने के लिए shortcut keys control और N प्रेस करें, या फिर file tab में जाकर new पर क्लिक करें, आप चाहें तो यहाँ से template भी चुन सकते हैं, यदि आपको यहाँ दी हुई templates के अलावा कोई और template सर्च करनी हो, जैसे मान लीजे आपको birthday की template चाहिए, तो यहाँ उपर search box में type करें, birthday और फिर enter की press करें, यह देखिए birthday की templates यहाँ पर आ गई है, इन में से जो भी template आपको चाहिए उस पर click करके आप उस पर काम कर सकते हैं, यहाँ पर एक बात का धियान रखें कि template सर्च करते समय आपके system पर net connected होना चाहिए, पिछली page पर जाने के लिए home पर click करें, यहाँ ह लिए हम अभी सिर्फ एक slide पर काम कर रहे हैं, यह पहली slide पर हमने title और subtitle डाल दिया है, अब इस file या presentation को save करने के लिए shortcut keys control और S प्रेस करें, या फिर file tab में जाकर save पर click करें, यहाँ पर आपको file या presentation को save करने के लिए अलग-अलग locations मिलती हैं, अगर आपको one drive में file save करना ह तो one drive पर click करें, पर ध्यान रखें, इसके लिए आपका account इसमें बना हुआ होना चाहिए, यदि आप my documents या desktop पर file save करना चाहते हैं, तो this pc पर click करें, और in message जो भी option चुनना हो वो चुनलें, यदि in locations के अलावा किसी अन्य location पर file save करना हो, तो browse में जाकर, वो location चुनें, जि by default file my documents में save होती है, हम अपनी इस file को e drive में save करना चाहते हैं, इसलिए हम e drive select कर रहे हैं, अब आपको जिस भी नाम से file save करनी हो, वो नाम यहाँ पर दे दें, और नाम देने के बाद save पर click कर दें, देखे हमने जिस नाम से file save की है, वो नाम उपर title बार में नजर आ रहा है, अब हमें इस file को close करना है, तो हम shortcut keys, control और w प्रेस करेंगे, या फिर file tab में जाकर close पर click करेंगे, वापस हमको नई file लानी है, तो उसके लिए हम control और end keys प्रेस कर लेंगे, अब वापस इस file में हम कुछ काम कर लेते हैं, या कुछ type कर देते हैं, या हमने इस file में कुछ काम कि और अब हम इस file को अगर बिना save किये ही close करते हैं, तो यह देखिए, यहां पर एक dialogue box आजाएगा, जब यह आप किसी नई file में काम करेंगे, या किसी file को open करके, उसमें कुछ काम करेंगे, या changes करेंगे, और उसे बिना save करें, close करेंगे, तो यह dialogue box आजाएगा, अब अगर आप को इस file में और काम करना हो, तो cancel पर क्लिक करें, यदि आपको यह file save नहीं करना हो, तो don't save पर क्लिक करें, और यदि आप चाहते हैं, कि यह file save हो जाए, तो save पर क्लिक करें, हम इस file को save नहीं करना चाहते हैं, इसलिए don't save पर क्लिक कर रहे हैं, इसके पहले हमने जो file save की थी, माले जे हम उसे open करना चाहते हैं तो उसके लिए shortcut keys, control और O प्रेस करेंगे या फिर file में जाकर open option में यहाँ पर recent open की गई files के list मिलेगी उसमें अगर वो file दिख रही हो तो वहीं पर click करके उसे open कर लेंगे और अगर वो file का नाम यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा हो तो browse पर click करके जिस location पर आपनी file save की थी वहाँ जाकर के file को select कर लें और फिर open पर click करें यह देखें वो file open हो गई है हम इसे वापस close कर देते हैं आपनी जिस location पर file save की हुई है उसके अलावा अगर किसी अन्य location पर आप उस file को save करना चाहते हैं या फिर file में कोई changes या correction किये हुए हो और उस edited file को आप किसी अन्य location पर उसी नाम से या किसी अन्य नाम से save करना चाहते हैं तो उसके लिए आप save as option का उप्योग कर सकते हैं आईए देखते हैं कैसे, सबसे पहले तो उस फाइल को open करने के लिए shortcut keys control plus o press करें, यह देखिए अभी हमारी यह जो फाइल है वो e drive में saved है, इस पर click करें, यह file open हो गई है, अब इसमें जो भी changes करना हो वो कर दें, यह हमने subtitle हटा दिया है, अब file option में जा करके save as पर click करें, अब जिस भी location पर यह file save करना हो, उसे choose करें, हम my documents choose कर रहे हैं, अब अगर आप चाहें तो इसी नाम से file save कर सकते हैं, या फिर file का नाम बदल भी सकते हैं, हमने file का नाम बदल करके presentation one edited कर दिया है, और अब save पर click करके हमसे save कर लेंगे, पहले जो file हमने बनाई थी, वो e-drive में saved है, और changes करने के बाद हमने file को my documents में नए नाम से save कर लिया है, किसी भी text को cut, copy या delete करने के लिए सबसे पहले उसे select करना होता है, text को select करने के लिए जहां से text शुरू हो रहा है वहां mouse ले जाएं, और click करके button को छोड़े बिना जहां तक text select करना हो, वहां तक mouse को drag करें, एक और तरीका है, अगर पूरे paragraph को एक साथ select करना हो, तो paragraph में कहीं भी mouse से तीन बार जल्दी जल्दी क्लिक करें, यह देखिए, पूरा paragraph select हो गया है, अब हम इसे डी select कर देते हैं, ध्यान रखें कि ऐसा करने पर पूरा paragraph एक साथ select होता है, बीज में से अगर कहीं से भी कोई भी part या कोई sentence आपको select करना हो, तो उसके लिए वही drag करने वाला तरीका आपको यूज करना होगा, माली जी हमको इसमें से कुछ text डिलीट करना है, तो जो भी text डिलीट करना हो, उसको select कर लें, और उसके बाद keyboard में डिलीट की प्रेस कर दें, यह देखिए, selected matter डिलीट हो गया है, यदि आपको यह text box सहित, cut, copy या डिलीट करना हो, तो उसको select करने के लिए इस text पर click करें, और अब यह जो border आप देख रहे हैं, उस पर click करें, ऐसा करने से देखिए, यह text box सहित select हो गया है, अभी इस box में केवल title ही लिखा हुआ है, पर अगर इसके अंदर और कुछ text भी लिखा होगा, तो वो पूरा की पूरा एक साथ select हो जाएगा, और अब इसे आप cut, copy या डिलीट करेंगे, तो box और उसमें लिखा text, दोनों एक साथ cut, copy या डिलीट हो जाएगे, यदि आप slide के सभी text और box एक साथ select करना चाहते हैं, तो उसके लिए shortcut की है Ctrl A, ये देखिए, अब इसमें ये दो अलग-अलग boxes हैं, title और subtitle के लिए, Ctrl A प्रेस करने पर ये सब एक साथ select हो गए हैं, ये अभी हमने आपको बताया, text को select करना, अब हम देखते हैं, इसको cut, copy और paste करना, उसके लिए हम एक और slide इंसर्ट कर लेते हैं, ये हमने एक और slide ले ली है, अब पहली slide से माली जीए हमको title लेना है, इस title को यहाँ से cut करके हम अगली slide में चाहते हैं, तो पहले इसको select कर लेंगे, और अब हम clipboard block में जाकर के cut option पर क्लिक करेंगे, या फिर shortcut की control express करेंगे, अब ये देखिए, यहाँ से हमारा selected text कट गया है, और अब second slide पर क्लिक करके, यहाँ title वाले box में उसको paste कर देंगे, पेस्ट करने के लिए जहाँ paste करना है, यहाँ क्लिक करें, और उसके बाद clipboard block में paste option पर क्लिक करें, या फिर shortcut की control V प्रेस कर दें, तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जहाँ से हमने matter cut किया था, वहाँ से वो हट गया है, और जहाँ paste किया, वहाँ पर आ गया है, अगर हमको text copy करना है, तो उसके लिए भी सबसे पहले उसको select कर लिए, यहाँ से हम copy option पर क्लिक करेंगे, या फिर shortcut keys control C प्रेस करेंगे, यह matter copy हो गया है, प्रेस्ट करने के लिए जहाँ paste करना है, वहाँ क्लिक करें, और उसके बाद clipboard block में paste option पर क्लिक करें, या फिर shortcut key control V प्रेस कर दें, जिस test को हमने copy किया है, वो जहाँ से copy किया, वहाँ भी रहेगा, और जहाँ paste किया, वहाँ भी रहेगा, तो यह दोनों slide में यह title अब आ गया है, अगर delete करना हो, तो उसके लिए text को select कर लें, और keyboard पर delete key को प्रेस कर दें, यह देखें, यह delete हो गया है, अब हमारी second slide जो है वो पूरी खाली है, अब यहाँ से हमने matter तो सारा delete कर दिया है, अगर यह boxes भी delete करना हो, तो box select करने के लिए, box के border पर कहीं पर भी, mouse रखकर click करें, और फिर delete की प्रेस कर दें, अब यह देखें, हमारी पूरी slide खाली हो गई है, अब अगर हमको यह पूरा matter एक साथ copy करके दूसरी slide पर paste करना है, तो फिर हम Ctrl A से इस पूरे matter को select कर सकते हैं, यह देखें, अब यह box सहित पूरा की पूरा matter select हो गया है, और अब हम इसको cut या copy कर सकते हैं, हम इसको cut कर रहे हैं, यहां से cut करके, हमने इसको second slide में देजा करके paste कर दिया, यह देखें, पूरा matter यहाँ पर आ गया है, अब अगर आपको कभी पूरी की पूरी slide को उठा कर किसी दूसरी जगह paste करने की जरुरत हो, तो उसके लिए आपको पूरी slide select करना होगी, slide select करने के लिए, उस slide पर click करें, यह देखें, आपको एक border नजर आ रही है slide के आसपास, red color की, इसका मतलब है कि यह slide select हो गई है, अब अगर आप इसको cut करना चाहें, तो cut कर सकते हैं, copy करना चाहें, तो copy कर सकते हैं, और जहां ले जाकर इसे paste करना चाहें, वहाँ पर इसे paste कर सकते हैं, हम इसे cut करके, पहली वाली जो खाली slide है, उसके उपर paste करना चाहते हैं, तो हमने इसको select कर ही लिया है, अब हम इसको cut करेंगे, और पहली वाली जो slide है, इसके उपर mouse ले जाकर करके, वहाँ click करेंगे, और paste पर click कर देंगे, या फिर control V press कर देंगे, यह देखें, अब ये प अगर आप slide में किसी particular word को ढूणना चाहते हैं, तो उसके लिए home tab में, right hand side corner पर आपको find का button दिखेगा, उसपर click करें, इस dialogue box में जो word आप ढूणना चाहते हैं, वो type करें, और find next पर click करें, देखें, जैसे जैसे हम find next पर click करते जा रहे हैं, जहां जहां आगे और powerpoint लिखा हुआ है, वो highlight होता जा रहा है, यदि हम match case option को select करते हैं, तो ऐसे ही word ढूण पाएंगे, जिनके case यहां लिखे हुए word के case से match करते हों, यानि जो word आप ढूणना चाहते हैं, वो जिस case में लिखा हो, अर्थात अगर small letters में हो, तो यहां भी वो word small letters में होना चाहिए, अगर capital letters में हो, तो यहां पे भी उस word को capital letters में लिखें, अगर पहला letter capital है और बाकि small letters हो, तो उसे यहां पर भी उसी तरह से लिखें, अनिता आप उस word को नहीं ढूण पाएंगे, उधारन के लिए हम देख लेते हैं, हमने यहां पर power point लिखा है, वो पूरा small letters में हैं, अभी हमने आपको बताया कि आप उसको किस तरह से find next की सायता से ढूण सकते हैं, अभी match case को हमने select नहीं किया था, अब हम इसको select कर लेते हैं, और आप इसको ढूणने की कोशिश करते हैं, जैसे ही find next पर click किया, यह message आ गया, कि जो word आप चाहते हैं, वो नहीं मिल रहा है, तो अब हम इसको सही कर देते हैं, वर्ड में जहां पर दो जगर capital letters थे, वो हमने यहां पर भी type कर दिये हैं, अब हम इसको ढूणते हैं, यह देखिए, जैसे जैसे find next करते जाएंगे, जहां जहां पर वो word है, वो अपने आप highlight होता जाएगा, इसलिए ध्यान रखें, match case अगर आपने select किया हो, तो आपका word बिलकुल उसी case में type किया होना चाहिए, जिसमें की वो word है, अभी जो हम word ढूण रहे हैं, वो है power point, अगर हम यहां पर power point में से point हटा दें, केवल power ढूणना चाहें, तो हम वो भी ढूण सकते हैं, जैसे हम find next पर click करेंगे, यह देखिए, उसने power point में से, जो type किया हो हिस्सा है power, उसको पता दिया, और find next करते जाएंगे, तो वो जहां-जहां पर power आ रहा है, उसको highlight करता जाएगा, पर अगर हम find whole words only option को select करते हैं, तो फिर हम यह नहीं कर पाएंगे, हम इसको select कर लेते हैं, और अब अगर हम find next पर click करेंगे, यह देखिए, message आ गया है, कि जो word हम ढूणना चाह रहे हैं, वो नहीं मिल रहा है, वो इसलिए क्योंकि find whole words only option को select करने के बाद, हम केवल पूरा word ही ढूंड सकते हैं, उसके किसी हिस्से को यह ढूंड करके नहीं बताएगा, अब अगर हम यहां पर power point को अलग-अलग कर दें, यह हमने इनको दो अलग-अलग हिस्सों में बाट दिया है, अब पूरा word power point न हो करके power अलग और point अलग हो गया है, अब अगर हम इसको ढूंडने की कोशिश करेंगे तो यह हमको मिल जाएगा, यह देखिए, क्योंकि अब जो पूरा word है वो है power, इसलिए ध्यान रखें कि इस option को select करने पर आप पूरा word ही ढूंड पाएंगे, उसका हिस्सा नहीं, अगर आप slide में किसी word की जगह कोई और word जाते हैं, तो उसके लिए find के नीचे दिख रहा है replace option पर क्लिक करें, उधारन के लिए हम चाहते हैं कि file में जहां-जहां MS लिखा हुआ है, उसकी जगह पर Microsoft आजाए, तो उसके लिए find what में type करेंगे MS, और replace with में जो नया word आप चाहते हैं वो लिखें, तो वो हम चाहते हैं Microsoft, अब MS को Microsoft से replace करने के लिए आप देख सकते हैं, यहां पर दो options हैं, replace और replace all, पर replace वाला option अभी चालू नहीं है, इसको चालू करने के लिए find next पर क्लिक कर यह देखिए, जहां पर MS लिखा हुआ है, वो highlight हो गया है, अब अगर आप चाहते हैं कि आप एक एक करके MS को Microsoft से replace करें, तो उसके लिए हम replace option का use करेंगे, अभी सबसे उपर यह highlighted है, इसको हमको replace करना है, तो हम क्लिक कर देंगे, यह replace पे क्लिक करते ही, सबसे उपर वाला ज जो है, जहां पर MS लिखा हुआ है, वहां पर यह highlight हो गया है, अब आप देख लें, आपको इसको replace करना है या नहीं, अगर इसको नहीं करना है, तो वापस find next पर क्लिक करें, जहां पर अगली जगह पर MS लिखा हुआ है, वो highlight हो गया है, अगर इसको replace करना है, तो replace पर क्लिक करना हो वहाँ वहाँ पर words replace कर सकते हैं पर अगर आपको जितनी भी जगह पर MS लिखा है उस सभी को Microsoft से replace करना है तो उसके लिए option है replace all इस पर click करते ही message आ गया है कि चार जगह पर replacement उसको मिला है और वो उसने कर दिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह सारी जगह पर replacement हो गया है यहाँ पर हमने एक slide पर title और subtitle दे रखा है अब आगे काम करने के लिए हमें नई slide चाहिए तो उसके लिए home tab के slide block में new slide option में जाएंगे अब यहाँ पर आपको कई तरह के templates मिलेंगे जैसे अभी हम जिस slide पर काम कर रहे थे वो थी title slide इसके पास में है title and content अगर आप यह slide यूज करना चाहते हैं तो इस पर click करें यह देखिए slide आ गई है इसमें आप सबसे उपर title दे सकते हैं और इस नीचे वाले box में आप दिये गए title के बारे में points लिख सकते हैं या फिर आप इसमें table, chart, smart art graphics, picture, online pictures, videos वगेरा insert करना चाहें तो वो भी insert कर सकते हैं उधारन के लिए यहाँ पर हम आपको एक picture insert करके बता रहे हैं picture insert करने के लिए हम pictures वाले icon पर click करेंगे अब जिस भी location पर आपकी वो picture हो उस location पर जाएं हमारी जो picture है वो sample pictures में हैं इस पर double click करें और उसके बाद इसमें से जो भी picture आपको लेनी हो वो चुन लें और उसके बाद insert पर click करें यह देखे वो picture यहाँ पर insert हो गई है अब हम वापस new slide option में चलते हैं यहाँ पर अगली slide का नाम है section header अगर आपको title देना हो और उस title के संबंध में कुछ लिखना हो तो इस slide का use करेंगे हम इस पर click कर रहे हैं अब यहाँ जो भी मुख्य title है उसे उपर वाले box में type कर देते हैं यहाँ हमने type किया श्री राम चरित मानस अब अगर हम इसके संबंध में यह लिखना चाहते हैं कि इसके writer कौन है हमको लिखना है तुलसी दास्कृत तो यहाँ पर अब हम नीचे लिख देंगे तुलसी दास्कृत इसी तरह से slide का उपयोग करके अगर आपको किसी का quotation देना हो तो उपर वाले box में आपको quotation लिख दें और उसके बाद जिस भी महापुरुष का वो quote हो उसका नाम नीचे व तो आपको यहाँ से alignment से change कर सकते हैं यह दिखे यह इस तरफ आगया है इसी तरह यहाँ पर कई slides हैं जैसे अगर आपको slide में दो अलग-अलग content यूज करना हो जैसे दो chart insert करना हो या दो अलग-अलग tables इत्यादे insert करना हो तो two content slide ले ले लें यहाँ पर आप देख सकते हैं क यही दो अलग-अलग boxes है content के लिए जिसमें आप अलग-अलग content ले सकते हैं माल लीजिए पहले box में हमने एक picture insert कर ली तरीका वोई है जो आपको पहले बताया था और इसी तरह से दूसरे वाले box में अगर आप कोई दूसरा content डालना चाहें तो वो डाल सकते हैं या दूसरा अगर आपको कोई picture या video या कुछ और insert करना हो तो वो आप insert कर सकते हैं अब इसी तरह से अगर आपको किनी दो topics में comparison करना हो तो आप comparison वाली slide का उप्योग कर सकते हैं इस तरह से आप जो main title है वो सबसे उपर डाल सकते हैं और comparison जिन भी subjects का हो रहा है वो यहाँ नीचे डाल सकते हैं और उसके नीचे फिर आप जो भी points आपको comparison के लिखना हो वो points लिख सकते हैं अगर आपको सिर्फ title देना हो तो यह slide सिलेक करें इसी तरह आपको blank layout वाली slide चाहिए तो आप इसे सिलेक करें अगर आपको caption और content दोनों use करना हो तो इसे सिलेक करें अगर आप picture insert करना चाहते हैं और उस picture के बारे में कोई caption देना चाहते हैं तो यह slide सिलेक करें अब आपने जितनी भी slides इंसर्ट की हैं उन में से किसी भी slide पर जाने के लिए आप उस slide पर click करें जैसे आपको अब तीसरे नंबर वाली slide पर जाना है तो उस पर click करें यह देखें वो वाली slide यहाँ पर आपको दिख जाएगी या फिर आप scroll bar के द्वारा slides उपर नीचे कर सकते हैं scroll bar के नीचे दिये गए बटन के द्वारा भी आप पिछली और अगली slide पर जा सकते हैं माली जे आपको किसी slide का layout चेंज करना हो जैसे कि हमने यहाँ जो यह slide इंसर्ट की थी इस slide में हमने एक picture भी इंसर्ट कर रखी है अब हम चाहते हैं कि हम यहाँ पर दो अलग-अलग pictures इंसर्ट करें तो ऐसा करने के लिए हम home tab के layout option में जाएंगे और यहाँ से two content नाम का slide layout चुन लेंगे यह देखिए slide का layout चेंज हो गया है और अब हम यहाँ पर एक picture और इंसर्ट कर सकते हैं पिक्चर इंसर्ट करने का तरीका हम आपको पहले ही बता चुके हैं उसी तरह से आप दूसरी picture भी यहाँ इंसर्ट कर सकते हैं अब यहाँ पर home tab में layout के नीचे option होता है reset का अगर आपने कोई slide इंसर्ट की हो और उसके layout की formatting कर दी हो जैसे हम इस slide पर formatting कर देते हैं हम इस box को drag करके छोटा कर देते हैं इसमें लिखे text को bold कर देते हैं इसका font style भी change कर देते हैं अब इस box को drag करके हम दूसरी जगे shift कर देते हैं और यह जो हमने text लिखा था इसमें भी हमको जो भी changes करना हैं वो हम कर देते हैं हमने इसका font color बदल दिया box को छोटा कर दिया और हमने इसको भी drag करके दूसरी जगे पर रख दिया है अब इसे अगर हम वापस पहले जैसा करना चाहें तो उसके लिए reset option पर click करेंगे जैसे ही हम reset पर click करेंगे तो slide जो है back to normal हो जाएगी यानि जैसी originally वो होती है उसी format में आ जाएगी माली जीए ये हमारा एक presentation है अब आपको विशे के हिसाब से इसे अलग-अलग भागों में बाटना है उसके लिए दो slides के बीच में जहां आपको section बनाना है वहाँ पर click करें हम चाहें तो उस slide को भी select कर सकते हैं जिसके उपर हमें section बनाना है और उपर home tab के slides block में section पर click करते हुए add section option को select करेंगे अब यह यहां पर हमने दूसरी slide से section बनाया है अगर हम कहीं बीच में से section बनाते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं उसके उपर default section अपने आप बन जाता है अब हमें section का कोई नाम देना होगा यहां पर जहां untitled section नजर आ रहा है यहां हम right click करेंगे और rename section option को select करेंगे यहां पर section का नाम type करके rename पर click करेंगे इसी तरह हम अपने presentation में विशय के हिसाब से जितने भी हिस्से करना चाहते हैं उतने sections बना सकते हैं एक बात का ध्यान रखें कि जब हम presentation देंगे तो हमारे द्वारा बनाए गए sections प्रेसेंटेशन में दिखाई नहीं देंगे यह वर्गे करन हमने केवल अपने काम को आसान और सुविधा जनक बनाने के लिए किया है अब अगर हमको इस section हटाना है तो इसके लिए इस पर mouse ले जाकर के right click करेंगे और remove section पर click कर देंगे अब यह देखिए section हट गया है पर उसकी slides यहाँ पर है अब अगर हम चाहते हैं कि section के साथ साथ slides भी हट जाए तो उसके लिए वापस title पर right click करेंगे और remove section and slides पर click करेंगे ऐसा करने से आप देख सकते हैं कि वो section और उसके अंदर आने वाली सारी slides यहाँ से हट गई है अब अगर हमको सारे ही sections हटाना है तो उसके लिए remove all sections पर click करेंगे अब यहाँ पर cable slides दिखाई देंगी और जितने भी sections हमने बनाये थे वो सब की सब यहाँ से हट गए है इस section को उपर या नीचे करने के लिए हम move section up और move section down options का उपयोग कर सकते हैं अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो पूरा section अपनी slide सहित उपर आ गया है इसी तरह इसको हम नीचे भी कर सकते हैं अगर आपको किसी एक particular section की सभी slides को hide करना हो तो उस section के title name के पास जो arrow है उस पर click कर दें तो यह देखिए उस section की सभी slides hide हो गई है और यदि आपको sections की सभी slides को hide करना है तो उसके लिए किसी भी section के title name पर जाएं और right click करते हुए collapse all option को select करें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सभी sections की slides minimize होकर hide हो गई हैं और इस तरह हमें बस अपने presentation के sections ही नजर आ रहे हैं अब अगर आप किसी particular section की ही slides को देखना चाहते हैं तो उस section के title name के पहले जो arrow लगा है उस पर click करें इससे आपको केवल उसी section की slides नजर आएंगे जिस पर आपने click किया होगा और यदि आप अपनी सभी slides को visible करना चाहते हैं तो फिर से section के title name पर right click करके expand all option को select करें अब यह देखिए सभी sections की सभी slides यहाँ पर visible हो गई हैं यदि आप चाहते हैं कि section presentation के समय भी दिखाई दे तो उसके लिए आप new slide में जाकर section header template लें section की जो भी heading देनी हो वो यहाँ पर type कर दें इसी तरह से जहाँ जहाँ पर आपको section बनाकर heading देनी हैं वहाँ पर slide insert करके section heading दे दें अब जब आप slide present करेंगे तो section वाली slide भी present होगी यदि आप text की font change करना चाहते हैं तो पहले उसे select करें फिर home tab में font block में जाकर यहाँ से आप जो भी font चाहें ले सकते हैं देखिए जैसे ही हम किसी font पर mouse ले जाते हैं तो उस font का preview हमें अपने selected text पर नजर आने लगता है हमें ये font अच्छा लग रहा है हम इस पर click कर देते हैं ये देखिए selected text का font change हो गया है आप चाहें तो text लिखने के पहले भी font select करके text type कर सकते हैं इससे आपने जो font चुना होगा उसी font में text type होगा जैसे यहाँ पर हम आपको ये करकर दिखा रहे हैं अब हम पहले यहाँ से जो भी font हमें चाहिए वो select कर लेंगे ये यहाँ पर हमने font चुन लिया है अब जब हम type करेंगे तो वो हमारे चुने हुए font में ही type होगा ये देखिए इसी तरह यदि आप font size चेंज करना चाहते हैं तो पहले text को select कर लें फिर home tab में यहाँ font size option पर क्लिक करें और जो भी size आप चाहें उस पर क्लिक कर दें ये हमने 54 size पर क्लिक किया तो ये हमारे selected text का font size चेंज हो गया है आप चाहें तो increase font size और decrease font size options की साहता से भी font का size बढ़ा या घटा सकते हैं यदि आप किसी text को bold करना चाहते हैं तो उसे select करके bold option पर क्लिक करें या फिर shortcut keys control plus B प्रेस करें ये देखिए selected text bold हो गया है अगर इससे पहले की तरह normal करना है तो या तो वापस bold पर क्लिक करें या फिर control plus B प्रेस कर दें ये देखिए text normal style में आ गया है यदि आप text को italic style में करना चाहते हैं तो उसे select करके italic option पर क्लिक करें या control plus B प्रेस करें ये देखिए selected text italic style में आ गया है इसे वापस normal करने के लिए फिर से italic पर क्लिक करें या फिर control plus B प्रेस कर दें यदि आप text पर underline चाहते हैं तो उसे select करके underline option पर क्लिक करें या फिर control plus B प्रेस करें ये देखिए underline आ गई है यदि text पर से underline हटाना हो तो दोबारा उसे select करके control plus B प्रेस कर दें या फिर underline पर क्लिक कर दें यदि आप किसी text पर shadow effect देना चाहते हैं तो उसे select करने के बाद text shadow option पर क्लिक करें देखिए selected words की shadow आ गई है अगर इसे वापस normal करना हो तो फिर से इसे select करने के बाद text shadow option पर क्लिक कर दें ये shadow चले गई है यदि आप किसी word, sentence या paragraph को काटना चाहते हैं यानि cross करना चाहते हैं तो उसे select करने के बाद strike through option पर क्लिक करें ये देखिए selected text पर ये lines आ गई है यानि selected text कट गया है अगर इसे वापस normal करना हो तो फिर से strike through option पर क्लिक कर दें ये normal हो गया है यदि आप किसी word, sentence या paragraph के characters के बीच की space बढ़ाना या कम करना चाहते हैं तो उसे select करने के बाद character spacing option पर क्लिक करें यहां आपको spacing के अलग-अलग options मिलेंगे very tight में characters के बीच कोई space नहीं होता है वो बहुत ज्यादा पास-पास होते हैं tight में भी वो पास होते हैं normal में जिस तरह से या जितना space हमीशा होता है वो आपको मिलेगा loose में space थोड़ा बढ़ जाएगा very loose में characters के बीच space और ज्यादा बढ़ जाएगा इसमें से आपको जैसी भी spacing चाहिए हो वो आप ले सकते हैं आपने कोई word, sentence या paragraph टाइप कर लिया है और टाइप करने के बाद आप चाहते हैं कि आपके matter के सभी words capital letters में हो क्या फिर प्रतेक word का पहला letter capital हो या फिर सारे letters, small letters के रूप में नज़र आए तो ये काम आप change case option के साहता से कर सकते हैं home tab में जाकर change case पर click करें इसमें सबसे पहला option होता है sentence case ये by default on ही रहता है ये किस तरह से काम करता है इसको समझने के लिए हम एक sentence नीचे यहाँ पर type करते हैं ये हमने sentence type करना शुरू किया और पहला word लिखा how how लिखकर जैसे ही हम space bar प्रेस करेंगे तो ये देखिए how का at जो है वो अपने आप capital हो गया क्योंकि ये sentence का पहला letter है इस तरह जब भी आप कोई नया sentence type करेंगे उसका पहला letter capital ही आएगा ये हमने अगला sentence type करना शुरू किया पहला word लिखने के बाद जैसे ही हम space bar प्रेस करेंगे तो ये देखिए first का at capital हो गया यदि आपको किसी text के सभी letters को small letters में convert करना हो तो उसे select करके change case option में जाएं और यहां से lower case option पर click करें ये देखिए सभी letters small letters में convert हो गये हैं यदि आपको किसी sentence के सभी letters को capital letters में convert करना हो तो sentence को select करके change case option में जाकर के upper case option चुने ये देखिए ये जो sentences हमने select किये थे उनके सभी letters capital letters में convert हो गये हैं अब अगर हमको इन में से किसी एक sentence में हर word का पहला letter capital चाहिए यानि बाकिके letters small होंगे केवल पहला letter capital होगा तो उसके लिए sentence को select करके change case option में जाकर के capitalize each word option को चुनेंगे अब ये देखिए पहले sentence के मकाबले दूसरे sentence को जब आप देखेंगे तो इसमें हर word का पहला letter capital है इसका उपियोग मुख्य रूप से heading में लिखे text के लिए किया जाता है जैसे कि यहां उपर heading में हमने किया हुआ है आपने जो भी case use किया है उसको अगर आप उल्टा करना चाहते हैं याने capital को small letters में convert करना है small को capital में convert करना है तो उसके लिए change case option में जाकर के toggle case चुने उधारन के लिए यहां पर हमने सारे small letters का use किया है अब अगर हम change case option में जाकर toggle case चुनेंगे तो यह सभी capital letters में convert हो जाएंगे इस तरह से अब इसी तरह से हम इन sentences को select करते हैं अब इस पर अगर हम toggle case यूज़ करेंगे तो यहां पर जो capital letters हैं वो small में convert हो जाएंगे और जो small हैं वो capital में यह देखिए यह पूरा change हो गया है यदे आप presentation को आकरशक बनाने हैं तो किसी particular word, sentence या paragraph को color करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले उस text को select करें फिर font color option में जाएं यहां से जो भी color आपको पसंद आए उस पर click कर दें यह देखिए selected text का color change हो गया है अब यदि आप यहां दिये गए colors के अलावा कोई अन्य color का उपयोग करना चाहते हैं तो more colors option में जाकर और कोई color चुन सकते हैं यहां पर आपको दो options मिलते हैं standard और custom standard में आपको जो blocks दिख रहे हैं उन में से जो भी color आपको पसंद आ रहा है उसको आप select कर सकते हैं custom tab में जाकर आप अपनी पसंद का color चुन सकते हैं और color को अपनी आवशक्ता के अनुसार light या dark कर सकते हैं changes करने के बाद okay पर click करें देखिए text में वो color आ गया है font colors में आपको एक और option मिलता है eye dropper का इसकी मदद से आप screen पर और कहीं पर कोई जो दूसरा color होगा उस color को चुन सकते हैं यह हमने पहले इस text को select कर लिया है अब हम font color option पर जाकर eye dropper को select करेंगे और अब जो color screen पर से हमको pick करना है वहां mouse ले जाएंगे या वहां उस eye dropper को ले जाएंगे और जब यह square के अंदर वो color हमको दिख जाएगा तब हम वहां click कर देंगे और उसके बाद यह देखिए हमने जो text select किया था उसके अंदर वो color अपने आप fill हो गया है अब यदि आपको text पहले की तरह normal करना हो याने ये सारी colors जटाने हो तो text को select करके font color option में जाकर black color पर click कर दें यह देखिए यह color वापस black हो गया यदि आप text में की गई सभी formatting जैसे कि text का color change किया हो या फिर text को bold किया हो underline किया हो या italic किया हो font या font size चिंज किया हो इस तरह से कोई भी formatting अगर कर रखी हो तो उसको हटाने के लिए clear all formatting option का उप्योग किया जाता है यह यहाँ पर हमने text की formatting कर दी थी और अब इस पर से हमको formatting हटानी है तो हमने इसको select कर लिया है और अब clear all formatting option पर click करेंगे यह देखिए सभी formatting हट गई है और इस slide की जो default font और font size थी वो आ गई है यदि आपका कोई simple presentation बना हुआ है और आप उसे अपनी पसंद की theme और color देना चाहते हैं तो उसके लिए design tab में जाएं यहां themes block में आपको अलग-अलग type की color theme या templates मिलेंगी हर theme में निश्चित colors, fonts और formatting graphics का combination होता है जो आपके presentation को आकरशक रूप प्रदान करता है आप जब किसी भी theme पर mouse ले जाएंगे तो आपको उस theme का preview slide पर नज़र आएगा theme gallery में जब आप यहां click करते हैं आप यहां से जो भी theme select करेंगे वो theme सभी slides पर apply हो जाएगी यह देखिए सभी slides पर यह theme apply हो गई है यहां पर आपको जो theme आपने चुनी हैं उसी के अलग-अलग variants मिलते हैं जिसमें की अलग-अलग colors आपको मिल जाएंगे इन में से आप जो भी variant चुनना चाहें उसको चुन सकते हैं यह देखिए अब वो variant सभी slides पर apply हो गया है हम इसको वापस normal कर देते हैं normal करने के लिए हम office theme चुनेंगे यदि आप चाहते हैं कि particular theme केवल selected slide पर ही apply हो तो उसके लिए theme पर right click करके apply to selected slides option पर click करें यह देखिए वो theme केवल इसी slide पर apply हुई है इसी तरह आप चाहें तो अलग-अलग slides पर अलग-अलग theme भी use कर सकते हैं इसको हम वापस normal कर देते हैं यदि आप चाहते हैं कि कोई theme default theme की रूप में set हो जाए तो उस theme पर right click करके set as default theme option पर click करें अब जब भी आप ctrl plus n प्रेस करके नई फाइल लाएंगे तो जो theme आपने set की होगी उसी theme के साथ नई फाइल आएगी बाद में आप design tab में जाकर कोई भी theme select कर सकते हैं यदि आप theme gallery को quick access toolbar में add करना चाहते हैं तो किसी भी theme पर right click करें और add gallery to quick access toolbar option पर click करें यह देखिए यह theme gallery quick access toolbar में add हो गई है अब आप सीधे यहां से कोई भी theme चुन सकते हैं यह देखिए यह जो theme हमने चुनी वो यहां सभी slides पर आ गई है अब अगर आप इस theme के colors या font में बदलाव करना चाहते हैं तो उसके लिए यहां पर click करें अब यहां जब आप colors पर mouse ले जाएंगे तो बहुत सारे colors के आपको options मिल जाएंगे यह देखिए जैसे जैसे हम अलग-अलग colors पर mouse ले जा रहे हैं slide पर हमको वो colors बदलते हुए नजर आ रहे हैं इसमें से आपको जो अच्छा लगे उस पर आप click कर दें यह हमने colors change कर लिये हैं इसी तरह से अगर आपको font बदलना है तो fonts पर mouse ले जाएं यहां पर अब आपको अलग-अलग fonts नजर आ रहे हैं इसमें से जो font आपको पसंदो उस पर आप click कर दें इस तरह से हम किसी भी theme में color और font बदल सकते हैं अब अगर आप इस theme को save करना चाहते हैं तो उसके लिए यहां पर click करें और यहां सबसे नीचे option मिलता है save current theme इस पर click कर दें अब जहां पर भी आप इसे save करना चाहते हैं वहां पर ले जाकर आप इसे save कर सकते हैं आप इस file को जो भी नाम देना चाहें वो नाम दे दें हमने इसको नाम को नाम दिया my theme save पर click करदें यह theme save हो गई है जो theme आपने सेव की है वो आपको यहां gallery में भी नजर आएगी अगर आपको यह theme डिलीट करना हो तो वापस इस downward arrow पर क्लिक करके custom के अंतरगर जो आपको यह theme नजर आ रही है इस पर right क्लिक करें और डिलीट पर क्लिक कर दें एक बार फिर से आपसे पूछा जाएगा कि आप इस theme को डिलीट करना चाहते हैं यह इस पर क्लिक कर दें यह theme डिलीट हो गई है अब यदि आप अपने सिस्टम में से ब्राउस करके कोई theme निकालना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर नीचे option होता है browse for themes इस पर क्लिक करें और सिस्टम में जहाँ पर भी आपने theme सेव करके रखी हो वहाँ से आप उस theme को select करें और apply पर क्लिक कर दें यह देखिए यह जो हमारे पास saved theme थी वो अब यहाँ पर apply हो गई है यदि आप powerpoint presentation देते समय सामान्य से हट कर कुछ अलग type का presentation देना चाहते हैं जैसे कि आप चाहते हैं कि आपकी slide पूरी screen पर दिखाई दे या फिर आप slide के उपर नीचे या दाएं बाएं जगर छोड़ना चाहते हैं या आप उसे banner के रूप में दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए आप slide size option का उप्योग कर सकते हैं आईए पहले हम इस slide को full screen पर देखते हैं उसके लिए keyboard में F5 की press करते हैं देखिए अभी इस slide पूरी screen पर नहीं आ रही है इसके left और right side में ये black screen दिखाई दे रही है अब slide show से बाहर आने के लिए keyboard में escape की press करें अब slide का size change करने के लिए design tab के customize block में जाकर slide size option पर click करें यहां आपको standard और white screen ये दो options मिलते हैं आप इन में से कोई एक चुन सकते हैं हम यहां पर white screen चुन रहे हैं F5 की press करके हम इसे वापस full screen पर देख लेते हैं ये देखिए अब ये पूरी screen पर आ रही है Escape की press करके हम slide show से बाहर हो जाते हैं यदि आप कोई अन्य size चाहते हैं तो उसके लिए custom slide size पर click करें यहां से आप जो size चाहें वो चुन सकते हैं या फिर आप खुद ही जो size रखना चाहें वो यहां से change कर सकते हैं हम यहां white screen यानी 16-9 ही select रहने दे रहे हैं यहां से हम इसका orientation भी change कर सकते हैं जैसे अभी यह landscape है हम portrait चुन रहे हैं अब okay पर click करेंगे अब यहां पर दो options हैं maximize और ensure fit maximize चुनने पर अगर जो हमारा matter है वो slide के size से बड़ा होगा तो वो उससे बाहर हो जाएगा चुकि हमने slide का orientation change कर दिया है तो अगर matter या जो भी content होगा वो slide के size से बड़ा होगा तो वो उससे बाहर हो जाएगा कैसा वो दिखेगा यह हम देख लेते हैं maximize पर हम click कर रहे हैं हम इसको अच्छी तरह से देखने के लिए F5 की press कर रहे हैं ताकि हम इसको full screen पर देख सकें अब चुकि हमारा orientation portrait है इसलिए slide उस size में आ गई है और जो भी उससे ज्यादा matter है या content है वो सब उससे बाहर हो गया है जतना slide size में आ रहा है केवल उतना ही content हमको नजर आ रहा है बाकि कट गया है अब हम इसको फिर से normal कर देते हैं अब हम चाहते हैं कि जो भी size या orientation हमने change किया है slide का उसके अंदर पुरा matter हमारा आ जाए पुरा content आ जाए तो उसके लिए हम चुनेंगे ensure fit अब हम इसको f5 की press करके देख लेते हैं अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो भी content था image और text सबको मिला करके वो इस size में भी पुरा fit हो गया है उस पुरे content को fit करने के लिए हो सकता है कि जो matter है या जो image है वो छोटी हो जाए यदि आपको banner की तरह slide present करना हो slide size option में जाकर banner option सेलेक करें और ok पर click करें अब इन दोनों options में से जो भी आप लेना चाहें वो ले लें ensure fit पर हम click कर रहे हैं अब जैसे ही आप F5 की press करेंगे banner जैसी पट्टी दिखाई पड़ेगी जिसमें उपर और नीचे black screen दिखाई दे रही है और बीच में banner की पट्टी के रूप में slide नजर आ रही है इस तरह आप अपनी आवशक्ता नुसार slide का size चुन सकते हैं यदि आप सभी slides में या प्रतेक slide में अपनी पसंद का कोई color देना चाहते हैं या फिर आपको किसी slide में एक से ज्यादा colors करना हो या फिर color की जगह कोई picture का उपयोग करना हो या texture का उपयोग करना हो या अपनी पसंद के रंगों का कोई pattern इस्तामाल करना हो या आपने कोई theme का उपयोग किया हो और आप उसके graphics को हटाना चाहते हो तो ये सब आप कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में देखते हैं customize block में अगला option है format background इस पर click करें यहाँ पर color भरने के लिए अलग-अलग options हैं सबसे पहला है solid fill solid fill select करके जो भी color चुनना हो वो आप यहाँ पर click करके यहाँ से चुन सकते हैं click करने पर वो color आपकी slide के background में आ जाएगा आप चाहें तो color बदल भी सकते हैं इस तरह से इनके अलावा कोई और colors चाहिए हो तो more colors पर click करके यहाँ से आप वो चुन सकते हैं यहाँ पर भी आपको custom और standard दो option मिलते हैं custom या standard दोनों में से आप जो color चाहिए वो चुन सकते हैं custom में आपको color को light या dark करने की सुविधा भी मिलती है और इसके बाद OK पर click कर दें यहाँ नीचे transparency का option है इससे आप जो color आपने fill किया उसकी transparency बढ़ा या घता सकते हैं more colors के अलावा यहाँ पर नीचे eye dropper वाला option भी है अगर आप screen पर कोई और दूसरा color हो और उस color को pick करना चाहते हैं तो वो आप eye dropper की मदद से कर सकते हैं इस पर click करें अब इस eye dropper को आप mouse की सहायता से screen पर दिख रहे colors में से उस color पर ले जाएं जो आप यहाँ पर fill करना चाहते हैं अगर आपको black चाहिए तो हमारा जो text है उस पर eye dropper ले जाने पर black color आ गया है अगर आप white करना चाहते हैं तो यह यहाँ white पर हम ले गए जब square के अंदर वो color आ जाए इसका मतलब वो select हो गया है तो हम white चुन रहे हैं और उसके बाद हम उस पर click कर देंगे तो यह देखें पूरे background में white color आ गया अब हम अगले option पर चलते हैं फिल में अगला option है gradient fill solid में पूरा एक ही color आता है जबकि gradient fill में आपको एक color के shades दिखाई देंगे जैसे हम इसको select करेंगे तो यह देखें यहाँ पर screen पर blue के shades दिखाई दे रहे हैं light से dark की तरफ वो जा रहा है अब इसमें कुछ और options है नीचे यह कुछ preset gradients है इसमें आप देख सकते हैं कि अलग-अलग तरह से shading की हुई है कहीं पर नीचे light है, कहीं पर ऊपर light है कहीं पर बीच में light color है इसमें से अगर आपको कोई gradient चाहिए तो वो आप यहां से चुन ले जैसे यह top spotlight है इसको हमने चुना तो इसमें उपर से light आ रही है और इसके बाद type कैसा चाहिए वो आप यहां से चुन सकते हैं, यह linear, radial, rectangular, path, shared from title, यह अलग-अलग types हैं इसमें हमने shared from title चुना यह चुनने पर देखिए यह इस तरह से नजर आ रहा है अगर हम और कोई type चुनते हैं तो वो बदल जाएगा, linear में यह इस तरह से दिखाई दे रहा है इसमें से आपको जो भी ठीक लगे वो आप चुन सकते हैं यहां से लाइट का direction आप चुन सकते हैं वो आपको bottom right corner में चाहिए या फिर bottom left corner में चाहिए center में चाहिए जिस भी तरफ आपको light shade चाहिए वो आप यहां से चुन सकते हैं हमने यह from center चुना इसके बाद gradient stops है gradient stops में यह आप देख सकते हैं कहां से कहां तक white color है और अगर आप इसको बढ़ाएंगे तो उस हिसाब से white पढ़ता जाएगा कहां पर yellow रहेगा यह आप decide कर सकते हैं यह आपको changes slide पर नजर आ रहे हैं इसमें फिलहाल दो colors हैं यानि एक white का shade है और यह जो color हमने yellow या golden yellow कह लें यह जो color लिया है वो है अब अगर आपको इसमें और colors add करना हूँ तो किस gradient stop पर आपको वो color add करना है उस stop को आप select करें जैसे हमने बीच वाले stop को select किया है अब हम यहाँ पर कोई दूसरा color डालना चाहते हैं जैसे light green हमने select किया तो अब यहाँ पर देखिए यह तीन colors के shared आ गए है पहला gradient stop white का है फिर green का है और उसके बाद वो golden yellow की तरफ बढ़ता है अब आप चाहें तो इसमें और gradient stop बढ़ा करके colors भी बढ़ा सकते हैं जैसे हमने इसमें एक और stop बढ़ा दिया है और इसको हम और कोई दूसरा color दे देते हैं माले जै हमने light blue लिया अब यह देखिए इसमें एक और color बढ़ गया है अभी जो gradient stops को हम mouse की सहायता से move कर रहे थे वो आप चाहें तो position वाले option से भी कर सकते हैं यहां से भी इसकी position को आप घटा या बढ़ा सकते हैं और जिस stop की position को आप change करना चाहते हैं उस stop को आपको चुनना होगा और यहां से आप transparency और यहां से brightness बढ़ा या गटा सकते हैं इसके बाद अगला option है picture और texture fill इसको select करें इसको select करने पर जो background है उसमें texture आएगा इसमें अगर आपको background में picture चाहिए तो वो आपको insert करनी रहेगी जो भी file या जहां पर भी वो picture हो वहां से उस file को आप ले लें अब इसमें जो picture insert करना है वो अगर आपके system में कहीं saved है तो आप वहां से भी ला सकते हैं उसके लिए file पर click करें जिस भी location पर आपने file save कर रखी हो वहां से वो picture ले लें और insert पर click कर दें तो यह देखें background में वो picture insert हो गई है अगर आप net से कोई picture लेना चाहते हैं तो online पर click करके net से आप picture select कर सकते हैं एक इसमें बीच में option है clipboard का यह अभी on नहीं है यह उस इस्तिती में on होगा जब आपने कोई image copy करके रखी हो मालीजे हम slide पर यह जो image है इसको copy कर लेते हैं जैसे हम इसको copy करेंगे तो आप यह देख रहे हैं clipboard वाला option चालू हो गया है और अब जब हम इस पर click करेंगे तो यह copied image background में आ जाएगी इसके अलावा अगर आप background में texture चाहते हैं तो यहां पर आपको बहुत सारे texture मिलते हैं इसमें से जो texture आपको चाहिए वो आप as a background चुन सकते हैं इस तरह से पुरी slide पर वो texture आ जाएगा इससे तरह से यहां पर भी आप transparency को change कर सकते हैं और नीचे कुछ और options दिये हुए हैं इनका भी उपयोग करके आप देख सकते हैं कि किस तरह से इससे background में अंतर आएगा अगला option है pattern fill पैटन फिल में आपको यह अलग-अलग प्रकार के patterns दिखाई देंगे इसमें से जो pattern आप चुनना चाहें वो चुन सकते हैं और यहां से आप foreground याने आगे का color और background याने पीछे का color भी change कर सकते हैं जैसे foreground अभी इसमें blue है इसको हमने change करके yellow कर दिया और background को green कर दिया तो यह रेखिए इस तरह से नया pattern दुन गया जो भी background आपने select किया है उसको अगर आप सारी slides पर apply करना चाहते हैं तो उसके लिए apply to all पर click करें तो यह देखे सारी slides पर यह आ गया है और अगर आप background चेंज करना चाहते हैं वापस से उसको set करना चाहते हैं तो reset background पर click कर दें तो यह normal हो गई है हमारी slide अब हम वापस से background बना सकते हैं यहां पर नीचे एक और option है hide background graphics यह उस समय काम आता है जब हमने slide के लिए कोई theme चुन रखी हो जैसे उपर से हम कोई theme चुन लेते हैं यह हमने theme चुनी अब इस में slide में जो यह graphics हैं अलग यह जो designs बनी हुई हैं यह आपको हटाना है तो आप hide background graphics को select कर लें कि देखें select करते ही वो बागी की चीज़ें यहां से हट गई हैं और सारी slide से हटाना हो तो apply to all कर दें यदि आपने कोई presentation बना रखा है और आप उसे दिखने में सुन्दर और आकरशक बनाना चाहते हैं तो उसके लिए pictures का उप्योग कर सकते हैं picture insert करने के बाद आप उसका size change कर सकते हैं उसे crop करके कोई भी shape दे सकते हैं यहां हमने पहले से ही एक powerpoint presentation तयार किया हुआ है इसमें हम picture insert करने के लिए insert tab पर click करेंगे images block में यहां आपको pictures option दिखाई पड़ेगा इस पर click करें आपके system में जिस location पर भी file रखी है उस location पर जाएं यहां पर हम sample pictures वाले folder को select करके insert पर click कर रहे हैं अब इसमें जो भी pictures हैं उनके list यहां पर आ गई है इसमें हम lighthouse वाले picture insert करना चाहते हैं तो इसे select करके insert पर click करेंगे देखें यह picture slide में insert हो गई है आप देखेंगे जैसे ही picture insert हुई उपर अपने आप format tab खुल गया है इस tab के ribbon में दिख रहे options के बारे में हम आपको अगली कुछ वीडियोज में बताएंगे अभी हम इस picture को resize करके देखते हैं अभी यह picture size में बहुत बड़ी है आईए इसे थोड़ा सा छोटा करके देखते हैं picture को select करने के बाद जब हम उसके corners या edges पर mouse ले जाते हैं तो arrow का shape change होकर वह double sided arrow जैसा दिखने लगता है हम picture के edges पर mouse से click करके अंदर की तरफ ड्रैक करते हैं यह देखे picture का size छोटा हो गया है यदि इसी तरह आप इसे बाहर की तरफ ड्रैक करेंगे तो picture बड़ी होती जाएगी picture का size change करने का एक तरीका और है उसके लिए पहले picture को select करें और format tab के size block में जाकर यहां से picture की height आप change कर सकते हैं और यहां से आप उसके width चेंज कर सकते हैं यहां पर आपने देखा कि height चेंज करने पर width भी अपने आप change होती है और width चेंज करने पर height यदि आपको सिर्फ picture की height बढ़ानी हो तो आप picture के ऊपर वाली age पर जो गोल निशान दिख रहा है उस पर click करके ऊपर की तरफ ड्रैक करें यह देखिए picture की height बढ़ रही है इसे तरह यदि आपको picture की सिर्फ width बढ़ानी हो याने चोड़ाई बढ़ानी हो तो आप picture के left या right side वाली age पर जो गोल निशान दिख रहे हैं उन पर click करके ड्रैक करें हम right side से drag कर रहे हैं यह देखिए इस तरफ picture की width बढ़ रही है यदि आपको picture को crop करना हो तो picture को select करके crop option के downward arrow पर click करें यहाँ पहला option है crop इस पर click करें देखिए picture की edges पर black color के निशान आ गए हैं अब आपको जिस भी हिस्से से picture crop करनी हो वहाँ click करके drag करें यह देखिए picture crop हो रही है आप उपर नीचे दाएं बाएं जहां से भी चाहें इस picture को crop कर सकते हैं यदि आप किसी shape के अनुसार picture को crop करना चाहते हैं तो यहाँ downward option पर click करके crop to shape option में जाएं यह एक और menu open हो जाएगा इसमें से जिस भी shape के अनुसार picture crop करना हो उससे select करें यह देखिए जो shape हमने select किया था उसके अनुसार यह picture crop हो गई है crop में अगला option है aspect ratio इसमें square, portrait और landscape के अंतरगत अलग-अलग size दिये हुए हैं आप जिस भी size में picture crop करना चाहते हैं वो size चुने हम 2-3 चुन रहे हैं यह देखिए picture उस size में crop हो गई है यदि आपने किसी slide में एक से अधिक images या image और text insert किये हुए हैं और आप उनका order बदलना चाहते हैं यानि किसी भी text या image को आगे या पीछे करना चाहते हैं या किसी image का alignment बदलना चाहते हैं या उन्हें rotate करना चाहते हैं तो ये सब कैसे किया जा सकता है आईए देखते हैं इस document में हमने पहले से ही दो images डाल रखी हैं हमें इस पीछे वाली image को आगे लाना हैं तो उससे हमें select करना पड़ेगा उसको select करने के लिए पहले हम उपर वाली image पर click करके उसको थोड़ा सा सरका देते हैं और अब जो दूसरी image है उसको हम select कर लेंगे अब format tab के arrange block में जाकर bring forward option पर click करेंगे यह देखिए पीछे वाली picture आगे आगे है अभी हमने इस option का उपयो केवल दो images के लिए देखा अगर दो से ज्यादा images हूं तो हम किसी image को आगे की तरफ कैसे लाएंगे यह देखने के लिए हम एक picture और insert कर लेते हैं अब देखिए यहाँ पर तीन images हैं अब माल लीजे हम सबसे नीचे वाली जो image है उसको उपर लाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने पहले इसको select किया अब bring forward option के drop down arrow पर click करके bring to front option को select करेंगे यह देखिए यह image सबसे आगे आगे है यदे किसी image को पीछे की तरफ भीजना हो तो image को select करके send backward option पर click करें यह देखिए यह वाली जो हमारी image है वो इस image के पीछे चली गई है अब यहां पर सबसे उपर यह single tulip वाली जो picture है मान लेजे हम इसको सबसे पीछे भीजना चाहते हैं तो उसके लिए हम इस picture को select करेंगे और send backward में drop down arrow पर click करके send to back पर click कर देंगे यह देखिए अब यह दो जो pictures है उसके पीछे वो picture चली गई है हम उसको खसका करके देख सकते हैं यह देखिए अब यह जो picture है यह text के भी पीछे चली गई है अब अगर आप इसे text के आगे लाना चाहते हैं तो उसके लिए आप format tab में arrange के जो options है उनी का उप्योग कर सकते हैं bring forward पर जैसे ही हम click करेंगे तो यह देखिए text के उपर वो image आ गई है यहाँ पर सबसे नीचे option है selection pen इस option के सहायता से हम सभी images और text का order और visibility set कर सकते हैं उसके लिए इस option पर click करें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि picture 2 सबसे उपर है उसके नीचे है picture 1 उसके नीचे है picture 3 और सबसे नीचे है text जिसका नाम यहाँ पर content place folder 4 लिखा हुआ है अब यदि हम picture 2 को click करके नीचे drag करेंगे तो देखिए वो picture 1 के नीचे आ गई है अब यदि हम picture 3 को click करके सबसे उपर कर देते हैं तो यह देखिए हमारी सबसे पीछे वाली जो picture थी वो सबसे आगे आ गई है इसे तरह से अगर आपको text को सबसे आगे लाना है तो इसको click करके track करके सबसे उपर ले आए यह देखिए अब text सबसे उपर आ गया है और images पीछे चले गई हैं इस तरह से आप इनका order बदल सकते हैं यहाँ पर picture के नाम के आगे यह आँख जैसा एक जो निशान दिखाई दे रहा है अगर आप उस पर click करेंगे तो जिस भी निशान पर आप click करेंगे वो वाली picture document से हट जाएगी यह देखें वो निशान यहाँ से चला गया है उसकी जगए एक straight line आ गई है और document से वो picture भी हट गई है अगर वापस हम इस straight line पर click करेंगे तो वो picture वापस आ जाएगी इस तरह से यहाँ से अब हमने बागे सारी images नटा दी है एक image रखी है अब हम देखते हैं अगला option उसके लिए हमने इस image को select कर लिया है next option है align objects इस option की सायता से आप image को document में एक predefined position पर set कर सकते हैं इसके लिए इस option पर click करें यहाँ पर देखिए काफी सारे options है align left, align center, align top, इत्यादी इसमें से आप align के जिस भी option पर click करेंगे image वैसी ही align हो जाएगी जैसे हमने align left पर click किया यह देखिए image page के left side में shift हो गई है अब यहाँ पर left, center और right के बाद तीन options है align top, middle और bottom जिस भी तरफ आपकी वो image होगी जैसे अभी हमारी image left में है अब उस में आप image को top पर रखना चाहते हैं, middle में रखना चाहते हैं या bottom में रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप यहाँ इन तीनों options में से एप चुन सकते हैं मालीजे हमने यहाँ से चुना align bottom यह देखिए हमारी जो image है लेफ्ट साइड में ही नीचे की तरफ खसक गई है इसी तरह से अगर हम इसको right में align करेंगे तो यह ऐसी के ऐसी right में आ गई है अब right के अंदर आप इसको top, middle, bottom जहां चाहते हैं वहाँ ले सकते हैं हमने चुना top तो यह right में top पर आ गई है अब यहां पर rotate objects का option है इसकी साहता से हम image को rotate कर सकते हैं अब यहां नीचे जो options है उन पर जब आप mouse ले जाएंगे तो क्या changes picture में आएंगे वो आप preview में देख सकते हैं इसमें से आपको जजबी एंगल पर या जजबी तरह से picture को rotate करना हो वो आप कर सकते हैं इसके अलावा दूसरा तरीका है image के ऊपर आपको यह rotate करने के लिए निशान नजर आ रहा होगा इस पर प्लिक करके जजबी दिशा में आपको इसको rotate करना हो माउस को घुमा करके आप picture को उतना rotate कर सकते हैं जब आप उसको छोड़ेंगे उस एंगल पर picture rotate हो जाएगी जदे आपने slide में कोई image insert की है और आप उस image की style change करना चाहते हैं या image पर किसी तरह की border देना चाहते हैं या border का color, width तथा उसकी style change करना चाहते हैं तो यह सब आप कैसे कर सकते हैं आईए देखते हैं यहाँ slide में हमने एक image insert की हुई है इसकी style change करने के लिए पहले हम picture select करेंगे उसके बाद format tab के picture style block में जाएंगे यहाँ पर अलग-अलग तरह की styles दी हुई हैं देखिए इनमे से हम जिस भी style पर mouse ले जा रहे हैं image उस style में दिख रही है यहाँ पर आप एक drop down arrow देख रहे हैं इस पर click करने पर यह drop down menu open होता है यहाँ पर आपको अलग-अलग प्रकार की picture styles दिखाई देती हैं अब इस में से आप जो भी चाहें वो style ले सकते हैं हमने यह style चुनी है यहाँ पर आपको और भी options मिलते हैं पहला option है picture border इस option की साहता से आप image की border का color change कर सकते हैं यहाँ पर आपको अलग-अलग colors दिखाई पड़ेंगे यहाँ आप देख सकते हैं जिस भी color पर mouse ले जा रहे हैं image पर उस color की border दिखाई दे रही है इस में से जो भी color आपको पसंद आए उस पर click करें यह देखिए जिस color पर हमने click किया border पर वो color आ गया है इसे menu में नीचे आपको no outline option दिखाई पड़ रहा होगा यदि आप इसे select करेंगे तो image में से border हट जाएगी इस option के नीचे more outline colors का option है इसे click करने पर colors का एक menu open होगा जहां से आप अपनी पसंद का कोई भी color चुन सकते हैं इस menu में आपको standard और custom दो options मिलते हैं इस में से आप कोई भी color चुन सकते हैं custom में आप अपने हिसाब से color को dark या light कर सकते हैं color choose करके ok पर click कर दें यह देखिए हमने जो color choose किया था उस color की border यहाँ पर आ गई है अब हम आपको picture border के और भी options के बारे में बता देते हैं इसमें अगला option है eye dropper eye dropper को select करने के बाद आप mouse को जहां भी ले जाएंगे वहां पर जो color होगा वह आपको यह बताता है जैसे जैसे हम mouse घुमा रहे हैं जहां ले जा रहे हैं वह color उस पर आ रहा है अब इसमें से जो भी color आपको चाहिए जो कि आपको square के अंदर दिख रहा है वह अगर आपको चाहिए तो उस पर वही पर क्लिक कर देए यह देखिए border का color change हो गया है अगला option है weight जब आप इस पर mouse ले जाएंगे तो एक और menu open होगा इसमें आप देख सकते हैं अलग-अलग width वाली lines दिखाई दे रही हैं इनमें से आप इस भी size की border चाहते हैं उस line पर क्लिक कर देए अब यह देखिए जस line पर हमने क्लिक किया था image की border उस width की हो गई है इसी में नीचे more lines option भी है इसे क्लिक करने पर right side में एक window open होगी यहां से आप अपने अनुरसार भी border की चौड़ाई set कर सकते हैं अब इसमें आप अगर line हटाना चाहते हैं तो no line को select कर सकते हैं अगर आपको solid line चाहिए तो solid line select करें अगर आप gradient line चाहते हैं तो उसके लिए यह option चुने पर आपको जो भी changes हम करेंगे वो दिख सकें इसके लिए हम पहले इसके width यहां से बढ़ा देते हैं यह हमने border की width बढ़ा दी है अब जब हम gradient line select करेंगे तो और कुछ options यहां पर आ जाएंगे यहां पर preset gradients हैं आप चाहें तो इसमें से कुछ भी चुन सकते हैं अब हमने preset gradient चुना था तो इसमें आप देख सकते हैं कि उसी के हिसाब से border ऊपर की तरफ light है और नीचे की तरफ dark color में हैं आप यहां से type चुन सकते हैं shedding का direction क्या होगा वो यहां से आप चुन सकते हैं यहां से आप gradient stop चुन सकते हैं इसमें आप कितना part dark चाहते हैं कितना light चाहते हैं वो आप इन stops की मदद से change कर सकते हैं और जैसे हम यहां पर change कर रहे आप देख सकते हैं और यहां पर यह जो gradient stops हैं आप इनको add भी कर सकते हैं और घटा भी सकते हैं यहां पर यह 3 की जगर 4 कर दिए और अगर आपको कोई hटा ना हो तो इसको select करके remove gradient stop पर click कर दें तो वो हट जाएगा अगर आपको color में कोई change करना हो तो वो आप यहां से कर सकते हैं यह देखिए यह हमने color change कर दिया है इसमें जो gradient selected था उसका color change हुआ है जैसे हमने बीच वाले gradient का color change किया अब हमको last वाले gradient का color change करना है तो उसको select करेंगे और उसके बाद color में जाकर के हम वो color चुन लेंगे अब यह देखिए last वाले gradient stop पर red color आगया है इस तरह से आप इसमें और color जाट कर सकते हैं या उन्हें हटा सकते हैं इसी तरह आगे आप इसकी position, transparency, brightness यह सब यहां से घटा बढ़ा सकते हैं अगला option है dashes इस option को देखने के लिए हम पहले इस image को normal कर देते हैं इसके लिए यह हम यहां पर click करेंगे यह reset picture पर click करते ही यह देखिए picture normal हो गई है अब हम dashes वाले option पर जा करके जो भी outline हमको चाहिए उस पर हम click कर सकते हैं देखिए हम जब mouse ले जा रहे हैं तो ध्यान से देखने पर आप आएंगे कि picture के आसपास की जो outline है वो change हो रही है यहां से या तो आप जो भी आपको outline चाहिए चुन लें या फिर more lines के option आपको मिलेंगे यह वापस से यह window open हो गई है अब इसमें यहां से हमने dash type चुन लिया है और यहां से हमने उसके width बढ़ा दिया है ताकि वो हमको अच्छे से दिख सके यह दिखिए अब आप देख सकते हैं कि picture में जो हमने outline चुनी वो कैसे दिखेगी यदि आपने कोई image insert की हुई है और आप उस image पर shadow, reflection, glow इत्यादी effect देकर image को और अधिक आकरशक बनाना चाहते हैं या फिर आप image के layout को smart art graphics की साहता से बदलना चाहते हैं तो यह सब आप कैसे कर सकते हैं आएए देखते हैं picture border के बाद अगला option है picture effects इसकी साहता से आप image पर अलग-अलग effects डाल सकते हैं उसके लिए picture effect पर क्लिक करें पहला option है preset इसके उपर mouse ले जाने पर एक और menu open होगा इसमें भी आपको बहुत सारे options दिखेंगे जहां पर भी हम mouse ले जा रहे हैं image पर वैसा effect आपको दिखाई दे रहा है जिस तरह से आप preset के effects देख पा रहे हैं उसी तरह से shadow में भी जाकर के आप वो देख सकते हैं यहां पर आप ध्यान से देखें picture के बाहर जो border है उस पर यह shadow के effects आ रहे हैं हर option में से जो भी option आपको अच्छा लगे वो आप चुन सकते हैं यह reflection है इसमें picture के नीचे reflection नजर आ रहा है इसको अच्छे से देखने के लिए हम picture को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं अब हम देख पाएंगे अलग-अलग reflection variations चुनने पर picture में क्या बदलावा रहा है यहां पर glow का option मिलता है जिसके अंदर glow के variations हैं अब इसमें आप देख सकते हैं कि जो भी option हम चुन रहे हैं उसके हिसाब से picture में बाहर की तरफ आपको glow दिखाई दे रहा है soft edges के options भी हम देख लेते हैं इसमें जैसे-जैसे points बढ़ते जाएंगे वैसे-वैसे image की जो age है वो soft होती जाएगी इसी तरह से आपको यहां पर bevel और 3D rotation के options मिलेंगे जो भी options आपने चुने हैं अगर आपको वो हटाने हो तो उसी option के अंदर सबसे उपर उस option को हटाने के लिए एक option मिलता है जैसे shadow में no shadow है, reflection में no reflection मिलेगा सब में आपको सबसे उपर एक इस तरह का option मिलेगा जिस पर click करके आप उसे हटा सकते हैं last option है picture layout इस option पर click करने पर एक menu open होगा इसमें अलग-अलग तरह के layout हैं आप जिस भी layout को select करेंगे आपकी image text के साथ उसी तरह से set हो जाएगी इसमें से आपको जो भी पसंद हो उसको आप select कर सकते हैं यह देखिए यह picture का layout change हो गया है अब यहां पर आप जाहें तो कोई text type कर सकते हैं इस layout से related कुछ और options आपको यहां पर दिखेंगे इन में से आप जो चाहें वो select कर सकते हैं यदि आपने slide में कोई image insert की हुई है और आप उसके background को हटाना चाहते हैं या फिर image की sharpness और brightness को बढ़ाना या कम करना चाहते हैं या फिर आप image के color को बदलना चाहते हैं या image को transparent करना चाहते हैं तो यह सब आप कैसे कर सकते हैं आए इस वीडियो में देखते हैं इस powerpoint document में हमने पहले से ही एक image डाल रखी है image में editing करने के लिए हम image को select करेंगे image select करते ही उपर menu bar में format tab दिखाई दे रहा है हम इस पर click करेंगे इसमें edges block में पहला option है remove background इस पर click करें इस पर click करते ही image का color कुछ इस तरह का हो जाएगा और एक अलग menu open हो जाएगा जिसमें आपको कुछ और options लिखेंगे इन्ने से पहला option है mark areas to keep मतलब उन areas पर click कीजिए जिन्हें आप image में रखना चाहते हैं आप चाहें तो यह जो square बना हुआ दिख रहा है इसको drag करके भी उस area को select कर सकते हैं अब हम keep change पर click करेंगे यह देखिए यहां से पूरा background जो है वो हट गया है केवल फूल बचा है जिस तरह से हमने इस option का उपयोग किया उसी तरह से दूसरे options का उपयोग भी कर सकते हैं अगला option है corrections इस option को समझने के लिए हम एक दूसरी picture insert कर लेते हैं करेक्शन पर click करने पर आप देख सकते हैं कि यह menu open हुआ है जिसमें यही image अलग-अलग color format के साथ दिखाई दे रही है जिसमें sharpness और brightness कम या ज्यादा है हम जिस भी image पर mouse ले जाएंगे image में वो changes आपको नजर आएंगे अब हम इन में से किसी एक image पर click करते हैं जैसे हमने यह इस image पर click किया तो यह देखिए यह image change होकर ऐसी हो गई है हम दोबारा corrections option पर click करके आपको कुछ और options के बारे में बता देते हैं इस menu में नीचे की तरफ आपको picture corrections options दिखेगा इस पर click करें click करते ही right side में एक menu open होगा इसमें भी picture formatting के options आपको मिलेंगे जैसे sharpness के लिए preset option भी है जैसे कि उपर वाले menu में थे और उसी के नीचे slider है जिसकी सायता से भी आप sharpness कम या ज्यादा कर सकते हैं इसी तरह से आप brightness भी set कर सकते हैं अब हम आपको edges block के आने options के बारे में बता रहे हैं color option के सायता से आप image को अलग-अलग color दे सकते हैं यह देखिए जिस भी option पर हम mouse ले जा रहे हैं image का color वैसा हो रहा है आपको जो भी color set करना हो उस पर click कर दें आपको इस menu में नीचे भी तीन options दिखेंगे इनने से पहला option है more variations जिस पर mouse ले जाते ही colors की list दिख जाएगी इन में से आप चाहें तो अलग-अलग colors चुन सकते हैं उसके नीचे है set transparent color जिसकी सायता से आप image के background को transparent कर सकते हैं एक बात का ध्यान रखें इस option की सायता से सभी images का background transparent नहीं होता है हम इस पर click कर रहे हैं और अब हम इस picture पर click कर रहे हैं यहां पर देखिए इससे कोई फरक नहीं पड़ा है हम दूसरी picture पर यह करके देखते हैं उसके लिए पहले हम एक नई picture insert कर लेते हैं यह हमारी नई picture insert हो गई है अब इसमें हम इस option का उप्योग करके देखते हैं set transparent color हमने चुना और अब हम जहां पर भी click करेंगे वहां से वो color हट जाएंगे यह देखिए यह background transparent हो गया है सबसे last में picture color options हैं इस पर click करते ही right side में वही menu open होगा जो पहले हुआ था इसमें नीचे की तरफ आपको picture color वाले options दिखेंगे यहां से आप image के लिए कोई भी पसंदीदा color चुन सकते हैं यहां predefined options के अलावा sliders भी दे रखे हैं जिनकी साहता से आप image में अपने अनुसार color changes कर सकते हैं अब हमने यह जो भी changes किये हैं वो सब हटाना है picture को normal करना है तो reset पर click कर देंगे यह देखिये picture normal हो गए यदि अपने slide में कोई image insert की हुई है और आप उस पर artistic effect देना चाहते हैं या फिर image का size कम करने के लिए उसे compress करना चाहते हैं या आपने जो image slide में insert की है उसकी जगह अपने PC से या online कोई और image insert करना चाहते हैं या आपने जो भी changes image में किये हैं उन्हें हटाकर image को दो बारा पहले वाली सिदी में लाना चाहते हैं तो यह सब आप कैसे कर सकते हैं आईए इस वीडियो में दिखते हैं उसके लिए image को select करके adjust block के artistic effect option पर click करें यह drop down menu open हो गया है यहां पर देखे हम जिस भी option पर mouse ले जा रहे हैं image पर वैसे effect नजर आ रहे हैं अब इसमें से आपको जो भी effects set करना हो उस पर click कर दें इसी menu में नीचे की तरफ आपको artistic effects options दिखेगा जिसकी सायता से आप और भी effects image में डाल सकते हैं हम इस पर click कर रहे हैं click करते ही यह देखिए right side में एक menu open हो गया है artistic effects के सामने वाले box में जो drop down arrow है उस पर click करने पर यह जो वही वाला menu open हो जाएगा जो हमने यहां से खुला था आप उसको यहां से भी open कर सकते हैं और यहां नीचे दो sliders हैं उपर है transparency इस option की मदद से आप picture की transparency को कम या जयारा कर सकते हैं और उसके नीचे है smoothness इसकी मदद से हम picture की smoothness पढ़ा और घटा सकते हैं पिक्चर को वापस normal करने के लिए reset पर click करें चली अब हम आपको image को compress करके बताते हैं compress pictures हमें तब काम आता है जब हमें कोई ऐसी file भेजनी है जिसकी size बड़ी है और वो file size ज्यादा होने के कारण attached नहीं हो रही है compress pictures की सायता से आप image की file size कम कर सकते हैं इस image की quality पर कोई फरक नहीं पड़ेगा यानि image वैसी की वैसी दिखेगी इमेज को select करने के बाद इस option पर click करें यह देखिए एक window open हुई है इसमें कई options हैं पहला है apply only to this picture जो की by default selected है मतलब केवल picture compress होगी दूसरा है delete cropped areas of picture यह भी पहले से ही selected है इसका मतलब है कि यदि आप picture को crop करते हैं तो यह option crop किये गए area को हटा कर picture को compress करेगा उसके नीचे जो option selected है वो है use document resolution मतलब जो document resolution है वो वैसा कव वैसा रहेगा और यदि आप email भेजने के लिए document की file size को compress करना चाहते हैं तो इसके उपर वाला option मतलब email select कर सकते हैं इतना करने के बाद हम okay पर click कर देंगे इससे आपकी image का size compress हो जाएगा compress pictures के बाद next option है change picture जिसकी सायता से आप picture बदल सकते हैं इस option को click करने पर एक window open होगी जिसकी सायता से आप अपने computer से या फिर online कोई भी picture select कर सकते हैं हम computer से picture insert करना तो बता ही चुके हैं इस option की सायता से हम online picture insert करना भी सीख लेते हैं हम यहां दिख रहे बिंग image search option पर click करते हैं इस पर click करते ही कुछ categories आपको दिखाई पड़ेंगी आप यहां से भी आपकी इच्छानुसार category चुन सकते हैं और अगर आप चाहें तो यहां search में title डाल करके उस title से pictures चुन सकते हैं जैसे यहां पर हमको tulip flowers चाहिए तो हमने यहां type किया tulip यह tulips यहां पर search में option आ गया है इस पर click करके हम इसको search कर लेंगे यह देखिए अब यहां पर सारी जो images है यह tulip की हैं अब इतनी सारी images में से जो image आपको चुननी हो उस पर click करें और फिर insert पर click करें click करते ही पुरानी image नई वाली image से replace हो गई है और चलिए अब हम आपको last option के बारे में बता देते हैं उसके लिए हम इस image में कोई भी effect दे देते हैं अब हम इस picture का size भी बढ़ा देते हैं अब यदि हम इस effect को या किसी भी effect या color या फिर editing को image से हटाना चाहते हैं और चाहते हैं कि हमें वही original image मिल जाए तो हम image को select करेंगे और फिर reset picture के आगे दिख रहे है drop down arrow पर click करेंगे click करते ही यहां दो options दिखाई पड़ेंगे reset picture और reset picture and size अब यदि आप केवल picture को reset करना चाहते हैं यानि effects हटाना चाहते हैं तो पहला option चुनिए अब यह देखिए जैसे picture थी वैसी हो गई है मतलब effects हट गए हैं पर picture का size normal नहीं हुआ है हम इसे वापस effect वाली position में ले आए हैं अब अगर आप चाहते हैं कि picture भी reset हो जाए यान effects भी हट जाए और साथी साथ इसका size भी बदलकर original style में आ जाए तो उसके लिए हम दूसरा वाला option यानि reset picture and size चुनेंगे अब यह देखिए picture में से साथ effects भी हट गए हैं और size भी normal हो गया है MS powerpoint में एक बहुत ही अच्छा option है जिसका नाम है quick access toolbar इस toolbar की सहायता से हम तुरंट किसी भी option का इस्तेमाल कर सकते हैं उसके लिए आपको किसी भी tab में जाने के जरूरत नहीं होती इस toolbar में आप वो commands रख सकते हैं जिनके आपको अक्सर जरूरत पड़ती है इसके साथ ही आपने इसमें जो भी command add की हो उसे shortcut की द्वारा भी यूज़ कर सकते हैं quick access toolbar से आपके समय की बच्चत होती है और काम भी आसानी से हो जाता है तो आईए देखते हैं इसका उप्योग कैसे किया जाता है quick access toolbar menu bar के उपर left side में होता है जैसा कि इसका नाम है quick access मतलब जिसे हम तुरंत इस्तेमाल कर सकें या जिस पर हम तुरंत पहुंच सकें इस toolbar में वो commands रखी जाती है जिनकी हमें अकसर जरुरत पड़ती है इसमें by default तीन commands होती है save, undo और redo इन commands के बाद आपको एक downward arrow दिखेगा जिसके मदद से आप quick access toolbar में उपयोगी commands add कर सकते हैं हम इस पर click करते हैं ये देखे, drop down menu open हो गया है अभी इसमें केवल तीन commands के सामने टिकमाक लगा हुआ है इसका मतलब है कि ये quick access toolbar में पहले से ही है अब बाकी commands में से जो भी command आप यहाँ पर add करना चाहते हैं उन पर click कर दें जैसे उदारन के लिए हम इस menu में से new command को add करना चाहते हैं तो हम इस पर click कर रहे हैं ये देखे, new command quick access toolbar में add हो गया है अब अगर आपको इस option को use करना है यानि अगर आपको कोई नई file लानी है तो उसके लिए file में जाकर के new पर click करने की बजाए आप सीधे quick access toolbar में new पर click कर दें ये देखे, ये नई file आ गई है अगर हमको इसे हटाना हो तो वापस new पर click करके ये tick हटा देंगे आईए अब हम quick access toolbar के कुछ अन्य options देखते हैं इसके लिए हम इसे दोबारा open करेंगे इसमें more commands option पर click करें click करते ही एक नई window open होगी चूंकि हमने quick access toolbar के लिए ये window open की है तो यहाँ पर quick access toolbar selected है आपको इस list में कई सारे commands दिखाई दे रहे हैं इन में से आप कोई भी command select करके add कर सकते हैं उधारन के लिए हम इन commands में से copy command add करना चाहते हैं तो हम उस पर click करेंगे और फिर add button पर click करेंगे उस पर click करते ही ये देखिए copy command इस list में add हो गया है जिस तरह हमने एक command add किया है उसी तरह आप इस list में से और भी commands add कर सकते हैं जिस तरह से हमने ये commands add किये हैं उसी तरह से इन्हें remove भी किया जा सकता है उदारन के लिए हम new file command को remove करना चाहते हैं तो उस पर click करके remove बटन पर click कर दें ये देखिए new file command यहां से remove हो गया है इसके अलावा यहां दिये गए upward और downward arrows की सहायता से आप ये set कर सकते हैं कि कौन सा command आपको पहले चाहिए और कौन सा बाद में उदारन के लिए हमें copy command save से पहले चाहिए तो हम copy command को select करेंगे और इस upward arrow पर तब तक क्लिक करेंगे जब तक यह command सबसे उपर ना आ जाए इसी तरह से downward arrow की सहायता से आप किसी भी command को नीचे की तरफ shift कर सकते हैं उदारन के लिए हम save command को redo के बाद चाहते हैं यह देखिए यह redo के नीचे आ गया है अब इसे save करने के लिए ok पर click कर दें अब यह देखिए जो भी setting हमने की थी वो यहां उपर आपको नजर आ रही है यह copy command सबसे पहले आ गई है और save command redo के बाद में आ गई है और जो भी नए commands हमने add किये हैं वो भी यहां पर नजर आ रहे हैं quick access toolbar में commands add करने का एक और तरीका है हम insert tab के ribbon में दिख रही text box command को quick access toolbar में add करना है तो हम text box command पर right click करेंगे ऐसा करते ही देखिए एक menu open हुआ है इसमें सबसे पहले option है add to quick access toolbar हम इस पर click करते हैं यह देखिए text box command quick access toolbar में add हो गया है अब इस drop down menu में सबसे आखरी option है show below the ribbon इस option को click करने पर quick access toolbar ribbon के नीचे आ जाएगा यह देखिए quick access toolbar ribbon के नीचे shift हो गया है इसे वापस उपर shift करने के लिए quick access toolbar पर right click करें और show quick access toolbar above the ribbon पर click कर दें आप quick access toolbar में दी गई commands को shortcut keys से भी इस्तिमाल कर सकते हैं उसके लिए पहले आपको अपने keyboard की alter key प्रेस करना होगी उसे प्रेस करते ही आपको quick access toolbar में number और tabs पर alphabets दिखने लगेंगी इन numbers और alphabets को प्रेस करने पर यह option apply हो जाएंगी माल लेजिए हम save का option यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर जो number दिया हुआ है वो है 4 तो हम keyboard पर 4 number की प्रेस कर देंगे यह दिखिए save की window open हो गई है इसी तरह जब भी आप यहाँ दी गई commands shortcut की द्वारा यूज करना हो तो alter की प्रेस करें सारे numbers और यह alphabet वापस यहाँ जाएंगे फिर आप इस message इसका भी उपयोग करना चाहें कर सकते हैं quick access toolbar में जितने भी commands add होते जाएंगे number इस तरह से बढ़ते जाएंगे जैसे 9 के बाद 090807 इत्यादी alignment हमें यह दर्शाता है कि जब हम किसी file में काम करेंगे तो हो किस side से आरंभ होगा चार तरह के alignments होते हैं left alignment, right alignment, center और justify आईए हम इस video में इनको एके करके समझते हैं by default ms powerpoint में center alignment set होता है यानि जब भी आप इसमें कुछ type करेंगे तो text center में type होगा जैसे अभी हमने यह type किया यह center में आया है लेकिन यदि आपको कोई text left में लिखना हो तो उसके लिए home type के paragraph block में जाकर align left option पर click करें यह देखिए cursor जो है वो left में आ गया है अब हम जो भी text type करेंगे वो left side में type होगा एक बार का ध्यान रखें कि या तो आप text type करने से पहले जो alignment चाहिए वो select करें जैसे हमने पहले ही select किया था तो जो भी हमने text type किया वो left से शुरू हुआ पर अगर आपने text पहले से type कर रखा है तो उससे select करके आप उसका alignment बाद में भी बदल सकते हैं जैसे अब इस text को अगर हमें center align करना है तो इसको select करने के बाद हम center align पर click करेंगे यह देखिए यह center में आ गया इसी तरह यदि आपको right align करना है तो text को select करके right align पर click कर दें यह देखिए text right में आ गया अब जो भी text आप type करेंगे वो right side से type होगा अगला option है justify इसे समझने के लिए हमने यहाँ पर यह data ले रखा है इसमें आप देख सकते हैं कि जो सभी lines हैं वो left side से तो एक सीध में हैं लेकिन right side में कोई line छोटी है कोई बड़ी है अगर हम इसे दोनों तरफ से equal करना चाहते हैं यानि left और right दोनों side से lines एक सीध में हो तो उसके लिए paragraph को select करके justify option पर click कर दें यह देखे इस paragraph की सभी lines दोनों तरफ से बराबर हो गई हैं इस तरह आप alignment option का उप्योग करके अपने document को व्यवस्थित रूप से लिख सकते हैं मान लीजे आप अपने powerpoint presentation में किसी text को list के रूप में प्रस्तूत करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वो सुन्दर और स्पष्ट दिखाई पड़े तो उसके लिए आप अपने presentation में bullets और numbers का उप्योग कर सकते हैं आईए आपको बताते हैं कैसे यहां हमने कुछ matter पहले से type करके रखा है यदि हम इसे एक नजर देखते हैं तो यह सपष्ट नहीं होता कि यह paragraphs हैं या अलग-अलग points हैं आईए हम इनके आगे bullets या numbers दे देते हैं इसके लिए इस matter को select करके paragraph block के numbering option में चलते हैं यहां पर आपको numbering की अलग-अलग styles मिलेंगी आपको जो ठीक लगे वो आप select कर लें यह तो अभी आपने पहले से type किये हुए matter पर numbering करना सीखा पर मालीजिए कि आपने अभी matter type नहीं किया है और अब आपको कोई list बनानी है और वहाँ पर numbers देना है तो आप matter type करने के पहले भी numbering का जो option है उसको on कर सकते हैं उसके लिए हम paragraph block में जाकर जिस भी style में हमको numbering करना है वो style चुन लेंगे यह देखें यहाँ पर हमने एक point लिखने के बाद जैसे enterprise किया तो यहाँ पर दूसरा point अपने आप उसके नीचे आ गया है इस तरह से आपको जितने भी points लिखना हो सब में numbering होती जाएगी अब अगर आप किसी point के अंदर कोई sub point देना चाहते हैं तो उसके लिए end में cursor ले जाकर के enterprise करें enterprise करने पर तो अगला number आ जाएगा पर हम उसके बाद tab key को press करेंगे तो यहाँ पर देखिए यह चौथे point में एक sub point आ गया है इसका यह point number one आ गया अब वापस enter press करेंगे तो इस तरह से यह जो sub points हैं उनके number आगे बढ़ते जाएगे अब अगर आपको वापस main points पर आना है याने अब आपको यहाँ पर पाचवा point देना है तो उसके लिए shift और tab key को एक साथ press करें यह देखे पाचवा point यहाँ पर आ गया है अब इसको हम वापस normal कर देते हैं अब अगर आप यहाँ पर numbers डालने की बजाए bullets डालना चाहते हैं मतलब कि आपको points में 1,2,3 या ABCD नहीं देना है numbering करने के बजाए केवल bullets चाहिए तो आप इस matter को select करके paragraph block में जाकरके bullets option में जाए यहाँ से यह आपको अलग-अलग प्रकार की bullets मिल जाते हैं इन में से आपको जो भी choose करना हो वो आप choose कर लें यह हमने choose किया अब यहाँ पर numbers की जगव पर bullets आ गए हैं और जिस तरह से हम आपको पहले बता चुके हैं कि अगर आपने पहले से matter type करके नहीं रखा है तो type करने के पहले किस तरह से numbering डाल सकते हैं उसी तरह से आप matter type करन चाहते हैं तो आप pictures भी लगा सकते हैं उसके लिए bullets option पर click करें अब bullets and numbering option में जाएं अब open हुए dialogue box में से picture option को click करें ऐसा करते ही insert pictures का dialogue box उपन होगा यहां पर दो options हैं आप चाहें तो अपने computer में saved कोई picture ले सकते हैं या फिर online कोई picture डाउनलोड कर सकते हैं हम अपने computer से ही कोई picture लेना चाह रहे हैं तो यहां पर click करेंगे आपकी computer में जहां भी picture saved है उस पात पर जाकर picture पर click करके insert पर click कर दें यह देखिए अब bullets की जगह पर pictures आ गई है अब इन smileys को हम वापस से numbers में convert कर देते हैं अब यदि हम number का color change करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं उसके लिए bullets and numbering option को click करें open हुए dialogue box में color option पर click करें अब अपनी पसंद के अनुसार यहां से color चुन लें और okay पर click कर दें यह देखिए numbers का color change हो गया है bullets and numbering के कुछ और options हम आपको बता रहे हैं यह जो numbers या bullets हैं उनका size भी हम कम या ज्यादा कर सकते हैं और चाहें तो 2 या उसके बाद के number या alphabet से start कर सकते हैं यानि जैसे यहां पर 1,2,3,4 ऐसे number डले हुए हैं अगर हम चाहते हैं कि यह numbering 2 से शुरू हो बजाए 1 के 2,3,4,5,6 ऐसे numbers आएं तो हम वो भी कर सकते हैं उसके लिए हम start 8 पर set कर देंगे 2 तो अब जो numbering होगी वो 2 से शुरू होगी इसी तरह से अगर alphabet होगे तो A की बजाए B से numbering शुरू होगी यह हमने OK पर क्लिक किया और यह देखिए जो अभी हमारी numbering 1,2,3,4 थी वो चेंज होगे 2,3,4,5 हो गई है तो ऐसे आप किसी भी number या किसी भी alphabet से numbering शुरू कर सकते हैं अब अगर आपने जो matter में numbering की है या bullets लगाई है वो आप हटाना चाहते हैं तो उसके लिए जो भी matter है उसको select करें उसके बाद अगर bullets हटानी है तो bullets option में जाकर none पर क्लिक कर दें यह देखिए यहां से हट गई है और अगर आपको numbers अटाने हो तो उसी तरह से आप matter को select करें और numbering में जाकर के none पर क्लिक कर दें यह देखिए यहां से numbers हट गए यदि आपको slide में लिखे किसी text को right side या left side में थोड़ा किसकाना हो या किसी paragraph में लिखी lines के बीच space बढ़ाना घटाना हो या फिर दो या दो से अधिक paragraphs के बीच की space को बढ़ाना या घटाना हो या फिर column insert करना हो तो ये सब काम आप कैसे कर सकते हैं आईए इस वीडियो में देखते हैं सबसे पहले हम आपको increase intent के बारे में बता रहे हैं उसके लिए paragraph को select करके increase intent पर क्लिक करें ये देखिए इससे paragraph right side में खस गया है इसी तरह decrease intent की सहायता से आप paragraph को left side में खिसका सकते हैं और ये जो option है वो paragraph पर ही काम करता है एक line पर नहीं अब next option है line spacing यदि आपको slide में लिखे paragraph की lines के बीच space बढ़ानी या घटानी हो तो paragraph को select करके line spacing option में जाएं यहाँ पर अलग-अलग line space दी हुई है इन में से जिस पर भी आप cursor ले जाएंगे वो आपको preview में नजर आएगा अब आपको जो suitable लगे उसे आप select कर सकते हैं हम 1.5 को select कर रहे हैं आईए अब हम line spacing के कुछ अन्य options देखते हैं उसके लिए line spacing option पर click करें उसके पहले आप text को जरूर select कर लें यह यहाँ पर एक dialogue box open हो गया है इसमें यहाँ से हम paragraph का alignment बदल सकते हैं हम इसको left ही रख रहे हैं left में paragraph कहां से start हो वो आप indentation की सहता से set कर सकते हैं आपने books में newspaper जित्यादी में देखा होगा कि पहली line थोड़ा आगे से शुरू होती है अगर आप भी paragraph की पहली line थोड़ा आगे से शुरू करना चाहते हैं तो special में जाकर first line option चुनें आप चाहें तो यहां से इसकी दूरी और बढ़ा सकते हैं या गटा सकते हैं अब हम ok करके देख लेते हैं कि क्या difference आएगा यह देखें जैसे हमने ok किया तो इस paragraph में पहली line जो है वो थोड़ा आगे से शुरू हो रही है हम इसको वापस select करते हैं और बाकी options देखते हैं अगर आप जाते हैं कि पहली line को छोड़कर बाद की सभी lines थोड़ा आगे से शुरू हों तो यहां पर पहले indentation में before text में space बढ़ा दें और उसके बाद special में hanging option का उप्योग करें आप चाहें तो यह जो space है वो बढ़ा या घटा भी सकते हैं उसके बाद ok पर click कर दें यहां पर देखिए पहली line को छोड़कर के paragraph की बाकी जो lines हैं वो आगे खसक गई हैं इसको वापस हम normal कर रहे हैं यदि आप दो या दो से ज्यादा paragraphs के बीच की gap कम करना चाहते हैं या ज्यादा करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले हम उन सभी paragraphs को select कर लेंगे और उसके बाद दोबारा line spacing option में जाएंगे यहां पर आपको before और after दो options मिलते हैं तो paragraph के ऊपर जो space है यानि उसके पहले जो space है उसको आप यहां से बढ़ा गटा सकते हैं और paragraph के बाद में जो space है उसको आप यहां से गटाया बढ़ा सकते हैं यहां पर आपको single, 1.5 lines, double यह जो options दिखाई दे रहे हैं यह options आपको बाहर भी मिल जाते हैं अब अगर आप चाहते हैं कि अपने हिसाब से आप lines के बीच की space को या gap को कुछ points कम या ज्यादा कर सकें उसके लिए exactly option पर click करें अब यहां से आपको कितने points बढ़ाने हैं या घटाने हैं वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इसमें lines के बीच में exactly उतनी ही spacing आएगे जितने points आपने चुने हैं या जितने points आपने set किये हैं अगला option है multiple यहां से जो आप spacing चुनेंगे वो lines की होगी जैसे अगर आपने 3 चुना तो 2 lines के बीच 3 lines का gap आ जाएगा जैसे इसको हमने okay किया तो यह देखिए हर line के बीच में 3-3 lines का gap है अब हम इसे normal कर देते हैं इसके बाद आता है add और remove columns option paragraphs by default एक column में होते हैं पर यदि आप column wise matter लिखना चाहते हैं तो add या remove columns में जाकर के जतने columns यहां चाहिए हो वो आप select कर सकते हैं यहां से हमने two columns वाला option select किया यह देखिए पूरा text दो columns में divide हो गया है अब यहां पर पहले column में यह देखिए यह एक जो word है वो थोड़ा बाहर जा रहा है हम इसको नीचे ले लेते हैं अब यह देखिए आप अच्छे से देख सकते हैं कि पूरा जो matter है वो दो columns में यहां पर आ रहा है और अगर हम तीन column select करेंगे तो पूरा text तीन columns में आ जाएगा अब अगर हम इसमें कुछ भी लिखेंगे तो वो तीसरे column में type होगा और अगर यहां पर space भर जाएगी इस column में से text shift होकर के पिछले columns में चाता जाएगा आप चाहें तो more columns की सहायता से जितने चाहें उतने columns add कर सकते हैं और अगर आप columns हटाना चाहते हैं तीन की बज़ाए इसे फिर एक या दो columns में ले जाना चाहते हैं तो वापस आप इस option में जाकर के one column select कर लें यह हमने one column select किया पुरा matter वापस एक column में आ गया यदि आप MS PowerPoint में किसी paragraph के text की direction को change करना चाहते हैं या text को ऊपर, नीचे या बीच में align करना चाहते हैं या फिर text को smart art में convert करना चाहते हैं तो वो सब कैसे किया जा सकता है आए देखते हैं पहले हम text direction देखते हैं इस drop down list में आपको 4 directions दिखाई पड़ेंगी By default हम जो भी लिखते हैं वो horizontal direction में होता है मतलब left से right की तरफ लिखा हुआ होता है इसके अलावा यहां तीन और directions हैं Rotate all text 90 degree, rotate all text 270 degrees और stacked आप देख रहे होंगे कि जैसे जैसे हम अलग-अलग directions पर mouse ले जा रहे हैं प्रिव्यू में हमें दिख रहा है कि वो किस तरह से change होगा अब इसमें से हमें text के लिए जो भी direction fix करनी हो उस पर click कर दें next option है align text इससे आप text box में लिखे गए text का alignment set कर सकते हैं अब जिस भी text का alignment हम को change करना है पहले उस पर click कर देंगे और अब हम click करेंगे align text option पर इस drop-down list में आपको तीन option तिखाई पढ़ रहे हैं top, middle और bottom देखें जिस भी option पर हम mouse रख रहे हैं text उसी के हिसाब से align हो रहा है अब हमें text जिस भी तरह से align करना हो उस alignment पर click कर देंगे इसी drop-down list में more options की सायता से आप text को कुछ और alignments में भी set कर सकते हैं हम इस पर click कर रहे हैं देखें आपर काफी सारे options दिखाई पढ़ रहे हैं यहाँ पर vertical alignment के सामने जो drop-down menu है उस पर click करें उस पर click करने पर कुछ और alignments के list दिखाई पढ़ रही है इसमें से आप जो चाहें वो select कर सकते हैं और select करने के बाद window को close कर दें अब हम paragraph block का last option भी देख लेते हैं यह last option है convert to smart art इसके तोरह PowerPoint slides में लिखे गए text को smart art में बदल सकते हैं चलिए हम आपको यह करके बता देते हैं उसके लिए पहले हम यह दूसरी वाली slide चुन रहे हैं जिस पर हम इसको use करेंगे अब हम इस option पर click करेंगे इसे click करने पर एक menu open होगा जिसमें आपको काफी सारे smart art graphics दिखाई पड़ेंगे आप अपनी इच्छा और आवश्यक्ता नुसार कोई भी graphic चुन सकते हैं इसे में या नीचे more smart art graphics का option है इसकी सायता से आप text के लिए कुछ और smart art graphics भी चुन सकते हैं हम इस पर click कर रहे हैं click करने पर एक window open होगी जिसमें आपको कई सारे smart art graphics अलग-अलग category में मिल जाएंगे अगर आपको list वाले smart art graphics चाहिए तो आप इसमें जाएं यह यहां पर जो सारे styles इसकी है वो नजर आ रही है process वाला चाहिए हो तो process पर click करें cycle चाहिए हो तो इस पर click करें इस तरह से आप इसमें से जाने select करने के बाद हम okay पर click कर देंगे तो यह देखिए यहां पर यह आ गया है आज कल किसी भी तरह के presentation के लिए जासे की business को promote करने के लिए school colleges में presentation देने के लिए किसी भी तरह की report दिखाने के लिए powerpoint presentation का उप्योग किया जाता है powerpoint में आप animation का उप्योग करके slides को video की तरह बना सकते हैं जिससे सामने वाले व्यक्ति को लगे कि वो video देख रहा है इस option से slide के एक-एक object पर within प्रकार का animation लगाया जा सकता है चलिए हम आपको slide में animation देना बता देते हैं स्लाइड में animation देने के लिए animation tab पर क्लिक करें अभी यहां पर जितने भी options दिखाई पड़ रहे हैं यह सभी disabled हैं आपको जिस text पर effect देना है उस text को select करें माल लेजिए हम title पर effect देना चाहते हैं इसलिए हम उसे select कर रहे हैं देखिए animation block के सभी options enable हो गए हैं इनकी सायता से आप animation insert कर सकते हैं इसके अन्य options के लिए इस drop-down arrow पर क्लिक करें इसमें आपको चार दरह के effects मिलेंगे entrance effect जिससे object को या text को उस slide show के दौरान special effect के साथ प्रवेश करवाया जा सकता है emphasis effect object या text को slide पर highlight करने के लिए ये effect लगाया जा सकता है exit effect इससे object या text को slide show के दौरान slide से exit effect के साथ हटाया जा सकता है motion paths इस effect से object या text को slide पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर विभिन प्रकार से move करवा सकते हैं अब हम आपको बताते हैं किस तरह से इन options को यूज करने पर slide पर effect पड़ेगा सबसे पहले हमको जहां पर यह animation डालना है उस text को हमने चुन लिया और अब हम add animation पर जा करके सबसे पहले चुन लेते हैं entrance effect यहां पर हमने wheel effect चुना है इसमें देखिए text slide पर इस तरह से आते हुए दिखाई देता है अब हम emphasis effect यूज कर रहे हैं इसके लिए हमने चुना है wave effect अब यह देखिए यह इस तरह से आपकी slide पर नजर आएगा अगला option चुन रहे है motion parts motion parts में से हमने चुना है shapes अब चुकि हमने circle चुना तो यहां पर जब हमारा text move होगा तो उसकी motion circular होगी अगर हम कोई और motion चुनेंगे तो वो उस motion में move करेगा इसके बाद हम ले रहे है exit effect और इसको हम use करेंगे सबसे last में जब आपको text हटाना हो यहां पर हमने चुन लिया bounce इसको चुनने पर यह देखिए जो text है यह bounce होते हुए exit करेगा अब हम इसको वापस novel कर देते हैं सारे animation यहां से अटा देते हैं अभी यह जो सारे options हमने आपको बताये थे यदि आपको उनके और options चाहिए तो वह आपको यहां से मिलेंगे जैसे entrance में आपको यहां पर यह इतने effects दिखाई दे रहे हैं अब अगर इनके अलावा आपको और entrance effects चाहिए तो आप more entrance effects पर क्लिक करें तो यह देखिए यह आपको इतने सारे effects यहां पर मिल जाएंगे इसी तरह से आप more emphasis effects, more exit effects, more motion parts पर जाकर के और ज्यादा effects देख सकते हैं अभी हमने आपको सारे यह effects बता दिये एक बार अब हम इस title के लिए एक effect चुन लेते हैं more entrance effects में जाकर के हम यहां से effect चुनेंगे, अब इनमे से जिस भी effect पर आप click करेंगे preview में आपको वो effect पीछे दिखाई देगा, तो आपको पता चल जाएगा कि यह effect किस तरह से slide पर नजर आएगा जैसे fly in पर text इस तरह से enter होगा, wheel पर इस तरह से enter होगा माल लिजे हमने wheel चुना और अब हम इसको apply करने के लिए okay पर click करेंगे अब यहां पर आप देख सकते हैं कि apply करने पर यहां पर एक number आ गया है, इसका मतलब है इस text पर हमने एक animation दे दिया है इस पर हम एक और effect लगा देते हैं, इसको select करके हम add animations में जाएंगे और उसके बाद हमने इस पर एक और लगा दिया, grow and turn, यह एक और effect लगा दिया, तो यह देखिए, अब यहां आप देख सकते हैं title पर एक और दो, यह दो numbers दिखाई पड़ रहे हैं, जिसका मतलब यह है कि इस पर दो effects लग गए हैं एक बात का ध्यान रखें, यदि आपने ज्यादा effects दिये होंगे, तो जो effects पहले दिये होंगे, वो पहले दिखाई पड़ेंगे मतलब जब आप slide show में देखेंगे, तो एक के बाद एक यह दोनो effects नजर आएंगे यदि हमें दो effects नहीं चाहिए, तो दो मेंसे एक को remove कर देंगे, जो भी effect नहीं चाहिए उस पर click करके delete button press कर दें यह देखिए वो effect यहां से चला गया, अभी हमने title पर animation दे दिया है, और नीचे जो points दिखाई पड़ रहे हैं, हमें उन पर अभी animation देना बाकी है यदि आप चाहते हैं कि नीचे लिखे सभी points एक साथ आ जाएं, तो आप इन्हें select करके animation दे दें, जैसे हमने इनको सबको एक साथ select कर लिया है, और यहां से हमने animation select कर लिया है अब यह देखे सारे points एक साथ आ रहे हैं, और इन सभी पर दो number डला हुआ है, यानि इन सब पर एक साथ एक ही animation लगा है अब अगर आप चाहते हैं कि यह points एक एक करके आएं, तो इस box को select करके effect दे दें, जैसे हमने इस box को select कर लिया है और इसमें fly-in effect दे दिया अब यह देखिए, एक-एक point बारी-बारी से यहां पर आ रहा है, और हर point पर अलग number डला हुआ है यहां एक और बात का ध्यान रखें कि presentation में जिस text पर पहले animation दिया होगा, वो text पहले आएगा, और जिस text पर बाद में animation दिया होगा, वो बाद में आएगा अब animation लगने के बाद यह दिया आप देखना चाहते हैं कि आपकी slide किस तरह दिखेगी, तो upper left corner में आप preview option पर क्लिक करके यह देख सकते हैं यह देखे पूरी slide आपके सामने इस तरह से present हो जाएगी आप चाहें तो इसे animation pen में जाकर यहां से भी play कर सकते हैं आएगे आपको कुछ और options बताते हैं, उसके लिए यहां पर drop down arrow पर क्लिक करें और इस menu में से effect options पर क्लिक करें यदि आप चाहते हैं कि title के साथ कोई sound effect भी आ जाए तो sound option के सामने वाले menu पर क्लिक करें यहां पर आपको अलग-अलग sounds मिल जाएंगे इसमें से जो भी sound आप चाहते हैं उसपर क्लिक करें मान लिजे हमको यह sound चाहिए हमने इसको select कर लिया अब next option है animate text यहां से आप यह चुन सकते हैं कि आपका text एक साथ आ जाए या एक-एक word करके आए या फिर एक-एक letter करके आए मान लिजे हमने by letter चुना अब okay पर क्लिक करें यह अभी यहां पर हमने देखा कि एक-एक letter करके आ रहा है और हर letter के साथ एक sound भी आ रहा है यदि आपको यह effect और setting सही नहीं लग रहे तो वापस title को select करें effect option पर जाएं और by letter के बदले हमने इसको all at once कर दिया है अब हम जब okay करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं एक sound के साथ पुरा text आ गया है वैसे ही आप नीचे वाले text पर भी effect दे सकते हैं यदि आप sound effect हटाना चाहते हैं तो drop down arrow पर क्लिक करें अब effect options पर क्लिक करके sound option में जाएं तो यहां जो भी effect है उसे हटाने के लिए menu में no sound select कर लें अब okay पर क्लिक करें अब देखिए इसको okay करने पर यहां पर sound नहीं आया है यह slide पर हमने animation add कर दिये हैं और अब slide को full screen पर देखने के लिए हम F5 की press करेंगे यहां पर यह blank screen आ रही है इस पर text लाने के लिए हम right arrow की press करेंगे या फिर mouse से क्लिक करेंगे यह देखिए अब एक एक करके यहां पर text आता जा रहा है slide show से संबंधित और जो भी details हैं वो हम आपको आगे की वीडियो में बताएंगे अफल स्क्रीन से बाहर आने के लिए skip की press करें format penter command के प्रयोग से किसी भी शब्द वाक या image या फिर वीडियो में जो design या formatting आपने दी है वही कि वही formatting किसी दूसरे शब्द वाक या image या फिर वीडियो पर आप लगा सकते हैं एक बात का ध्यान रखें यह copy best command की तरह काम नहीं करता क्योंकि copy best command data को copy करता है और format penter format को copy करता है हमने पहले से एक practice sheet बना रखी है और उसमें कुछ images भी insert कर रखी है अब यहां पर यह जो इस slide पर text है और image है इसके हम formatting कर देते हैं सबसे पहले तो हम text का color change कर देते हैं उसके लिए text को select करके यहां से जो भी color हमको चाहिए वो चुमनेंगे यह हमने color change कर दिया अब हम font size थोड़ा इसका बढ़ा करना चाह रहे हैं यह हमने font size बढ़ा कर दिया है इसका style बदल देते हैं इसको bold करके हमने टालिक कर दिया अब हम चाह रहे हैं कि इस picture की image पर border डाल दें उसके लिए format में picture layout में जाकर के हमने यह border चुम ली है और अब हम इसमें reflection effect डालना चाह रहे हैं तो picture effects में जाकर के जो भी reflection ठीक लगे वो हम डाल सकते हैं यह हमने reflection effect इसमें डाल दिया नीचे आपको दिख रहा है picture का यह जो image इसका reflection दिखाई दे रहा है अब हम इस पर animation भी डाल देते हैं उसके लिए पहले हम text को select करेंगे और फिर animations में जाकर के जैसा हमको animation चाहिए वो यहां से चुन सकते हैं इसी तरह image पर भी हम animation डाल देते हैं image को select करके यहां हम animation देते हैं इतने changes हमने इसमें कर दिये हैं अभिदे के slide पर हमने यह animation दिया है तो यह side में आप देख सकते हैं slide के side में एक star आ गया है इससे आपको पता चल जाएगा कि इस slide पर animation आपने set किया है यहां हम आपको एक बात बता दें format penter से animation copy नहीं होता है आपको हर slide पर अलग से animation insert करना होगा यहां नीचे वाली slides में आप देख सकते हैं हमने कोई भी formatting नहीं की है तो चलिए अब format penter के साहता से इन slides की formatting कर लेते हैं पहले सभी slides के text को हम एक जैसा कर लेते हैं उसके लिए हमने जिस slide पर formatting की है उसमें से text को select कर लेंगे और फिर home tap के clipboard block में आपको option मिलेगा format penter का उस पर click करें अब जिस slide पर हमको यह formatting चाहिए उस slide पर जाकर उसके text को select कर लेंगे यह देखिए दोनों text अब बिलकुल एक जैसे हो गए यह test slide 1 और यह test slide 2 पर यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो पहली वाली slide है इसमें जो text है वह center alignment में है जबकि हम तीसरी slide पर जहां हमने यह format copy किया है यहां पर यह center alignment नहीं है यह हमको अलग से करना पड़ेगा इसको हम format में जाकर के यहां से center alignment ले लेते हैं अभी देखिए यह alignment भी बराबर हो गया है इसी तरह अब हम image की भी same formatting करेंगे इसके लिए image को select करके format painter पर click करें अब दूसरी slide जिस पर की हमको यह formatting चाहिए उसकी image पर click करें यह देखिए जिस तरह के border और reflection पहली image पर था वही effect दूसरी image पर भी आ गया है जिस तरह से text का alignment हमने manually ठीक किया था उसी तरह से image का alignment और size भी आपको अपने आप set करना पड़ेगा अब यदि आप दो या उससे अधिक slides पर काम कर रहे हैं तो format painter option पर double click करके उसे एक से अधिक बार use कर सकते हैं हम यह भी करके देख लेते हैं text को select कीजिए और format painter option पर double click करिए अब जितनी भी slides हैं उनके text को select करते जाएए यह देखिए जैसे जैसे हम text select करते जा रहे हैं वसे वसे formatting होती जा रही है इसी तरह हम सभी images की formatting भी एक जैसी कर लेते हैं उसके लिए पहले हम skip की दबाएंगे क्योंकि हम अल्रेडी अभी इस option को use कर रहे थे तो skip की दबा करके हम इस option से बाहर आ गए अब जिस slide पर हमने image की formatting कर रखी है वहां से हम image को select करेंगे और format penter पर double click करेंगे अब जिस जिस image पर formatting करनी है उस पर click करते जाएं यह देखिए सभी images की formatting होती जा रही है अब Ctrl Z से हमने इसको वापस normal कर लिया है अब हम आपको keyboard shortcut के जरिये भी format penter यूज करना बता देते हैं इस slide में हम कुछ shape insert कर देते हैं उसके लिए insert पर click करेंगे और shapes में जाकरके यहां से कोई भी shape चुन लेंगे हमने shape चुन लिया है अब यहां पर click करके drag कर देंगे यह देखिए जो shape हमने चुना था वो यहां पर आ गया है अब यह जो smiley हमने चुना है इसको copy करके तीन और smileys बना लेते हैं अब हम इन में से एक की formatting कर देते हैं यह हमने इसको color कर दिया है इसकी border हमने जो है वो मोटी कर दी है यहां पर हम इसमे glow effect भी डाल रहे हैं अब बागी के जो तीन smileys हैं उनको भी same formatting देने के लिए पहले हम इस format किये हुए smiley को select करेंगे और उसके बाद press करेंगे control plus shift plus c इन तीन keys को एक साथ प्रेस करने पर format copy हो जाएगा अब दूसरे smiley को select करके control plus shift plus v keys को प्रेस करें यह देखिए अब दोनों smileys एक जैसे हो गए हैं इसी तरह से बागी बचे दो smileys को भी आप same formatting दे सकते हैं यदि आप images को slider की तरह animate करना चाहते हैं यानि आप चाहते हैं कि images screen पर आपकी मर्जी के अनुसार उपर नीचे दाएं बाएं animate होकर चली जाएं तो यह काम आप कैसे कर सकते हैं आई इस वीडियो में देखते हैं जिस भी slide पर आप animation set करना चाहते हैं वहां अपने अनुसार 4-5 images insert कर लीजिए image insert करने के लिए insert टैप में जाकर pictures पर क्लिक करें आपके computer में जहां भी images saved हैं वहां से अपने पसंद की images insert कर लीजिए देखे स्लाइड पर images दिखाई पड़ रही हैं पर ये images size में बहुत बड़ी हैं तो हम mouse की सायता से इने छोटा कर देते हैं ये देखे सभी images का size छोटा हो गया है अब हम इने horizontally arrange कर देते हैं ये हमने सभी images arrange कर ली है अब हम इन सभी images को select करके ctrl-g keys की सहायता से group बना सकते हैं या फिर format tab में जाकर यहां group objects option में जाकर group पर click कर देंगे हम इस group की तीन copies और बना लेते हैं उसके लिए group को select करके ctrl-c प्रेस करेंगे और ctrl-v से उसकी तीन copies बना लेंगे ये देखे आब हमारे पास इस तरह से चार sets हो गए हैं इन में से दो को उपर और दो को नीचे slider की तरह arrange करते हैं अब हम फिर से इनके group बना लेते हैं अब पहले group को select करके इस पर animation set कर देते हैं group select करने के बाद animation tab पर क्लिक करें animations के drop down arrow पर क्लिक करें और यहां से हम जाएंगे motion parts में यहां पर आपको बहुत सारे अलग-अलग shapes नसर आएंगे इन में से हम चुन रहे हैं lines यह देखिए यहां पर हमने animation दे दिया है और अब हम इसका preview देख लेते हैं इसका preview देखने के लिए हम यहां left hand corner पर जाएंगे उपर की तरप और preview उपर क्लिक करेंगे ऐसा करने पर यह हमको दिख रहा है कि यह जो animation है यह top to bottom यानि उपर से नीचे चलता हुआ दिखाई दे रहा है हम आगे इसका direction right to left set करना बताएंगे पहले हम इस slide के नीचे वाले group पर भी यही animation set कर देते हैं group select करके animations के drop down arrow पर क्लिक करें अब opened drop down list में से motion paths option के अंतरगर दिखाई पढ़ रहे lines option को select करें इस group पर भी animation direction top to bottom में set होगा चलिए अब हम आपको उपर वाले group पर right to left और नीचे वाले group पर left to right animation direction set करना बता देते हैं पहले हम उपर वाले group का animation direction set करते हैं उसके लिए इसको select करने पर जो downward arrow देख रहे हैं उस पर click करके उसे left direction में मोड़ें और उसे आगे की तरफ ड्रैक करें वैसे ही नीचे वाले group को select करके arrow को right direction में मोड़ें और उसे आगे की तरफ ड्रैक कीजिए आप चाहें तो इसे अपनी उच्छा नुसार किसी भी दिशा में मोड़ सकते हैं अब नीचे वाले group को select कीजिए अब यहां पर उपर timing block में जब हम start वाले option पर जाएंगे तो यहां drop down menu में हमको 3 options मिलते हैं on click with previous और after previous on click select करने पर जिस भी image को हमने select कर रखा होगा click करने पर वो चलेगी अगर हम with previous option को चुनते हैं तो जो पहले वाली image है उसके चलने के साथ साथ दूसरी वाली image भी चलेगी और अगर हम after previous चुनते हैं तो पहले वाली image के चलने के बाद जो दूसरी वाली image है वो चलेगी यहां से हम with previous select कर रहे हैं animation complete हो गया है अब हम slide show चलाकर देख लेते हैं उसके लिए हम press करेंगे shortcut key F5 यदि आपको animation fast लग रहा है तो duration और delay options की सहता से आप timing set कर सकते हैं duration का मतलब है कि कितनी देर वो animation slide पर टिका रहे क्याने जो भी time आप duration में set करेंगे वो image उतनी देर तक आपको चलती हुई नजर आएगी और delay में जितना time आप set करेंगे उतने seconds के बाद animation शुरू होगा बान लिजे हमने दूसरी वाली हमारी जो image है उस पर यहां से दो सेकंड का delay set किया है तो पहली वाली image के animation चलू हो जाने के दो सेकंड बात दूसरी image का जो animation है वो start होगा अब अगर आप slideshow चलाएंगे तो यह जो time आपने set किया है उसके हिसाब से चलेगा यह हमने slideshow चलाने के लिए F5 की press की तो यह देखिए अब जो slide आ रही है वो धीरे धीरे आ रही है मतलब animation जो है वो अब धीरे धीरे चल रहा है यदि आपने कोई powerpoint presentation बनाया है और आप उसे full screen पर show करना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि किसी particular slide से presentation शुरू हो या आप चाहते हैं कि कुछ particular slides ही present हो या फिर आप ये चाहते हैं कि सभी slides आपके द्वारा दिये गए समय के हिसाब से अपने आप screen पर आती जाएं तो ये सब काम आप कैसे कर सकते हैं आए देखते हैं यहाँ पर हमने पहले से ही कुछ slides बना रखी हैं अब हम इनको full screen पर present करना चाहते हैं तो उसके लिए slideshow टैप पर क्लिक करेंगे इसमें आपको मिलता है start slideshow block और इसमें पहला option है from beginning इस option की मदद से जो slides आपने बना रखी होगी उन सभी को आप full screen पर run कर सकते हैं इसके लिए आप from beginning option पर क्लिक करें या shortcut key F5 प्रेस करें ये देखे ये पहली slide आगई है अब इस पर जो भी text या image हमने डाल रखी है उसको लाने के लिए right arrow की प्रेस करें या फिर mouse से क्लिक करें जैसे जैसे हम mouse से क्लिक करते जाएंगे एक के करके सारी चीज़ें जो slide की हैं वो आती जाएंगी इसी तरह से आगे की slides लाने के लिए भी right arrow की प्रेस करते जाएं या फिर mouse से क्लिक करते जाएं प्रेजंटेशन से बाहर आने के लिए escape की प्रेस करें इसके बाद हमारे पास next option है from current slide इस option के मदद से आप जस भी slide को select करेंगे उस slide से slide show शुरू होगा मान लिजेए आपर हमने third slide select की तो आप third slide और उसके बाद वादी सारी slides show होंगी अब इस selected slide से slide show run करने के लिए from current slide option पर क्लिक करें या फिर shortcut की shift plus F5 प्रेस करें जैसे हमने right arrow की press की यह देखिए तीसरी slide यहाँ पर आ गई है जिससे के हमारा presentation स्टार्ट हो रहा है और जैसे जैसे हम mouse click करते जाएंगे या right arrow की press करते जाएंगे आगे की जो slides है वो आती जाएंगी इसके बाद next option है custom slide show इस option से आप केवल उन slides को run कर सकते हैं जिने आप पहले से select करके रखेंगे इसके लिए आप सबसे पहले इस पर click करें यहाँ पर आपको custom show option दिखाई देगा इस पर click करें यह यहाँ पर एक window open हो गई है यहाँ पर आप new पर click करें आप जो slides show बना रहे हैं अगर उसको कोई नाम देना चाहते हो तो वो आप यहाँ पर दे सकते हैं यहाँ से उन slides को select करें जिनने आप show करना चाहते हैं और उसके बाद add पर click करें अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपने जो-जो slides select की थी वो सब यहाँ पर आ गई हैं अगर आप इन में से किसी slide को remove करना चाहते हैं तो आप उससे select करके remove पर click कर दें slide delete हो जाएगी यदि आप slide का order change करना चाहते हैं तो वह आप यहाँ से कर सकते हैं माली जी यहाँ पर जो 5th number की slide है उसको हम सबसे उपर लाना चाहते हैं तो इसको select करेंगे और यह upward arrow जो है उस पर click करते जाएंगे जब तक कि यह सबसे उपर ना आ जाए इसे तरह से अगर हमको slide number जो 1 है उसको 3 के नीचे लाना है तो उसको select करके downward arrow पर click करेंगे यह देखिए slide नीचे आ गई है और slide का order change करने के बाद okay पर click कर दें अब show पर click करें यह देखिए यहाँ पर पांचवी slide सबसे पहले आई है उसके बाद पांचरी और पहली slide को हमने सबसे नीचे कर दिया था इसलिए सबसे लास्ट में आ रही है पहली slide इस तरह से आप देख सकते हैं कि screen पर केवल और वही slides show हो रही है या दिखाई दे रही है जिने हमने select किया था आपने जो भी custom slide show बनाया है यादि बाद में उसमें कोई changes करना चाहते हैं जैसे कि किसी slide को हटाना हो या कोई और slide add करना हो तो उसके लिए दोबारा custom show option में जाएं और edit option में जाएं जैसा कि हमने आपको प हो या remove करना हो आप कर सकते हैं आपने जो slide show बनाया है अगर उसको remove करना है या उसकी copy करना है तो आप इन दोनों options की साहता से कर सकते हैं अभी हमने देखा कि जब हम slide show run करते हैं तो slide को screen पर लाने के लिए right arrow की press करना पड़ती है या फिर mouse से click करना पड़ता है यदि आप चाहते हैं कि किसी particular time के बाद सभी slides एक-एक करके आती जाएं तो उसके लिए transition block में जाकर timing block में जाएं और यहां पर after में जितने seconds बाद आप slide को screen पर लाना चाहते हैं वो time set कर दें और apply to all पर click करें अब जब हम F5 की press करेंगे तो देखिए हर slide अपने आप screen पर आना शुरू हो जाएगी पर अभी यह जो slides आ रही हैं यह simple way में आ रही है एक के बाद एक करके सारी slides आती जा रही हैं और हर slide पर जो image आ रही है उस पर हमने जो animation दे रखा है वो भी आ रहा है animation जो है वो हम image और text पर देते हैं पर अगर आप चाहते हैं कि slide show के समय जो slide आ रही है वो भी एक effect के साथ आए तो उसके लिए transitions effect देना होगा जो यहाँ पर transitions tab में आपको मिलता है यहाँ पर आपको transition to this slide block मिलेगा इसमें आपको slide पर देने के लिए अलग-अलग तरह के transition effect मिलते हैं आपको जो भी effect लेना हो उसे आप select कर लें और apply to all पर click कर दें अब जब आप F5 की press करेंगे तो आप देखेंगे हर slide के पहले यह effect आजाएगा यह देखे अब दूसरी slide आई अब इसके बाद यह transition effect जो हमने चुना था वो अब तीसरी slide आएगी अब यह जो हमने transition effect दिया था उसमें हमको और option मिलते हैं उसके लिए effect options पर जाएं अब यह जो effect है वो right से शुरू हो या left से यह भी आप यहाँ से चुन सकते हैं इसको जैसे हमने left चुना तो आप यह देखिए यह left की तरफ जा रहा है और यह transition effect कितनी देर तक रहे वो आप duration से set कर सकते हैं जितना time आप यहाँ पर set करेंगे उतने seconds के लिए वो transition effect आपको दिखाई देगा जैसे हमने 5 second set किया और इसको apply to all कर दिया अब जो हमारी सारी slides आएंगी उसमें यह effect 5 second तक रहेगा और उसके बाद slide पर जो भी text या image होगी वो आएगी एक और option इसमें मिलता है वो है sound का जब भी slide आए तो transition effect के साथ साथ उसमें कोई sound भी हो अगर आप यह चाहते हैं तो उसके लिए sound के सामने drop down arrow पर click करने पर आपको इतने सारे अलग-अलग sounds मिलते हैं अब इसमें से आप और अब इसको हम apply to all कर देंगे अब जब हम slide show करेंगे तो transition effect भी होगा sound भी होगा और जो duration हमने set किया है उतने duration के लिए वो transition effect हमको दिखाई देगा सामानत हम powerpoint में काम करते समय कई बार cut, copy और paste का उपयों करते हैं किसी भी text या image को paste करने के बाद जब हम कोई नया text या image cut या copy कर लेते हैं तो पहले वाला text या image जिसे हमने cut या copy किया था वो चला जाता है और उसके इस्थान पर नया text या image हमारे पास रह जाता है यानि अब यदे हम paste करेंगे तो नया text या image paste होगा पुराना नहीं powerpoint में एक बहुत ही अच्छा function है clipboard इसमें cut या copy किये हुए 24 text या image अपने आप अस्थाई रूप से store हो जाते हैं और 24 से अधिक text या image cut या copy करने पर पहले के text या image delete होकर उसकी जगह पर बाद वाले text या image आते जाते हैं आप चाहे तो इन store किये हुए text या image को बगैर cut या copy किये फिर से paste कर सकते हैं एक बात का ध्यान रखें computer को बंद करने पर clipboard में stored पूरा data चला जाता है आई आपको बता दें कि आप clipboard को कैसे use कर सकते हैं उदारन के लिए हम इस slide में कुछ lines को cut कर लेते हैं अब जहां पर भी हमें यह data paste करना होगा वहां पर click करेंगे और इस data को paste कर देंगे यह देखिए वो lines यहां पर paste हो गई है इसी तरह हम कुछ lines copy कर लेते हैं और इनको यहां पर paste कर देते हैं जैसा कि हमने आपको शुरू में बताया था कि यह cut और copy के हुए matter clipboard में automatically आ जाते हैं तो वो आये हैं या नहीं यह हम clipboard में चलकर देखते हैं उसके लिए clipboard के पास arrow के निशान पर click करें यह देखिए जो data हमने cut और copy किया था वो यहां पर automatically आ गया है अब इन में से आपको जो भी data कहीं और paste करना हो तो पहले उस इस्थान पर आप click करें और फिर जिस data को paste करना हो उस पर click कर दें देखिए यह data यहां पर paste हो गया है इसी तरह आप यहां से जितनी भी बार चाहें data paste कर सकते हैं अब हम यह अगली slide ले रहे हैं यहां इस slide में आप देख सकते हैं एक image है अब हम इस image की copy कर लेते हैं उसके लिए image पर click करके इसको copy कर लेंगे यह देखिए यह भी clipboard में आ गई है अब जहां भी इसे paste करना हो वहां पर click करें और clipboard में जाकर इस image पर click करें यह देखिए वो image यहां पर paste हो गई है इसे भी आप जतनी बार paste करना चाहें उतनी बार paste कर सकते हैं अब हम clipboard की मदद से यह जो पूरा data यहां पर है उसको एक साथ paste कर सकते हैं तो पहले हम एक नई slide ले लेते हैं और अब हम यहां पर click करने के बाद paste all option पर click करेंगे तो देखिए यह पूरा data एक साथ यहां पर आ गया है अब हम एक नई file open कर लेते हैं अभी हमने जिस file में clipboard पर काम किया था माल लीजिए हम उस clipboard का data इस file में भी यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए clipboard के arrow पर click करेंगे यह देखिए clipboard में cut और copy किया हुआ data दिखाई दे रहा है अब हमें इस file में जहां भी data की जरूरत हो वहां पर click करें और फिर इन में से जो भी data चाहिए उस पर और यदि पूरा data चाहिए तो paste all पर click करें हमें पूरा data चाहिए इसलिए हम paste all पर click कर रहे हैं यह देखिए पूरा data यहां इस file में भी आ गया है अगर हमें कोई data clipboard में से delete करना हो तो उसके लिए data के सामने जो downward arrow है उस पर click करेंगे और नीचे menu में delete पर click कर देंगे यह देखिए यह data यहां से delete हो गया यदि clipboard के पूरे data को delete करना हो तो उसके लिए clear all पर click करेंगे यह देखिए click करते ही पूरा data यहां से चला गया है यदि आप किसी word sentence या paragraph की font या font size बतलना चाहते हैं या फिर आप selected paragraph पर bullets या numbering का उप्योग करना चाहते हैं तो यह काम आप shortcut menu और mini toolbar की सहता से आसानी से और शिगरता पूर्वर कर सकते हैं तो आईए देखते हैं shortcut menu और mini toolbar का उप्योग करना जिस भी word sentence या paragraph को mini toolbar की सहता से format करना है उसे select करें और उसके बाद mouse से right click करने पर आपको दो menus दिखाई पड़ेंगे यह उपर वाला mini toolbar है और यह नीचे वाला shortcut menu है जैसा कि आप देख सकते हैं mini toolbar में formatting के options हैं जैसे font, font size, font style, alignment इत्यादी और shortcut menu में commands दी गई हैं जैसे cut, copy, paste, इत्यादी चलिए हम आपको mini toolbar और shortcut menu यूज़ करके बता देते हैं माल लीज़े आपको इस selected title की font बदलनी है तो हम mini toolbar में यहाँ पर click करके जो भी font लेना चाहें ले सकते हैं यह देखे इस title की font change हो गई है इसी तरह यदि आपको इस title को italic करना हो तो इसे select करके right click करेंगे और mini toolbar में से italic option पर click करेंगे यह देखे टाइटल italic हो गया है इसे तरह से आप mini toolbar के बागी options का उप्योग भी कर सकते हैं आईए अप shortcut menu का उप्योग करना देखते हैं यहाँ पर इन सभी paragraphs को select करके हमने right click किया अब इस shortcut menu में आपको cut, copy, paste इत्यादी options दिखाई दे रहे हैं मान लीजिए आप इन paragraphs को bullets style में convert करना चाहते हैं तो shortcut menu में bullets option में जाएं अब यहाँ से जिस भी style bullets चाहिए उस पर click कर दें यह bullets यहाँ पर आ गई हैं इसे तरह यदि आपको bullets की जगह पर numbering करना हो तो इस matter को select करके right click करेंगे और फिर numbering option में जाएंगे अब यहाँ से जिस भी तरह की numbering style चाहिए उस पर click कर दें यह दिखिए यहाँ पर numbers लिखे हुए आ गए हैं इसे तरह से आप shortcut menu के बागी options का भी उपयोग कर सकते हैं यदि आप slide में लिखे हुए text को अलग-अलग design देना चाहते हैं तो यह काम आप word art की साहता से कर सकते हैं और यदि आपको slide में किसी भी तरह का symbol insert करना हो तो वो आप symbol option की साहता से कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं slide में word art और symbol कैसे insert किये जाते हैं फाइल में word art insert करने के लिए insert tab में जाएए यहां text block में दिखाई दे रहे options में से word art option पर क्लिक करें इस पर क्लिक करने पर आपको अलग-अलग style के word art दिखाई देंगे इन में से जिस भी style का word art आपको insert करना हो उसे select करें अब यहां आपको जो भी text type करना हो वो type कर दें यदि आपको इस word art का size छोटा या बढ़ा करना हो तो वो भी कर सकते हैं अब जैसे हमें इसका size बढ़ा करना है तो उसके लिए हम पहले इस text को select कर लेंगे और home tab में जाकर यहां से हम इसका font size बढ़ा सकते हैं या फिर घटा सकते हैं यह हमने font size बढ़ा लिया है अब मालेजिये आप word art की style बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए format tab में जाकर word art styles block में जाएं जब आप इस arrow पर click करेंगे तो यहां पर आपको अलग-लग style के word art मिलेंगे जिस भी style पर आप mouse ले जाएंगे नीचे screen पर उसका preview दिखाई देगा आपको जो भी style पसंद आए उस पर click कर दें यदि आपको word art का color change करना हो तो text fill option में जाएं और यहां से जो भी color लेना चाहें वो ले सकते हैं इसे तरह word art की border का color change करना हो तो text outline में जाकर आप border का color change कर सकते हैं यहां पर भी आप देख सकते हैं कि जिस भी color पर हम mouse ले जा रहे हैं उस color की border आती जा रही है text effect में जाकर आप word art में shadow, reflection, glow इत्यादी effect दे सकते हैं shadow option में जाने पर जो भी letter है उसमें बाहर की तरफ या फिर अंदर की तरफ shadow दिखाई देगी अगर आप reflection पर जाते हैं तो जो भी letters लिखे हुए हैं उसके नीचे अलग-अलग तरह का reflection दिखाई देगा glow option में यहां पर अलग-अलग option दिये हैं जो भी letters या जो text लिखा हुआ है उसके आसपास glow नजर आएगा इसे तरह से अगर आप इसको rotate करना चाहते हैं तो यह 3D rotation का option है जिसमें की लिखा हुआ जो text है वो rotate हो जाएगा अगर आप transform option पर जाएंगे तो यहां पर जिस style में यह word लिखे हुए हैं हमारा text भी उसी style में आ जाएगा अगर आप इस तरह से अपने लिखे हुए text को change करना चाहते हैं तो आप इन में से कोई option चुन सकते हैं आईए अब हम आपको बताते हैं symbol insert करना आप यहां देख सकते हैं हमारा text लिखा हुआ है अब हम इसके नीचे इससे संबंदित एक symbol insert करना चाहते हैं तो उसके लिए insert tab के symbols block में जाएंगे और यहां symbol option पर click करेंगे अब यह यहां पर आपको font दिखाई देगा और उसके symbols दिखाई देंगे जैसे यहां पर अभी calibri light font है और यह सारे जो आपको नजर आ रहे हैं यह इसके symbols हैं font आप change कर सकते हैं उसमें से जिस font के symbols आपको पसंद आए वो आप चुन सकते हैं अगर आपको designer symbols चाहिए तो उसके लिए यहां से webdings font चुने इसमें आपको कई सारे और symbols मिलेंगे इसी तरह से और भी font हैं जैसे कि wingdings है इसमें भी आपको इस तरह के कई सारे fonts मिलते हैं अब जैसे यहां पर हमको यह एक symbol मिला जो हमारे text से संबंधित है इस पर click करके insert पर click कर देंगे और close कर देंगे यह देखिए यह हमारा symbol यहां पर insert हो गया है हम चाहते हैं कि हमारे text के नीचे आए तो enter press करके हम इसको नीचे ले आएंगे इस तरह से अब अगर इसका size बड़ा करना हो तो उसके लिए symbol को select करके home tap पर जाकर click करें इसमें आप font size पर जाएं और यहां से जो भी size आपको चाहिए वो size आप select कर लें इस तरह से आप PowerPoint में word art और symbol insert कर सकते हैं कई बार English लिखते वक्त हमें कुछ words की spelling पता नहीं होती और सही spellings लिखने के लिए हमें किसी अन्य वक्ति की या फिर internet की सहता लेनी पड़ती है MS PowerPoint के proofing tap के options की सहता से यह problem solve की जा सकती है आईए सीखते है proofing tap के options के बारे में यहाँ पर हमने कुछ text type किया हुआ है MS PowerPoint हमारे द्वारा लिखी गई गलत spellings को show करने लगता है यदि किसी भी शब्द के spelling गलत होती है तो उसके नीचे red line आ जाती है Spelling चेक करने के लिए या तो F7 की press करें या फिर review tag पर क्लिक करें यहाँ से spelling option पर क्लिक करें यह दिखिए right hand side पर एक window open हो गई है यदि हमने slide में कोई भी शब्द select नहीं किया होगा तो slide में जो भी पहला ऐसा शब्द होगा जिसके spelling गलत होगी उससे संबंदित सई spelling के suggestions इस box में दिखाई देंगे यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि यह जरूरी नहीं है कि जो शब्द आप slide में लिख रहे हो उसकी spelling गलत हो तभी उसके नीचे red line आए यदि वो शब्द MS PowerPoint की dictionary में नहीं होगा तो भी उसके नीचे red line आजाएगी यहाँ पर यह जो शब्द लिखे हैं ग्यान यग्य यह हिंदी भाषा के हैं और यह MS PowerPoint की dictionary में नहीं है इसलिए इसने जो अपने हिसाब से suggestions दिये हैं ग्यान word के लिए वो हमें नहीं चाहिए अब इन suggestions में से कोई भी spelling सही नहीं है हमको यही spelling रखना है तो या तो हम इसको ignore कर दें और अगर आपको यह word बार-बार यूज़ करना हो तो आप इसको MS PowerPoint की dictionary में add भी कर सकते हैं उसके लिए add पर जाकर अगर click करेंगे तो यह word इस dictionary में add हो जाएगा और ignore करने के लिए ignore पर click कर दें यह देखिए दोनो words के नीचे से red line चली गई है एक spelling सही होते ही दूसरा जो word है जिसकी spelling गलत होगी वो highlight हो जाएगा यहाँ पर landscape की spelling गलत है तो यहाँ suggestions में से सही spelling चुने और change पर click कर दें अगर पूरे text में वो spelling एक से ज्यादा बार आई है और सभी जगह आपको सही करना है तो change all पर click कर दें यह देखिए हमने तीन जगह पर landscape लिखा था और तीनों जगह इसकी spelling सही हो गई है इसे तरह से जो next word highlighted है उसकी spelling को भी हम सभी जगह पर सही कर देते हैं जैसे ही सभी spelling mistakes clear हो जाएंगी यह message आ जाएगा इसे ok कर दे अब चली आगे बढ़ते हैं और proofing tab का next option देखते हैं next option है thesaurus इसकी मदद से आप किसी word का समान अर्थ यानि पर्यावाची शब्द पता कर सकते हैं मान लिजे हम portrait शब्द का synonym यानि पर्यावाची शब्द पता करना चाहते हैं तो इस word को select करके thesaurus पर click करेंगे यह देखे ms powerpoint ने यहां पर portrait शब्द से मिलते जुलते कई शब्द दे दिये हैं इसमें से जो भी आपको सही लगे उसको select कर लें और उसको insert करना हो अगर तो यहां drop down arrow पर click करें यहां पर insert और copy दो option मिलते हैं आपको जो भी करना हो उस option क्लिक कर दें insert करने पर यह देखिए वो word यहां पर portrait की जगह पर आ गया है MS powerpoint में कोई presentation बनाते समय कई बार आपको कुछ online searching की जरूरत पढ़ सकती है अब आप powerpoint को छोड़े बिना ही किसी भी शब्द के बारे में वेप से पूरी जानकारी निकाल सकते हैं या फिर किसी particular word को या paragraph को किसी भी अन्य भाशा में translate कर सकते हैं मान लीजिए हमें Mount Everest पर presentation बनाना है यहां पर हमने topic लिख दिया है अब हम इस topic के बारे में कुछ जानकारी लेना चाहते हैं तो हम इस शब्द को select कर लेंगे अब या तो review tab में जाकर smart look up option पर click करेंगे या फिर selected word पर right click करके open हुए menu में से smart look up option चुन लेंगे यह देखिए इसमें आपको explore option के अंतरगत selected word से संबंधे ठे सारी जानकारी मिल जाएगी जैसे कि यहां पर Mount Everest की कुछ जानकारी और उसकी images आ गई है इसमें थोड़ा नीचे की तरफ Wikipedia की जानकारी है और उसके नीचे कुछ और wave results है हम अपने presentation में एक image insert करना चाहते हैं इसलिए हम उपर images पर click करेंगे यह देखिए यहां wave page पर Mount Everest की बहुत सारी pictures आ गई है यह free images हैं इसलिए हम इनका इस्तमाल कर सकते हैं हमें इस page से जो भी picture चाहिए वो हम अपने presentation में डाल लेते हैं यह यहां से जो picture हमको चाहिए वो हम copy कर रहे हैं इसको अब हम यहां पर अपनी slide में डाल देंगे यह picture हमने अपनी slide में insert कर दी है और अब हमको कुछ text भी डालना है तो यहां पर ही हमको इसके बारे में text भी मिल गया है इसको हम यहीं से copy करके और यहां पर paste कर सकते हैं explore option की मदद से अभी हमने mount Everest के बारे में जनकारी भी ढूंड ली और उसी के साथ हमको picture चाहिए थी वो भी ले ली अब यहां पर जो text दिया हुआ है इसमें से अगर किसी word का meaning पता करना है तो वो भी हम smart look up option के साहता से कर सकते हैं उसके लिए जिस भी word का meaning देखना हो उसको select करें उसके बाद smart look up option पर क्लिक करें यह वापस यहां पर sidebar आ गया है इसमें define option पर क्लिक करें अब यहां पर देखिए आपको word यहां पर नजर आ रहा है उसके meanings नजर आ रहे हैं उसके अलग-अलग अर्थ दिये हुए है as a noun, as a verb उसका origin भी दिया हुआ है कि वो word कहां से आया है अगर आप इस शब्द का उचारण सुनना चाहते हैं तो यहां पर एक speaker का जो निशान बना हुआ है इस पर क्लिक करके आप उचारण सुन सकते हैं अब हम आगे बढ़ते हैं और translate option के पहरे में आपको बता देते हैं जैसा कि इस option के नाम से ही clear है इसकी साहता से आप किसी भी शब्द को या फिर paragraph को एक भाशा से किसी अन्य भाशा में translate कर सकते हैं ट्रांसलेट करने के लिए पहले जिस भी शब्द या परिग्राफ को ट्रांसलेट करना हो उसे सेलेक करें अब रिव्यू टैब में जाकर translate option पर क्लिक करें इस option पर क्लिक करते ही एक menu open हो गया है इसमें आपको कुछ और सब options दिखाई दे रहे हैं यदि आप selected text को translate करना चाहते हैं तो यह पहला वाला option select करें इस dialogue box में yes पर क्लिक कर दें यहां पर आप देख सकते हैं कि side pen open हो गया है अब यहां पर from वाले box में जिस भी language में matter लिखा है वो वाली language अपने आप यहां आ गई है यहां पर English लिखा हुआ है वो नहीं हो तो जिस language में आपका matter है वो language आप drop down arrow पर क्लिक करके यहां से चुमने अब यहां पर two में French selected है इसलिए आप देख सकते हैं कि नीचे इस matter को इसने French में translate कर दिया है हम चाहते हैं कि यह matter हिंदी में translate हो इसलिए हम यहां पर क्लिक करके हिंदी चुन लेंगे या फिर जिस भी भाषा में आपको इसका translation चाहिए इन दी हुई languages में से आप उसको चुन लेंगे हिंदी यहां पर दी हुई है हमने इसको select कर लिया यह देखिए नीचे अब इस paragraph का translation हिंदी में आ गया है अब अगर आपको यह translation इंसर्ट या copy करना हो तो यहां इस drop down menu से आप इसे copy कर सकते हैं या फिर insert पर क्लिक करके सीथे slide में insert कर सकते हैं यह देखिए यह Hindi वाला मेटर यहां पर आ गया है हमने इसको वापस English में change कर लिया है चलिए अब हम आपको translate option के दूसरे sub option को use करना बता देते हैं open हुए menu में से choose translation language पर क्लिक करें translate to option के drop down menu में से वो भाशा चुने जो आप mini translator के pop-up में देखना चाहते हैं यहाँ पर हमने select किया है Hindi आप जो language चाहें वो select कर सकते हैं अब translate option में जाकर के mini translator पर क्लिक करें इस dialogue box में yes पर क्लिक करें अब जिस भी शब्द का अर्थ आपको देखना हो उस पर आप mouse ले जाएं यह देखे एक pop-up आ गया है जिसमें कि आपको उसका हिंदी में अर्थ दिखाई दे रहा है क्योंकि हमने हिंदी में अर्थ लिखा हुआ आ रहा है इसके नीचे भी कुछ options हैं पहला option है expand इस पर आप click करेंगे तो यह side pen खुल जाएगी यहाँ पर आपको उसका meaning दिख जाएगा और यहीं पर आपको insert और copy करने का option भी मिल जाता है यही option आपको pop-up में भी मिलता है यह देखे expand के पास में copy करने का option है इसके मदद से आप यह जो अर्थे इसको copy कर सकते हैं फिर play का option है अगर आप इसको play करेंगे तो जिस word पर आपने mouse रखा था उस word को यह पढ़कर के बता देगा तो फिर यह option बंद मिलेगा यह उसको play नहीं करेगा और अब हम play पर क्लिक करते हैं माउस international word पर है इसलिए वो play हुआ अगर पूरा paragraph selected होगा तो पूरा paragraph play हो जाएगा यह हमने पूरा paragraph select कर लिया है और अब हम play पर क्लिक करते हैं यह देखिए यह पूरा paragraph play हो रहा है इसको रोकने के लिए हम stop पर क्लिक करते हैं help के लिए यहाँ पर क्लिक करें और अगर आपको updated services चाहिए हो तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं आज कर हम इंटरनेट पर कई तरह के animation effects देखते हैं उन्हीं में से एक है handwriting animation MS PowerPoint में इस तरह का animation डालने के लिए सबसे पहले आप जिस text पर animation देना चाहते हैं उसे लिख कर अपने अनुसार formatting कर लें अब चूंकि हम handwriting animation insert कर रहे हैं तो उसके लिए हमें hand यानी हाथ के image की जरूरत होगी वो हमें इंटरनेट से डाउनलोड करना होगी हमने पहले से ही एक image डाउनलोड कर ली है और वो हमारी computer में saved है हम insert option की साहता से उस image को insert कर लेते हैं यदि image का background white है जैसा की आप इस image में देख सकते हैं तो इसमें पीछे जो text लिखा हुआ है वो छुप रहा है वो दिखनी रहा है इसलिए हम image का जो background है उसको transparent कर लेते हैं ताकि पीछे से जो text है वो नजर आ जाए उसके लिए image को select कर लें फिर format tab में color option पर click करें drop down menu में से set transparent color पर click कर दें इस image में से जो हिस्सा transparent करना है उस पर click करें यह देखिए हाथ की image को छोड़के जो पीछे background था वो हमको transparent करना था तो वो transparent हो गया है और अब पीछे से जो text है वो नजर आ रहा है यहाँ पर यह जो हाथ का size है वो थोड़ा बड़ा है इसलिए हम इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं break करके हमने इस image को छोटा कर लिया है और इस text के हिसाब से हाथ का size हम ले आए हैं अब हम एके करके text और image पर animation दे देते हैं पहले हम text को select करते हैं text को select करने के बाद animation tab पर click करें और animation option में से appear को select करें इसके बाद उपर दिखाई पड़ रही ribbon में से animation pen पर click कीजिए जिसे की right side में एक animation pen दिखाई पड़ेगे इस pen में आपको slide में जो जो animation inserted है वो दिखाई पड़ेंगे चुकि text पर हमने animation insert कर दिया है तो animation pen में उसके आगे दिखाई पड़ रहे drop down arrow पर click करेंगे यहां से effect options पर click करें अब यह जो dialogue box open हुआ है इसमे animate text वाले drop down menu में से by letter चुने by letter चुनने से फायदा यह होगा कि एक एक letter screen पर आएगा अब हम okay पर click कर देंगे यह दिखे आपको दिखाई दे रहा है कि इस तरह से एक एक करके letter screen पर आएगा हमने जो animation दिया है उसमें यहां पर यह जो letter के आने की duration है वो यहां पर auto select की हुई है तो वो animation की जो memory length है वो अपने आप इसने चुनी है अब आप उसको कितना जल्दी या कितना डिले के साथ यहां पर लाना चाहते हैं उसके हिसाब से duration खुद set कर दें हम यहां पर duration set कर रहे है 0.5 यह 0.50 हमने duration set कर दी है हमने text पर animation दे दिया है अब हम image पर animation insert करते हैं उसके लिए image को select करेंगे animation option के drop down menu में से custom path select करें custom path select करते ही cursor की जगह एक plus दिखाई पड़ेगा अब mouse की साहता से जो text आपने type किया हुआ है उसे लिखें यह देखें mouse की साहता से हमने यह text यहां पर लिख लिया है अब image को select करके start option के drop down menu में से with previous select करेंगे और duration में हम यहां पर time डाल देंगे हमने time डाल दिया है 3.25 एक बात हम आपको बता दें कि यह हमने अपनी image और animation के अनुसार setting की है with previous हमने इसलिए चुना है ताकि जो हमारा text है उसी के साथ यह जो हमारी image है वो भी चले after previous अगर हम चुनते तो पहले text आएगा और जो हाथ है वो थोड़ा सा late आएगा पर हम चाहते हैं कि दोनों एक साथ चलें इसलिए हमने with previous चुना है अब हम एक बार preview देख लेते हैं यह देखे यहां पर text और hand की जो speed है वो match हो रही है पर hand की image आखिर में भी दिखाई पड़ रही है हम चाहते हैं कि जैसे ही text लिखना खतम हो हाथ भी हट जाए तो उसके लिए image को select करेंगे अब animation pen में image के आगे दिखाई पड़ रहे drop down arrow पर click करेंगे open हुए menu में से effect options पर जाएंगे और यहां से after animation option के सामने दिखाई पड़ रहे drop down menu में से hide after animation select करेंगे ओके पर click करेंगे अब एक बार फिर से हम preview देखते हैं अब यह देखिए जैसे ही लिखना खतम होता है हाथ चला जाएगा जिस तरह से जब computer में कोई data load होने में वक्त लग रहा हो तो loading लिखा हुआ या उसका fine आ जाता है उसी तरह अगर आपको powerpoint presentation में जो अगली slide दिखानी है उसके बारे में कुछ समझाना है और तब तक आप चाहते हैं कि screen पर यह loading animation effect नज़र आए तो उसके लिए आप इस effect को कैसे दे सकते हैं यह हम आपको बता देते हैं सबसे पहले slide पर एक rectangle insert कीजिए इसका background color bright होना चाहिए आप अपने अनुसार कोई भी color चुन सकते हैं हमने यहाँ पर यह blue color चुना हैं अब इस rectangle के अंदर हम और 3-4 छोटे-छोटे rectangles insert करेंगे यह insert में shapes में जाकरके हम यहाँ पर और चोटे-चोटे rectangles insert कर देंगे इन rectangles का जो color है वो पीछे वाले बड़े rectangle से अलग होना चाहिए ताकि वो अलग दिखे तो हम ऐसा color ले रहे हैं जो blue पे बिलकुल अलग नज़र आए अब इसी को हम copy-paste करके आगे 2-3 जगर डाल देंगे एक बात का ध्यान रखें कि यह जो rectangles आप इसमें add कर रहे हैं या insert कर रहे हैं उनकी लंबाई एक जैसी नहीं होनी चाहिए लंबाई अलग अलग हो पर उनकी चोड़ाई एक जैसी होनी चाहिए ताकि वो एक पट्टी के रूप में नज़र आए यहाँ पर यह हमने लंबाई तो अलग कर दी है पर जो इनकी चोड़ाई है वो एक सरी की है अब एक एक करके इन सभी छोटे वाले rectangles पर हम animation effect दे देते हैं उसके लिए पहले वाले rectangle को select करके animation tap पर क्लिक करें यहाँ से fly in animation चुन लें यह देखिए यह rectangle नीचे की तरफ से fly करके आ रहा है हम चाहते हैं कि यह left side से आए उसके लिए effect options पर क्लिक करके drop down menu से from left चुनिए अब slide show चला करके देखते हैं कि पहले rectangle पर animation किस तरह set हुआ है यह दिखिए इस तरह से यह left की तरफ से आपको चलता हुआ दिखाई देगा इसी तरह से हम बाकी rectangles पर भी animation सेट कर लेते हैं यह हमने सभी rectangles पर animation सेट कर दिया है एक जरूरी बात का ध्यान रखना है कि बाकी के जो rectangles हैं उन पर आपको timing block के start option के drop down menu से after previous चुनना है जिसे कि slide show चलाने पर इन rectangles का animation अपने आप display होगा और आपको mouse से बार बार क्लिक करने की आवशक्ता नहीं पड़ेगी यानि जैसे ही पहले rectangle का animation खतम हुआ दूसरे का शुरू हो जाएगा दूसरे के बाद तीसरे का शुरू हो जाएगा और यह अपने आप एक के बाद एक आता जाएगा अब हम एक बार slide show चला कर देख लेते हैं यह देखिए यह इस तरह से एक के बाद एक rectangles जो हैं यहाँ पर आते जाएगे अब हम इस animation में एक चीज और add कर देते हैं यह यहाँ से हमने लिया text box और अब इसमें लिख देते हैं loading loading लिखने के बाद यहाँ पर हम team dots लगा देंगे अब इस text पर हम animation set कर लेते हैं उसके लिए animation tab में जाकर grow and turn animation चुनेंगे फिर timing block में start option के menu से with previous चुनेंगे जिससे कि जो last वाला rectangle है जब वो आएगा उसका animation शुरू होगा उसी के साथ यह loading वाला animation भी चलू हो जाएगा अब हम duration को थोड़ा बड़ा कर देते हैं हम इसे 2.75 कर देते हैं जिससे कि यह effect थोड़ी देर तक रुके और slide show के समय अच्छा दिखे 2.75 यहां हमने इसको कर दिया अब एक बाफर से slide show चला कर देखते हैं यह देखे लोडिंग एनिमेशन effect कम्प्लीट हो गया है यदि आप MS PowerPoint में काम करते वक्त किसी particular word या paragraph को explain करते हुए कुछ extra लिखना चाहते हैं और साथ ही यह भी चाहते हैं कि वो slide में दिखाई ना दे तो इसके लिए आप comment command का उप्योग कर सकते हैं कमेंट्स तब भी काम आते हैं जब आपको किसी का PowerPoint presentation चेक करना हो और आपको लिखे गए text में कुछ और points एड़ करवाने हैं तो आप comments में वो points एड़ करके दे सकते हैं चली देखते हैं MS PowerPoint में comments कैसे insert किये जाते हैं मान लीजे मुझे और मेरे कलीग को एक presentation पना कर अपने boss को देना है पर मेरा कलीग किसी कारण से office नहीं आ पाया है या फिर किसी अन्य कारण से हम PPT एक दूसरे के साथ discuss नहीं कर सकते हैं तो ये काम comments और notes की साहता से किया जा सकता है आएए देखते हैं कैसे मेरे कलीग ने यहाँ पर जो title लिखा है वो black color में है और मुझे ये red color में करवाना है उसके लिए मैं comment insert करना चाहती हूं तो पहले जिस text पर comment insert करना है उसे select कर लें अब review tab में जाकर new comment option पर क्लिक करें यह देखिए यहाँ पर right hand side पर comment box open हो गया है इसमें जो भी comment type करना हो वो type कर दें हमने यहाँ पर लिखा make the title in red color और हमारे कलीग को भीज दिया पर हमारे कलीग के पास भी कुछ suggestions हैं तो वो हमारे comment पर reply कर सकता है यह देखिए यहाँ पर कलीग ने reply किया है और PPT दुबारा हमें भीजती है अब यदि नया comment type करना चाहते हैं तो comments block में जाकरके new comment option पर click करें या फिर site pen में सबसे उपर दिखाई दे रहे new button पर click करके आप नया comment इंसर्ट कर सकते हैं यह देखिए यहाँ पर पीचे एक नया comment box आ गया है इसमें comment type कर दीजिए और फिर enter press कर दीजिए यह देखिए comment इंसर्ट हो गया है new button के पास में आप दो और button देख सकते हैं previous और next previous button से आप selected comment से पहले वाला comment देख सकते हैं और next button से आप selected comment के बाद वाला comment देख सकते हैं यही काम आप comment block में दिखाई दे रहे previous और next option पर click करके भी कर सकते हैं जब previous या next पर click करते हुए आप अपने presentation के सभी comments देख लेंगे तो यह message दिखाई देगा इसमें लिखा है powerpoint presentation के end तक पहुँच गया है क्या आप शुरू से continue करना चाहते हैं अगर आप फिर शुरू से comments देखना चाहते हैं तो continue पर click करें नहीं तो cancel पर click कर दें अब हम आपको slide में notes डाल कर बता देते हैं notes डालने के लिए नीचे दिखाई दे रहे notes option पर click करें उससे पहले हम आपको एक जरूरी बात बता दें कि ये notes और comments केवल आपकी सुविधा के लिए होते हैं ये slide show के समय दिखाई नहीं देते हैं notes में आप वो बात लिख सकते हैं जो आप slide में समझाना चाहते हैं मतलब पूरा content तो slide पर हो पर उसका explanation आप अपनी सुविधा के लिए notes में लिख सकते हैं ये देखें यह नीचे हमने हमको जो note डालना था वो डाल दिया है यहाँ पर notes के पास एक और option होता है comments का इस option के सहायता से आप comments वाले side pen को hide कर सकते हैं और दुबारा इसी option को क्लिक करने पर side pen side pen को आप यहाँ उपर जो cross का निशान है यहाँ से भी close कर सकते हैं अब यह देखे side pen जो है वो तो height हो गया है पर यहाँ पर comment box का icon आप देख सकते हैं इसका मतलब इस title पर या फिर इस title के किसी word पर कोई comment किया हुआ है हम नीचे वाला जो paragraph है इस पर भी कोई comment देदेते हैं इसके लिए नीचे वाले paragraph को select करेंगे review टैब में जाकर new comment option पर क्लिक करेंगे अब यह जो नया comment box आया है इसमें अपना comment टाइप कर देंगे यह हमने comment यहाँ पर लिख दिया है अब हम यह जो side pen है इसको height कर देंगे यह देखे अब नीचे वाले paragraph पर भी यह comment box दिखाई दे रहा है अब यदि आप यह देखना चाहते हैं कि document में कौन-कौन से comments inserted है तो उसके लिए show comments option के drop down arrow पर क्लिक करें यहां से comments pen पर क्लिक करें यह देखे जहां जहां भी जो भी comments डले हुए होंगे वो आपको यहां पर दिखाई दे जाएंगे आप चाहें तो इन icons पर क्लिक करके भी उस पर क्या comment डला है यह देख सकते हैं जिस comment icon पर आप क्लिक करेंगे वो comment pen में आपको selected नजर आएगा जैसे कि हम देखना चाहते हैं कि यहां पर कौन सा comment डला हुआ है उसके लिए हम इस icon पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए comment pen में यह जो नीचे selected comment नजर आ रहा है यह उस icon का है show comments option के drop down menu में एक और option होता है show mark up यह by default selected रहता है इसे यदि आप deselect कर देंगे तो यह देखिए यहां पर comments के जो icon बने हुए थे वो सब hide हो गए हैं हम इस option को दुबारा select कर लेते हैं यह show mark up जैसे हमने वापस select किया यह icon हमको फिर से नजर आने लगे हैं जैसा कि हमने पहले बताया था कि इस previous और next option का उपयोग करके आप अगले और पिछले comments देख सकते हैं और यदि किसी comment को delete करना हो तो उस comment box पर क्लिक करके comments block के delete option पर क्लिक करें यह देखे comment यहां से delete हो गया है या फिर side pen में दिखाई दे रहे comments में भी एक cross का निशान है उपर इस पर click करने से भी comment हट जाएगा इस तरह से tips और tricks उप्योग करके आप समय बचा सकते हैं और अपने काम को आसानी से कर सकते हैं सबसे पहले हम आपको copy paste करने का सरलसा तरीका बता रहे हैं यह इस slide पर हमने एक image insert की है और साथी कुछ text भी हमने यहां पर लिख दिया है अब मार लीजिये हम इस text को copy करना चाहते हैं सामने तब हम किसी भी text को या image को copy करने के लिए Ctrl C press करते हैं जिससे कि यह copy हो गया और अब जहां भी से paste करना है वहां पर mouse ले जाकरके paste करने के लिए Ctrl V की हम press करते हैं तो यह दिखिए यह यहां पर same text paste हो गया है अब हम आपको बताते हैं वह सरलसा तरेका जिससे आप यह काम बड़ी आसानी से कर सकते हैं जिस भी text या picture को copy करना हो उस पर click करें इसी text को हम वापस से copy करना चाह रहे हैं तो इसके लिए हमने इस पर click किया और अब Ctrl की press करके रखनी है और जहां भी इस text को paste करना है वहां तक उसे drag करके mouse का click छोड़ दें यह देखिए same text नीचे बड़ी आसानी से paste हो गया अगर आप image को इस तरह से copy paste करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं इस पर click करें और Ctrl की दबाते हुए इसको drag करके जहां पर चाहिए वहां ले जाके छोड़ दें यह तो हुई पहली tip अब हम आपको बताते हैं अगली tip यदि आपने कोई bulleted series बना रखी है जैसे यहां पर उदारन के लिए हमने यह numbers लिख दिये हैं यह कोई points भी हो सकते हैं अब इसमें आप कोई point उपर या नीचे करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको cut press करने की कोई जरूरत नहीं है हम आपको एक simple trick बताते हैं alter shift press कीजिए और up या down arrow keys को प्रेस करके आप point को उपर या नीचे ले जा सकते हैं point उपर ले जाने के लिए up key का यूज कीजिए और किसी भी point को अगर नीचे लाना हो तो down arrow key का यूज कीजिए अब हम आते हैं तीसरी tip पर आप slide show के बीच में कई सारे shortcut tricks का उप्यो कर सकते हैं उसके लिए slide show start होने पर F1 की press करें ये एक slide show help का dialog box open हो जाएगा इससे आपको slide show से संबंधित कई shortcuts मिलेंगे ये general tab के tricks हैं जैसे की Ctrl और S की press करने से आपको एक dialog box दिखेगा ये देखिए जैसे ही हमने ये keys press की तो ये dialog box आ गया है जिसमें सभी slides के number हैं जितनी slides presentation में होंगी उसके numbers यहां पर आ जाएगे और इस box के साहता से आप जिस slide पर चाहें उस slide पर जा सकते हैं Ctrl प्लस और Ctrl माइनस से slide show zoom in और zoom out कर सकते हैं यहां पर उपर ink laser pointer tab पर क्लिक करें यहां आपको कुछ और shortcuts मिलेंगे Ctrl P प्रेस करते ही यहां पर एक pointer आ जाएगा इसकी मदद से आप slide पर लिख्या हुआ कोई भी point या अगर कोई chart वगेरा हो तो उसको समझा सकते हैं अब यहां पर text लिखा है और उसमें अगर आपको कोई चीज अंडरलाइन करनी है तो आप वह भी कर सकते हैं तो हमने इसको अंडरलाइन कर दिया अगर आप किसी शब्द को या किसी चीज को encircle करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं यह free computer education प्रोवाइड करता है तो हमने free को encircle कर दिया अगर कोई खाली slide है और उसमें आप कुछ लिखना चाहते हैं तो इस pointer की मदद से आप लिख भी सकते हैं जैसे यही पर हम आपको लिख कर बता रहे हैं इस तरह से आप लिख सकते हैं pointer को disable करने के लिए दोबारा control P प्रेस करें स्कैप की प्रेस करके हम बहार आगे स्कैप की प्रेस करते ही यहां पर एक dialogue box आएगा और यह आप से पूछेगा कि क्या pointer द्वारा लिखा गया text slide में रहने देना है अगर आप text को slide में रखना चाहते हैं तो keep पर क्लिक करें नहीं तो discard पर क्लिक करें discard पर क्लिक करने से जो भी आपने text लिखा होगा वो हट जाएगा हम इसको रखना चाहते हैं इसलिए keep पर क्लिक कर रहे हैं यह देखिए slide में pointer की मदद से जो भी हमने लिखा था या उससे जो भी निशान बनाये थे वो इस slide पर नजर आ रहे हैं इसे तरह आप कई आन्ने shortcuts भी slide show में use कर सकते हैं अब हम आते हैं अगली tip पर यदि आप किसी slide में chart insert करते हैं इसको समझने के लिए हम एक chart यहाँ पर insert कर रहे हैं यह देखिए chart हमने slide में insert कर लिया है अब जब हम slide show presentation चलाते हैं तो chart एक ही बार में display हो जाता है जैसे यह हम तीसरी slide से slide show चला रहे हैं यह देखिए पूरा chart जो है वो एक ही बार में screen पर आ गया यदि आप chart को series wise या फिर category wise डिस्प्ले करना चाहते हैं तो वो कैसे करते हैं आये देखते हैं chart insert करने के बाद animation tap पर click करें अब यहां से जो भी animation आप chart को देना चाहते हैं वो select कर लें हमने यहां से यह fed को select किया अब हम फिर slide show चलाते हैं यह देखिए इस animation के बाद भी पूरा की पूरा जो chart है वो एक ही बार में display हो गया है इस chart में जो बार्ज हैं उनको one by one display करवाने के लिए अब हम animation tab के अंदर effect options पर click करेंगे अब drop down menu से by series या फिर by category select करेंगे हम इसमें अभी by series select कर रहे हैं अब हम वापस से slide show चला रहे हैं अब आप देखेंगे कि यह series wise एक एक करके यह bars आ रहे हैं यहां पर नीचे आप देख सकते हैं यह पहली category है फिर दूसरी category है तीसरी है फिर चौती है यह चार अलग-अलग categories है अगर हम by categories चुनेंगे तो एक एक category एक के बाद एक आती जाएगी हम effect option में जाकर के by category चुन रहे हैं यह वापस हम slide show में देखते हैं तो यह देखिए एक category आई फिर दूसरी फिर तीसरी फिर चौती एक एक करके यह category आ गई है इसी तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरे options भी हैं तो जिस भी तरह से आप उस chart को display करना चाहते हैं वो यहाँ से चुन सकते हैं आज हम आपको Microsoft PowerPoint में table insert करके उसे format करना सिखा रहे हैं हम आपको दो तरीकों से table बनाना बताएंगे साथ ही उसे format करना जैसे कि उसमें अलग-अलग border देना, background को color करना इत्यादी भी सिखाएंगे चलिए देखते हैं, PowerPoint में table कैसे insert की जाती है PowerPoint ओपन करके insert tab पर क्लिक करें Insert tab के menu बार में tables block के अंतरगर्थ आपको table का option दिखाई देगा इस पर क्लिक करें क्लिक करने पर एक menu open होगा जिसमें आपको कुछ options दिखाई देंगे पहला है insert table, इसके बाद भी insert table option है तिसरा option है draw table और चोथा option है excel spreadsheet हम एके करके इन सभी options को समझेंगे सबसे पहले हम पहले वाला जो insert table option है उसको समझ लेते हैं यहाँ पर पहले वाले option के नीचे आप कुछ blocks देख सकते हैं इस menu में दिखाई दे रहे blocks में से उतनी rows और columns पर mouse pointer ले जाएए जितने आप table में insert करना चाहते हैं हमें अपनी table में 4 rows और 4 columns चाहिए इसलिए हम 4 rows और 4 columns पर mouse pointer ले गए और आखिरी वाले block पर जाकर के हमने click कर दिया click करते ही slide में table insert हो गई है table insert होते ही आप देख सकते हैं उपर design tab enable हो गया है यदि ये tab दिखाई न दे तो table पर click करने पर ये tab आ जाता है इस tab में आपको table को format करने के लिए कुछ options मिलेंगे हम एके करके सभी options को समझेंगे सबसे पहला जो block है वो है table style option इसमें आपको कुछ sub options दिखाई देंगे पर इन options को समझने से पहले हम अपने table में कुछ headings डाल लेते हैं उदारन के लिए यहां पर हमने डाल दिया column 1, column 2, इत्यादी सारे columns को हमने इस तरह से नाम दे दिया table style options के अंतरगत पहला sub option है header row ये by default selected रहता है इसके selected रहने पर table में जो सबसे पहली row है वो highlighted रहती है मतलब table का header highlighted होगा यदि हम इसे T select कर देते हैं तो देखिए जो header है वहां से highlight हट गया है अब हम इसे दोबारा select कर लेते हैं table style option में next option है total row यदि हम इस option को select कर लेते हैं तो इससे table की जो सबसे आखरी वाली row होगी वो highlight हो जाएगी यह देखिए यहां पर यह हमारी table की आखरी row highlight हो गई है इसको हम deselect कर देते हैं table style options वाले block में तीसरा option है banded rows यह option भी by default selected रहता है इससे table की जो alternate rows है वो एक समान color की होती है इसको समझने के लिए हम अभी header row वाला जो option है उसको deselect कर रहे हैं अब यहां पर आप देख सकते हैं कि banded rows option के selected रहने से table में जो alternate rows है वो एक समान color की यहां पर होती है जैसे कि आप देखेंगे table में जो पहली और तीसरी row है वो एक जैसे color की है और दूसरी और चौती row एक समान color की है यदि हम इस option को deselect कर देते हैं तो यह देखिए सारी की सारी rows एक जैसे color की हो गई हैं अब हम इस option को फिर से select कर रहे हैं और इसी के साथ header row वाले option को भी select कर रहे हैं इस block में next option है first column यदि हम इस option के सामने दिखाई दे रहे check box पर click करके इसको select करते हैं तो देखिए table का पहला वाला जो column है वो highlight हो गया है इस में पहली row की तरह मतलब header row की तरह ही पूरे में यह dark color दिखाई दे रहा है इस block में अगला option है last column इस option को select करने पर table का जो last column है वो highlight हो गया है इसका मतलब इस पे भी header row और पहले column की तरह color fill हो गया है इस block का आखिरी option है banded column इस option को select करने से पहले हम banded rows, first column और last column यह जो options है इनको टी select कर रहे हैं अब हम जैसे ही banded columns वाले option को select करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं alternate columns का जो color है वो हमारी table में एक सरीका हो गया है मतलब पहला और तीसरा column एक जैसे color का है और दूसरा और चौथा column एक जैसे color का है अब आगे बढ़ते हैं और आपको table की कुछ अन्य styles के बारे में बता देते हैं design tab में जो next block है वो है table styles इस block के अंदर आपको table की कुछ predefined styles मिलेंगी यहाँ आप देख सकते हैं कि हम जिस भी style पर mouse ले जा रहे हैं slide का जो table है वो उसी style में दिखाई दे रहा है जैसे कि अभी इस style पर हमारा mouse रखा हुआ है तो नीचे slide में भी जो table है वो इसी तरह का दिखाई दे रहा है और इस style को confirm करने के लिए आपको उस style पर click करना पड़ेगा यहाँ पर दिख रहे drop down arrow पर click करके open हुए menu में से आप table के लिए और भी styles select कर सकते हैं जैसे कि हमें यह style चाहिए तो हम इस पर click कर देंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि slide में जो हमारा table है उस पर यह style apply हो गया है अब हम आपको कुछ और formatting options के बारे में पता देते हैं table styles block के अंतरगत अगला option है shading इस option को use करने के पहले हम अपनी table को select कर लेंगे और table को select करने के लिए इसकी जो यह boundary line दिखाई दे रही है इस पर कहीं पर भी click करें अब हम shading option के drop down arrow पर click करेंगे इस पर click करते ही देखिए एक menu open हो गया है इसमें आपको काफी सारे color दिखाई दे रहे होंगे इसमें से आप कोई भी color चुन सकते हैं जैसे हमने यह इस color पर click किया तो यहाँ पर आप background में देख सकते हैं कि हमारे table में भी वो color fill हो गया है यदि आप यहाँ पर दिखाई दे रहे colors के अलावा कोई और color चाहते हैं तो more fill colors option पर click करके आपको यहाँ से अने colors भी मिल सकते हैं चलिए इस window को हम close कर दे रहे हैं और आगे बढ़ते हैं shedding के drop down menu में next option है eye dropper eye dropper basically कोई color select करने के काम आता है इस पर हम click कर रहे हैं इसे click करने पर जो mouse pointer होता है वो एक dropper की shape का बन जाता है इसके साहता से आप slide में से कोई भी color अपने table में fill कर सकते हैं जैसे ही हम table border पर mouse ले गए तो यहां पर आप देख सकते हैं कि black color लिखा हुआ यहां पर दिखाई दे रहा है अगर हम इस पर click कर देंगे तो यही color हमारी table में fill हो जाएगा यह देखे पूरी table हमारी जो है वो black हो गई है यह देखे वापस से जब हम mouse को table की line पर ले गए तो आप यहां पर gray लिखा हुआ दिखाई वे रहा है इस पर click कर देंगे तो यह देखे है हमारी table में gray color फिल हो गया है अब हम table के background को reset कर देते हैं उसके लिए हम shading option के drop down menu में से no fill option पर click करेंगे यह देखे जैसे ही हमने no fill option पर click किया तो यहां से background color हट गया है पर उसके साथ ही हमने जो उपर heading बनाई थी column 1, column 2 जो लिखा था वो भी अब यहां पर दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि उसमें text का color white ही था तो वो अब इसी जो background है white background है उसी में मिल गया है तो हम उसको जो है select करके text का जो color है वो black कर देते हैं Shading option के menu में अब हम अगला option देख रहे है gradient इस option को click करने पर जो menu open हुआ है इसमें आप देख सकते हैं कुछ light variations है और कुछ dark variations है इसमें से आप जिस पर भी click करेंगे वैसा gradient टेबल के background में set हो जाएगा यह देखिए अब हमारी जो table है वो इस तरह की दिखाई दे रही है अब हम अगला option देखते हैं अगला option है texture इस option का उपयोग पहले से बने color image को table background में fill करने के लिए होता है अब हम यहाँ पर दिखाई दे रहे texture में से जिस पर भी click करेंगे वो table के background में set हो जाएगा कि देखिए अब हमारा जो table background है वो फिर change हो गया इस menu में आखरी option है table background जिसमें आपको वही सब options दिखेंगे जो हम इस menu में पहले देख चुके हैं इनसे आप table की background को अलग-अलग shade, color, texture इत्यादी दे सकते हैं table styles block के अंतरगत next option है borders यहां पर हमको borders अच्छे से दिख सके इसलिए हम इसको no fill कर देते हैं अब यहां पर menu में पहला option है no border जैसे ही हम इस पर click करेंगे तो आप देख पाएंगे कि table की जो सभी borders थी वो हट गई हैं इसी तरह यहां पर और भी options हैं जैसे की all borders इस पर click करते ही सारी borders यहां पर आ गई हैं इसी तरह से यहां पर और भी borders हैं जैसे की outside borders, inside borders इत्यादी हम एक दो border पर और click करके देखते हैं जैसे की हमने inside borders पर click किया तो यहां पर table में आप देख सकते हैं कि केवल अंदर की जो borders थी table के अंदर की वो आ गई हैं और outer border जो थी वो यहां पर दिखाई नहीं दे रही हैं उसी तरह से यदि हम borders menu के left border option पर click करते हैं तो आप देख सकते हैं table की केवल left side में एक border आ गई है, right side में अभी भी कोई border नहीं है यदि हम menu में diagonal down border पर click करते हैं तो यह देखिए यहां पर हमारी table इस तरह से दिखाई देगी और अगर हमको यह हटाना है तो उसके लिए हम फिर से diagonal down border पर click करेंगे जिसे की यह diagonal down border जो है वो हट जाएगी यह देखिए table वापस पहले की तरह हो गई है, अब table styles block में अगला जो option है वो है effects इस option का उप्योग करके हम table को विवेन effects दे सकते हैं जैसे ही इस option पर हम click करते हैं तो एक menu open हो जाता है जिसमें आपको तीन options दिखाई देंगे cell babel, shadow और reflection इन तीनों options के भी अलग-अलग submenu होते हैं जैसे हम पहले option पर mouse ले जाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं एक submenu open हो गया है यहां पर दिखाई दे रहे effects में से हम जिस भी effect पर click करेंगे वो effect हमारी table में apply हो जाएगा अभी यहां पर यह effect बहुत अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि जो color है यहां पर वो बहुत light है तो हम shading में जाकर के इसका color जो है वो थोड़ा सा change कर लेते हैं यह देखे अब जैसी हमने यहां पर dark color लिया तो आप देख सकते हैं कि cell bevel का effect यहां पर नज़र आ रहा है उसी तरह से shadow की sub menu में से अगर हम किसी option पर click करेंगे तो वो shadow हमारी table पर apply हो जाएगी यह देखे आप देख सकते हैं यहां पर पीछे table का shadow दिखाई दे रहा है इसी तरह से reflection के sub menu में से भी हम कोई सा भी reflection यहां से चुन सकते हैं अब यह देखे यहां पर नीचे table का reflection दिखाई दे रहा है तो जो भी style आप चुनेंगे जिस पर भी आप click करेंगे वो table पर apply हो जाएगी हमने table में एक एक करके जो भी effect दिये थे यदि यह सभी effects हम table में से हटाना चाहते हैं तो इन्हें हमें एक एक करके ही हटाना होगा इसके लिए हर एक effect वाला menu open करके हम उस effect को हटाएंगे सबसे पहले हमको cell bevel नहीं चाहिए तो यह sub menu open करके हमने no bevel पर click कर दिया इसी तरह से हम no shadow पर click करेंगे और reflection वाले option में से no reflection पर click कर देंगे यह देखिए सारे effects जो हमने डाले थे वो हमारी table में से हट गए है Design tab में next block है word art styles इस block में दिखाई दे रहे options की सहायता से आप अपने table के text को अलग-अलग style, color, border दे सकते हैं इस block में पहला option है quick styles इस पर click करने पर कुछ predefined styles आपके सामने आएंगी और जिस भी style पर आप click कर देंगे table का text उसी style में आ जाएगा जैसे कि हमने इस style पर click किया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ हमारा जो text था वो selected style का हो गया है फिर इस block में next option है text fill यहाँ click करने पर एक menu open होगा इसमें आपको कुछ options दिखाई देंगे इनके सहायता से आप अपने text को अलग-अलग color या effects दे सकते हैं इन सभी options के बारे में हम detail में पहले ही पिछले वीडियो में पता चुके हैं next option है text outline इस option की सहायता से आप table में लिखे गए text की outline को अलग-अलग color या effect दे सकते हैं और इस block में आखिरी option है text effects यहां click करने पर एक menu open होगा इसमें आपको अलग-अलग तरह के effects दिखाई देंगे जैसे की shadow, reflection, glow, इत्यादी अब यहां हमने shadow पर click किया तो यह एक sub menu open हो गया है इस menu में आप जिस भी shadow option पर click करेंगे वो shadow effect आपके text में दिखाई देने लगेगा यह देखिए इस तरह से इसी तरह से glow option के menu में भी आपको तरह-तरह के glow options मिलेंगे यहां पर भी जैसे जैसे आप अलग-अलग options पर जाएंगे आपको slide पर वो changes दिखाई देने लगेंगे अब इसमें से आपको जो भी option अच्छा लगे उस पर आप click कर सकते हैं यह देखिए यहां पर वो effect आ गया है और अगर आपको इसे हटाना है आपको यह नहीं चाहिए तो वापस glow पर जाकर no glow पर click कर देंगे चलिए अब हम बाकी के formatting options देख लेते हैं design tab का आखिरी block है draw borders इस block के अंतरगत आपको कुछ options दिखाई देंगे पहला है pen style इसके drop down arrow पर click करने से यह एक menu open हो गया है इसमें आपको different style की borders दिखाई दे रही हैं इसमें से कोई सा भी border style सेलेक करने पर mouse का जो pointer है वो एक pen के निशान में बदल जाएगा जैसे हमने इस border पर click किया अब आप table में जिस भी border पर click करेंगे वो आपकी चुनी हुई style में दिखाई देने लगेगा जैसे की column 1 के नीचे जो cell है हमने यहां पर एक border पर click किया तो यह देखिए यहां पर इसका border style change हो गया है यह वो style है जो हमने यहां पर चुना हुआ है अब हम देखते हैं अगला option यह है pain weight इसकी साहता से आप border की चौडाई सेट कर सकते हैं हम इसके drop down menu पर click करते हैं यह देखिए एक menu यहां पर open हो गया है इसमें आपको अलग-अलग weight दिखाई देंगे हम इसमें से 4 and half point पर click कर रहे हैं अब हम mouse से जहां पर भी या जिस भी border पर click करेंगे वो border जो भी style आपने select की होगी और जो भी यहां पर pain weight select किया होगा याने उसकी चौडाई select की होगी उसकी अनुसार बन जाएगी जैसे कि यहां पर पहले जब हमने click किया तब यह one point की थी इसलिए बहुत पतली बनी पर अभी हमने 4 and half point लिया है इसलिए यहां पर same border आपको चौड़ी दिखाई दे रही है अब हम चलते अगले option पर जो है pen color इसे select करने पर एक menu open होगा इसमें से आप जिस भी color का border बनाना चाहते हैं वो color यहां से select कर सकते हैं अब हम यहां से जो भी color select करेंगे हमारी border उसी color की बनेगी जैसे हमने यह color select किया अब अगर हम किसी भी border पर click करेंगे तो जो style हमने चुनी है जितनी चौड़ाई चुनी है और जो color चुना है उसके हिसाब से border बनेगी यह देखिए इस तरह से अब यह जो border बनी है वो हमारे selected color के हिसाब से बनी है अब आगे बढ़ने के पहले हम एक बार table को reset कर लेते हैं उसे पहले जैसा बना देते हैं टेबल को reset करने के लिए टेबल पर click करके borders option में से no borders पर click करेंगे draw borders block में जो next option है वो है draw table इसकी सहायता से हम अपने अनुसार table बना सकते हैं इसे click करने पर हमारा mouse का pointer जो है वो एक pen का shape ले लेता है अब इसकी सहायता से हम table बना सकते हैं आप जहां table बनाना चाहते हैं वहां पर mouse से click करें और वहां तक खीच कर ले जाएं जहां तक आप table चाहते हैं हम यहां तक table चाहते थे इसलिए हमने यहां पर mouse pointer को ले जाकर के उसे छोड़ दिया जैसे हमने mouse का click छोड़ा तो आप देख सकते हैं यहां पर एक row और एक column वाली table की outline पन गई है अब इसमें अन्य rows और columns कैसे जोड़ सकते हैं वो हम आपको बता देते हैं टेबल में एक से ज्यादा row add करने के दो तरीके हैं पहला तरीका यह कि आप अपने keyboard की tab key को press कर दें जैसे जैसे आप tab key प्रेस करते जाएंगे वैसे वैसे row टेबल में जुड़ती जाएंगी दूसरा तरीका यह है कि माउस को टेबल पर ले जाकर के राइट क्लिक करें open हुए menu में से यह यहां पर insert option पर क्लिक करें insert option पर क्लिक करते ही एक sub menu open हो जाएगा इसमें आपको कुछ options दिखाई देंगे जैसे की insert column to the left, insert column to the right, insert row above और insert rows below इन options की साहता से आप अपने टेबल में row और columns जोड सकते हैं जैसे की अभी हमने rows जोड़ी थी अब हम columns जोडना चाहते हैं तो हम यहां पर दिखाई दे रहे insert columns to left option पर क्लिक करेंगे यह देखे उस पर क्लिक करते ही हमारी टेबल में एक column जुड़ गया है इसी तरह से आप चाहें तो row भी add कर सकते हैं उसके लिए हम अपने टेबल में right क्लिक करके insert option पर क्लिक करेंगे और फिर insert rows below option पर क्लिक कर देंगे यह देखे यहां पर एक और row add हो गई है यह तो अभी हमने row और column को add करना देखा अब मान लीजिए आप अपनी टेबल में से row या column को delete करना चाहते हैं तो उसके लिए जिस भी row या column को delete करना चाहते हैं उसमें right क्लिक करेंगे जैसे हमको यह वाली जो row है उसको delete करना है तो इसमें जाकर के हम right क्लिक करेंगे और open हुए menu में से delete option पर क्लिक करेंगे delete option पर क्लिक करते ही एक sub menu open हो गया है इसमें आपको तीन options दिखाई देंगे delete columns, delete rows और delete table यदि आप column delete करना चाहते हैं तो delete column पर क्लिक करें और यदि आप row delete करना चाहते हैं तो delete rows पर क्लिक करें अब इसी तरह से अगर हमको पूरा टेबल डिलीट करना है तो ये वापस से हमने टेबल पर ja करके right click किया, delete option पर click किया और अब यहां से delete table पर click कर देंगे तो यह देखिये पूरी table यहां से delete हो गई है अब आपको Design Tab का आखिरी Option बता देते हैं, इसके लिए हम Table पर क्लिक करेंगे, जैसे हमने Table पर क्लिक किया, यह उपर Design Tab अपने आप Enable हो गया है, इस Tab में आखिरी Option है Eraser, इस Option के साहता से आप Table की Border को Erase कर सकते हैं, यानि उसे हटा सकते हैं, हम जैसे ही इस Option पर क्लिक करेंगे, माउस का जो Pointer है, वो एक Eraser के आकार का बन जाएगा, अब आप Table के जिस भी Border को Delete करना चाहते हैं, उस Border पर क्लिक कर दें, जैसे हमने इस Border पर क्लिक किया, तो यह देखिए, क्लिक करते ही यहां से वो Border डिलीट हो गया है, इस तरह से आप किस इसे भी Border को Delete कर सकते हैं, अब चलिए हम इस Table को भी Delete कर देते हैं, और Insert Tab में Table Block के अन्य Options देख लेते हैं, Table Option को क्लिक करने पर Open हुए Menu में अगला Option है Insert Table, इस Option की साहता से भी आप Table इंसर्ट कर सकते हैं, उसके लिए इस Option पर क्लिक करें, इस पर क्लिक करते ही एक छोटी सी विंडो ओपन हो जाएगी, यहां पर आपको Number of Columns और Number of Rows option दिखाई देंगे, इनकी साहता से आप यह सेट कर सकते हैं कि आपको Table में कितने Columns और कितनी Rows चाहिए, इसमें अभी 5 Columns और 2 Rows दिया हुआ है, आप चाहें तो यह Number चेंज कर सकते हैं, हम इसे ऐसा ही रहने दे रहे हैं, और OK पर क्लिक करते हैं, और OK पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं, कि यहां पर 5 Columns और 2 Rows वाली Table हमारी स्लाइड में इंसर्ट हो गई है, इस Table के लिए Formatting Options वैसे ही काम करेंगे, जैसे इस वीडियो में हम आपको पहले बता चुके हैं, इन Options के साहता से आप Table को अलग-अलग Color, Style, Effect सत्यादी दे स देखते हैं, अब हम Insert Tab में Table Block का अगला Option देखते हैं, यह है Draw Table, Table कैसे Draw की जाती है, और Table की Formatting कैसे की जाती है, यह हम आपको इस वीडियो में पहले ही बता चुके हैं, इस Option से भी आप उसी तरह Table बना सकते हैं, आगे बढ़ने से पहले हम इस Table को भी Delete कर देते हैं, अब हम देख लेते हैं Table Block का आखरी Option, टेबल मेन्यू में आखरी Option है Excel Spreadsheet, इस Option के सायता से आप PowerPoint की स्लाइड में Microsoft Excel की Spreadsheet इंसर्ट कर सकते हैं, यह हमने इस Option पर क्लिक किया, इस पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं, एक Microsoft Excel Spreadsheet हमारी स्लाइड में इंसर्ट हो गई है, यहां से आप इसे ड्रैक करके बढ़ा कर सकते हैं, यह Spreadsheet वैसे ही काम करती है, जैसे आप Excel में इसे उप्योग करते हैं, आज कल PowerPoint का उप्योग कई जगह होता है, जैसे स्कूल या कॉलेज में प्रिजन्टेशन देते समय, ओफिस में प्रिजन्टेशन देते समय इत्यादी, ऐसे में यदि आपका PowerPoint प्रिजन्टेशन आकर्शक हो, तो प्रिजन्टेशन देखने में भी अच्छा लगता है, और सामने वाले व्यक्ति पर उसका अच्छा प्रभाव भी पड़ता है, PowerPoint प्रिजन्टेशन को आकर्शक बदाने के लिए हम Shapes और Smart Art का उप्योग कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको Drawing Tools के Format टैप के अंतरगत, Insert Shapes और Shapes Styles ब्लॉग के Options की सहायता से, Shape Insert करना और उसे Format करने के बारे में समझाएंगे, PowerPoint ओपन करके Insert टैप पर क्लिक करें, Options ब्लॉग के अंतरगत आपको Shapes और Smart Art के Options दिखाई देंगे, चलिए पहले Shapes ओप्शन को समझ लेते हैं, इसके लिए हम इस ओप्शन पर क्लिक करेंगे, Open हुए मेन्यू में आपको अलग-अलग तरह के Shapes नज़र आएंगे, जैसे की, Lines, Rectangles, Basic Shapes, Block Arrows, इत्यादी, आपके Presentation में जैसा भी Data या Text हो, उसके अनुसार आपको जो भी Shape चाहिए, वो आप यहां से चुन सकते हैं, Shapes ओप्शन को बहतर तरह के से समझाने के लिए, हम यहां पर कुछ Shapes इंसर्ट कर रहे हैं, पहले हम एक Star यानी तारे का Shape इंसर्ट करते हैं, यह हमारे Recently Used Shapes में दिखाई दे रहा है, 5.Star नाम से यह मैन्यू में दिख रहा है, इस पर हमने क्लिक किया, Shape चुनने के बाद, जहां भी वो Shape ड्रॉ करना हो, वहां पर क्लिक करके, माउस की सहायता से ड्रैक करते हुए, क्लिक छोड़ दीजिए, कि देखिए, यह Star शेप हमने यहां पर ड्रॉ कर लिया है, हम जब भी कोई Shape इंसर्ट करते हैं, तो उपर यह Format टैब दिखाई देने लगता है, और यदि यह टैब नहीं दिखाई पड़ रहा हो, तो Shape पर क्लिक करें, ऐसा करते ही Format टैब आ जाएगा, इस टैब के माधियम से, Shape की पूरी Format टैब की जा सकती है, जैसे Shape में अलग-अलग तरह के Color कर सकते हैं, इसकी Outline को भी Color या Design दे सकते हैं, Shape में Shadow Effects दे सकते हैं, 3D Effects दे सकते हैं, इत्यादी, चलिए हम इसकी कुछ Format टैब करके बता देते हैं, यहाँ पर सबसे पहले है, Edit Shape Option, इस Option की सायता से आप अपनी स्लाइड में इंसर्ट किये गए Shape में चिंजिस कर सकते हैं, हम इस Option पर क्लिक करते हैं, इस Menu में कुछ Options दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर पहला Option है Change Shapes और दूसरा है Edit Points, यह दोनों Options यहाँ पर Active हैं, एक एक करके हम इन दोनों Options को समझेंगे, पहले हम Change Shapes को समझ लेते हैं, इस पर माउस ले जाते ही यह एक Menu ओपन हो जाएगा, इसमें सभी Shapes दिखाई पड़ेंगे, यदि आप इनमें से किसी भी Shapes पर क्लिक करते हैं, तो Slide में अभी जो Shapes है, उसकी जगह पर वो नया Shapes आजाएगा, जिस पर आप क्लिक करेंगे, माल लिजे हमने Smiley पर क्लिक किया, तो यह देखिए स्टार की जगह पर Smiley आ गई, अब हम वापस से Edit Option में Change Shape की सहायता से इसको स्टार बना देते हैं, अब यहाँ पर दूसरा सब Option है Edit Points, इस Option की सहायता से आप Slide में Insert किये हुए Shape के आकार में बदलाव कर सकते हैं, इसके लिए हम इस Option पर क्लिक करेंगे, उस पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं कि इस Shape में हर कॉर्णर पर यह काला रेक्टेंगल आ गया है, यदि हम इसमें से किसी भी काले रेक्टेंगल पर क्लिक करके ड्रेक करेंगे, तो वहाँ से इस Star का Shape चेंज हो जाएगा, यह देखे, जब हमने यहाँ पर क्लिक करके ड्रेक किया, तो यहाँ से Star का Shape चेंज हो गया है, ऐसे ही हमने दूसरे पॉइंट पर क्लिक करके ड्रैक किया और फिर छोड़ दिया तो यह इस तरह से जो भी शेप हमने लिया है उसका आकार हम बदल सकते हैं अब हम वापस इसे ओरीजिनल शेप में ले आते हैं और अब हम आगे के ऑप्षिन समझ लेते हैं यहाँ पर next option है text box यदि आप अपने शेप के अंतरगत कोई text लिखना चाहते हैं तो इस option की सहायता से आप वो कर सकते हैं इसके लिए text box option पर क्लिक करें और फिर उस shape के अंदर mouse की सहायता से एक text box बनाएं यह हमने text box बना लिया है अब यहाँ पर जो भी text टाइप करना चाहें इस text box के अंदर हम उसको टाइप कर सकते हैं यह यहाँ पर हमने text टाइप कर दिया है अब हम formatting के अन्य option समझ लेते हैं अब यहाँ पर draw a text box के बाद अगला जो option है वो है merge shapes अभी आप देख सकते हैं कि यह option active नहीं है उसके लिए slide में एक से ज्यादा shapes होना ज़रूरी है इसको समझने के लिए हम यहाँ से यह जो star shape है इसको हटा देते हैं और इसके जगह दो shapes insert कर लेते हैं एक तो हमने यहाँ पर circle insert किया और इसके साथ एक हम insert कर लेते हैं triangle अब जैसे हमने एक shape पर click किया format tab हमारा open हो गया है यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि merge shapes वाला जो option है वो अभी भी in active है यह active तब होगा जब हम इन दोनों shapes को एक साथ select करेंगे उसके पहले हम इन दोनों shapes को थोड़ा overlap कर देते हैं circle के ऊपर हमने triangle को ओवरलेब कर दिया है अब हम इन दोनों shapes को select कर लेंगे यहाँ पर format tab पर हमने click किया अब आप देख सकते हैं कि merge shapes वाला जो option है वो active हो गया है इस पर जब हम click करेंगे तो drop down menu open होगा इसमें आपको बहुत सारे options दिखाई देंगे पहला है union union option पर click करने पर आप देखेंगे कि दोनों जो shapes हैं वो मिल करके एक दिखाई देंगे अब यहाँ पर circle और triangle ये दोनों मिल गए हैं इसमें बीच में कोई अलग line आपको नहीं दिखाई दे रही है इसके बाद इसमें जो दूसरा option है वो है combine इस पर click करने पर जो overlapped part है वो यहाँ से हट गया है उसकी जगव background दिखाई दे रहा है इसके बाद इसमें जो अगला option मिलता है वो है fragment इस option में जो overlapped area है वो अलग से mark होकर के दिखाई दे रहा है और ये जो है एक तीसरा shape बन गया है अब आप जाहें तो इनको तीनों को अलग-अलग कर सकते हैं हम इनको वापस से जोड़ दे रहे हैं और अब हम देखते हैं इसमें अगला option वो है intersect इंटरसेक्ट option पर आप जाएंगे तो अभी जो हमको अलग से part दिखा था जो overlapped था वो यहां पर बाकी बच्चा हिस्सा चला गया है और केवल जो intersect part है वो यहां पर नजर आ रहा है और अगर हम subtract option पर जाएंगे तो इसमें जो पीछे वाला shape था यानि जो circle था इसमें से उपर वाला जो shape था यानि जो triangle था वो पूरा की पूरा गायब हो गया है और बच्चा हुआ जो circle है वो आपको नजर आ रहा है अब हम format tab के बाकी के options देख लेते हैं उसके लिए हम वापस star shape को लेकर के आ रहे हैं format tab में जो next block है वो है shape styles इस block के अंदर आपको shape के लिए कुछ predefined styles मिलेंगी आप यहां देख सकते हैं हम जिस style पर mouse ले जा रहे हैं slide में shape उसी style में दिखाई दे रहा है जिस भी style को आप confirm करना चाहते हैं उसके लिए आपको उस style पर click करना होगा जैसे हमने इस पर click किया तो यह देखिए यहां पर हमारा जो star था वो black हो गया है इस drop-down arrow पर click करके open हुए theme styles में से आप shape के लिए और भी styles select कर सकते हैं यहां पर भी आप देख सकते हैं हम जिस भी style पर mouse ले जा रहे हैं slide पर आपको उस हिसाब से changes दिखाई दे रहे हैं अब आपको जो भी style select करनी हो उस पर आप click कर दें तो वो style select हो जाएगी माली जी हमको यह वाला style चाहिए तो हम इस पर click कर देते हैं अब आप देख सकते हैं कि slide में जो shape है उस पर यह style apply हो गया है और अंदर लिखा हुआ जो text है वो भी चुने हुए style के अनुसार change हो गया है अब हम एक बार फिर से इस drop down arrow पर click करते हैं theme styles menu में नीचे की तरफ आप other theme fills option देख सकते हैं इस पर click करने पर एक और menu open हो जाएगा अब इस में से आप जिस भी theme पर click करेंगे वो आपके shape में apply हो जाएगी यह देखिए हमने इस theme पर click किया तो यह हमारे shape में apply हो गई है अब हम आगे बढ़ते हैं shape styles block के अंतरगत अगला option है shape fill इस option की सहायता से आप shape को अलग-अलग color दे सकते हैं यह हमने इस option पर click किया इस पर click करते ही यह एक menu open हो गया है इसमें आपको काफी सारी colors दिखाई दे रहे हैं इसमें से आपको इसा भी color चुन सकते हैं यह देखिए हम जहां पर भी mouse ले जा रहे हैं background में slide पर वो color दिखाई दे रहा है इसमें से आपको जो color अच्छा लगे वो आप fill कर सकते हैं उसके लिए आपको वहाँ पर click करना होगा यहाँ पर जो colors दिखाई दे रहे हैं अगर आप इसके अलावा कोई और color चाहते हैं तो उसके लिए more fill colors पर click करें इस option पर click करते ही आपको यह यहाँ से और color options मिल जाएंगे अभी हम इसको close कर रहे हैं वापस हम चलते हैं shape fill option पर इसके drop down menu में अगला जो option है वो है eye dropper eye dropper basically कोई color select करने के काम आता है हम इस पर click करते हैं इसको click करने पर यह जो mouse pointer है वो एक dropper के shape का बन जाता है इसकी सहायता से आप आपकी slide में अगर कोई भी color है तो उसको लेकर के अपने shape में fill कर सकते हैं जैसे कि हम अपना जो mouse है उसको shape के border पर ले गए तो देखें आप देख सकते हैं color code लिखा हुआ है gray color का और छोटे से block में वो कैसा color दिखेगा वो दिखाई दे रहा है अब अगर हम इस पर click कर देंगे तो यह देखिए यही color पूरे shape में fill हो गया है अब इसमें next option है picture इस option की सायता से आप shape में कोई भी picture वाला background set कर सकते हैं हमने इस option पर click किया इस option पर click करते ही insert pictures की एक window दिखाई देगी इसमें आपको कुछ options दिखाई देंगे यदि आप कोई picture online यानि internet पर search करना चाहते हैं तो bing image search पर click करके आप उसे search कर सकते हैं हम फिलहाल अपने computer में से ही कोई picture insert करना चाहते हैं हम from a file option पर click कर रहे हैं इस पर click करते ही एक window open हो गई है इसकी सायता से आप अपने computer में से जहां से भी picture लेना चाहते हैं वहां पर जाकर के picture पर click करें और insert पर click कर दें insert पर click करते ही वो जो picture है वो shape में insert हो जाएगी अब हम shape fill के अन्य options देख लेते हैं इसमें अगला option है gradient इस option को click करने पर ये जो menu open हुआ है इसमें आप देख सकते हैं कि कुछ light variations हैं और कुछ dark variations हैं इन्में से आप जिस पर भी click करेंगे वैसा ही gradient shape में set हो जाएगा जैसे कि हमने इस gradient पर click किया तो ये देखिए इस shape में वो ही gradient set हो गया है अब हम देखते हैं अगला option है texture इस option का उपयोग पहले से बने textures को shape में fill करने के लिए होता है यहाँ पर देखिए अलग-अलग textures दिये हुए हैं इसमें से जो भी texture हमको shape में fill करना हो वो हम चुन सकते हैं जैसे हमने इस पर click किया ये दिखिए ये वाला texture इस shape के अंदर आ गया है ये तो अभी हमने shape fill के option समझे अब हम shape styles block के दूसरे option समझ लेते हैं अगला option है shape outline इस पर जब हम click करेंगे तो फिर है कि ये menu open हो गया है इसमें आपको अलग-अलग तरह की outline अर्थाद border के options देखने को मिलेंगे इन options का उप्योग करके आप shape को अलग-अलग तरह की outline दे सकते हैं outline का color बदल सकते हैं उसकी चौड़ाई बदल सकते हैं इत्यादी उधारण के लिए हम slide में जो shape है उसकी outline की चौड़ाई बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ इस menu में से हमने wait option पर click किया अब इसकी सहायता से हमको shape की outline की जो भी चौड़ाई चाहिए वो हम चुन सकते हैं देखिए जैसे-जैसे हम mouse ले जा रहे हैं उस तरह से background में जो हमारा shape है उसकी outline की चौड़ाई बदलती जा रही है अब यहाँ पर shape outline में अगला जो option है वो है dashes इस पर जब हम जाएंगे तो एक और sub menu open हो जाएगा इसमें आपको अलग-अलग तरह की outlines दिखाई पड़ेंगी इसमें से आप जिस भी style को select करेंगे shape की outline उसी तरह की हो जाएगी यह देखे शेप styles block में अगला option है shape effects इस option का उपयोग करके हम shape को ribbon effects दे सकते हैं इस पर click करने पर एक menu open होगा जिसमें कुछ options दिखाई देंगे जैसे की preset, shadow, reflection, इत्यादी इन सभी options के भी अलग-अलग sub menu होते हैं देखे जैसे ही यहाँ पर हम mouse ले जा रहे हैं तो यहाँ side में उसका sub menu दिखाई दे रहा है यह हम पहले option पर आए जो है preset इस पर आते ही यहाँ पर उसका sub menu open हो गया है अब यहाँ पर दिखाई दे रहे effects में से हम जिस भी effect पर click करेंगे वो effect slide पर जो हमारा shape है उसमें apply हो जाएगा जैसे हमने इस पर click किया यह आप देख सकते हैं कि हमारा जो shape है वो उसी तरह से change हो गया है और वो effect यहाँ पर आ गया है इसी तरह से अगर हम shadow की sub menu में से किसी option पर click करते हैं तो वो shadow भी shape पर apply हो जाएगी यह देखिए यहाँ पर ऊपर आपको shadow दिखाई दे रही होगी इसी तरह से इसमें अगला option है reflection अब यहाँ से अगर हम किसी reflection पर click करते हैं तो वो effect हमारी picture में दिखाई देने लगेगा यह देखिए यहाँ नीचे reflection दिखाई दे रहा है glow में से अगर हम कोई effect चुनेंगे तो हमारा जो shape है उसके आसपास उस तरह का glow दिखाई देगा यह देखिए और वो ही reflection में भी दिखाई दे रहा है इसमें अगला जो option है वो है soft edges इसको समझने के पहले हमारा यह जो shape है इसको हम वापस पहले वाली स्थिती में जो original shape था उसमें हम इसको ले आते हैं इसके सारी effects हटा देते हैं यह effects हमें एक-एक करके ही हटाने होंगे और उसके लिए हम हर एक effect वाला menu open करके उसको हटाएंगे जैसे सबसे पहले हमने glow लिया यहाँ पर देखिए सबसे उपर no glow वाला option है इस पर click करेंगे यह देखिए यहाँ से जो glow वाला effect था वो हट गया है अब एक-एक करके हम सारे effects हटा देंगे reflection पे गए no reflection लिया तो यह नीचे से reflection चला गया अब हम गये shadow पर no shadow पर click किया तो इसकी shadow भी चली गई है preset पर जाकर के हमने no presets कर दिया यह इसका जो 3D design था वो भी चला गया है और अब shapes styles में से हम वापस से यह plain blue वाला जो है इसको select कर लेते हैं यह यहाँ पर हमारा जो shape है अब यह original style में आ गया है और अब हम इस पे soft ages वाला जो effect है वो लगाएंगे यहाँ soft ages पर जब जाते हैं तो एक sub menu open होता है जिसमें कुछ points दिये हुए हैं अब इसमें से हम जो भी points select करेंगे उसका असर हमें shape पर दिखाई देगा जैसे background में आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम points बढ़ा रहे हैं हमारा जो shape है वो blur होते जा रहा है जितना ज़्यादा points हम चुनेंगे shape उतना ही ज्यादा डल हो जाएगा यह दिखिए यह blur हो गया है अब इस effect को अगर हमको हटाना है तो हम वापस इस पर जाकर के no soft ages को चुन लेंगे यहाँ पर हमने slide में एक star insert करके रखा हुआ है किसी भी shape को कैसे insert करते हैं यह हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं अब इस पर क्लिक करने पर format tab open हो जाएगा format tab के पहले दो blocks के बारे में आप इस से पिछली वीडियो में समझ चुके हैं अब हम आगे बढ़ते हैं और tab के next block के options को देख लेते हैं next block है word art styles इस block में दिखाई दे रहे options की सहायता से आप shape में लिखे हुए text को अलग-लग style color और border दे सकते हैं उसके लिए पहले हम इस text का size पढ़ा लेते हैं इस block के पहले option में कुछ predefined text styles दी हुई हैं shape में text को select करके आप इसमें से जिस भी style पर click करेंगे text उसी style का हो जाएगा नीचे आप देख सकते हैं slide में वो changes आ रहे हैं drop down arrow पर click करने पर आपको और भी styles मिल जाएगी आप चाहें तो यहां से भी कोई style select कर सकते हैं जैसे कि हमने इस style पर click किया तो यहां पर देखिए जो हमारा selected text था वो उसी style में change हो गया है और अब अगर आप कोई और text लिखेंगे तो वो इसी style में लिखा जाएगा इस text को format करने के लिए पहले इस पर एक बार click करें इस पर click करते ही यह mini toolbar open हो गया है इसकी सहता से आप text को format कर सकते हैं अर्माल लीजे हमें इसका size कम करना है तो हम इसको कम कर सकते हैं और अगर बढ़ाना है तो हम इसे बढ़ा भी सकते हैं अब हम word art styles block के आने जो options से उनको देख लेते हैं इसमें अगला option है text fill इसे click करने पर एक menu open होगा इसमें आपको कुछ options दिखाई देंगे या अलग-अलग colors आपको दिखाई दे रहे हैं इसकी सहता से आप text को अलग-अलग color या effect दे सकते हैं इन सभी option के बारे में हम detail में पहले इस video में बता चुके हैं आपको इसके बाद यहां पर अगला option है text outline इसकी सहता से आप text की outline को अलग-अलग color या effect दे सकते हैं यह देखिए जैसे-जैसे हम mouse अलग-अलग color पर ले जाएंगे आप slide पर देख सकते हैं text की outline का color change होता जा रहा है अब इस block में आखिरी option है text effects इस पर click करने से एक menu open होगा इसमें आपको अलग-अलग तरह के effects दिखाई देंगे जैसे कि shadow, reflection, glow, bevel, इत्यादी इन सब effects के sub menu हैं जिस भी effect पर हम जाते हैं आपको side में उसका sub menu नजर आ जाता है यह जैसे हम shadow पर गए तो यह देखिए यहां पर इसका sub menu आ गया है text में दिखाई देने लगेगा और इसमें से अगर आपको कोई shadow effect चुड़ना हो तो उस पर click कर दें इसी तरह से आप reflection, glow, bevel यह सब चुन सकते हैं इस menu में last option है transform इसके sub menu में से यदि आप किसी option को select करते हैं तो आप देख सकते हैं text जो है वो उसी तरह से transform हो जाएगा इसमें से जो भी style आपको select करनी हो वो आप कर सकते हैं अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको format tab के अन्य options के बारे में बता देते हैं पर इन options को समझने से पहले हम अपनी slide में एक दो shapes और insert कर देते हैं जिससे कि आगे के ये जो options हैं वो हम अच्छे से समझ सकें यह हमने यहां पर कुछ और shapes insert कर लिये हैं format tab में next block है arrange इस block के options का उप्योग करके आप slide में inserted shapes को व्यवस्थित क्रम में ला सकते हैं जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो star shape है वो अभी sun shape और rectangle shape के पीछे है और हमें इसको आगे लाना है तो उसके लिए पहले हम इस पर click करेंगे और उसके बाद यदि हम bring forward के drop down menu में से bring forward पर click करेंगे तो यह देखिए star जो है वो sun shape के आगे आगे है पर अभी भी यह rectangle shape के पीछे है यदि आप चाहते हैं कि यह सबसे आगे आ जाए तो उसके लिए यहां पर हम bring to front option पर click करेंगे यह देखिए इस पर click करते ही star shape जो है वो बाकी सारे shape से आगे आगे है इसी तरह से यदि हम send backward के drop down menu में से send backward पर click करेंगे तो star पहले केवल rectangle shape के पीछे जाएगा यह देखिए जैसे हमने send backward पर click किया star shape rectangle के पीछे चला गया है जबकि अभी भी वो sun shape के आगे है अगर आप चाहते हैं कि star shape सबसे पीछे चला जाए तो उसके लिए send backward के drop down menu में हम send to back option पर click करेंगे अब आप देख सकते हैं कि star shape जो है वो सबसे पीछे चला गया है अब चलिए हम इन shapes को सही से arrange करके और आगे के option समझ लेते हैं यह देखे हमने इन shapes को arrange कर लिया है अब हम देखते हैं अगला option जो है selection pen इस पर click करने पर एक side pen open होगी इसमें आपको slide में inserted shapes की list दिखाई देगी और हर shape के नाम के आगे आपको एक आख की तरह बना हुआ निशान दिखाई देगा इसकी सहायता से आप किसी भी shape को hide या show कर सकते हैं जैसे कि हमने sun shape के सामने दिखाई दे रहे आख वाले icon पर click किया तो यह देखिए यहां से sun वाला जो shape था वो hide हो गया है और यहां sun shape के नाम के आगे जो पहले आख वाला निशान था उसकी जगह पर एक dash आ गया है अगर हम इस पर दुबारा click करेंगे तो sun shape हमको slide में फिर से दिखाई देने लगेगा अब हम arrange block के अन्य options के बारे में आपको बता देते हैं इसमें अगला option है align objects इस option के सायता से आप slide में inserted shapes को slide में दाएं बाएं उपर या नीचे align कर सकते हैं जैसे हमने star shape पर click करके align option के drop down menu में से align right पर click किया तो यह देखिए star shape की position change हो गई है पहले यह इस तरफ left में था अब यह right में आ गया है इसे तरह से हम जिस भी shape का alignment change करना चाहते हैं उसे select करके align option की सहायता से उस shape का alignment बदल सकते हैं माली जीए हमको sun shape का alignment change करना है तो इसको हमने select किया और यहां से हमने इसको align center कर दिया अब नीचे की बजाए हम इसको उपर लाना चाहते हैं तो align top कर दिया अब हम इनकी position वापस पहले जैसी कर देते हैं orange block में अगला option है group अभी आप यहां देख सकते हैं यह active दिखाई नहीं दे रहा है तो इसका उप्योग करने के पहले हम सभी shapes को select कर लेते हैं यहां पर अभी एक ही shape selected है अब हम सारे shapes को select कर लेते हैं उसके लिए हम control key को press करके सारे shapes को select कर लेंगे अब आप यहां देख सकते हैं कि group option activate हो गया है अब हम इस पर click करेंगे यहां पर अब आप देख सकते हैं एक और menu open हुआ है इसमें पहला option है group इस पर click करने पर जितने भी selected shapes हैं वो group हो जाएंगे अब यह जो तीनो shapes हैं इन सब का एक group बन गया है मतलब अब यह तीन अलग-अलग shapes ना होकर एक ही shape की तरह काम करेंगे अगर हम इसको move करते हैं तो आप यह देख सकते हैं कि तीनों की तीनों shapes एक साथ move कर रहे हैं अगर आप चाहते हैं इन shapes को वापस से अलग कर दिया जाए तो group के drop down menu में जाकर ungroup पर click कर दें ऐसा करने से यह वापस से तीनों अलग-अलग shapes हो गये हैं अब यह देखिए इसमें से हम किसी भी एक shape पर click करेंगे तो वो shape select हो जाएगा क्योंकि अब यह तीनों अलग-अलग shapes हैं अब हम चाहें तो इसको move कर सकते हैं इसे move करना हो तो इसे move कर सकते हैं इस तरह से हमें selection pen की आवशक्ता नहीं है इसको हम close कर देते हैं अब हम देखते हैं arrange block का आखरी option जो है rotate इस option के menu में दिखाई दे रहे option की सहायता से हम shapes को 90 degree पर left या right रोटेट कर सकते हैं या उन्हें vertically या horizontally भी rotate या flip कर सकते हैं यहां से हमने rectangle shape को select किया और उसके बाद यहां से हमने rotate right 90 degree option पर click किया तो यह देखिए यह square shape जो है वो rotate हो गया है अब हम इसे वापस left में 90 degree rotate कर देते हैं format tab में last block है size इस block में दो options है shape height और shape width इन options की सहायता से आप shape की height और width चेंज कर सकते हैं यह देखिए हमने shape height वाले box में दिखाई दे रहे up arrow से rectangle की height बढ़ा दी इसी तरह से आप in options में दिखाई दे रहे up और down arrow से shapes की height और width बढ़ा या घटा सकते हैं या फिर आप किसी भी shape की height या width घटाने या बढ़ाने के लिए उस shape पर click करके उसके border पर दिखाई दे रहे points की सहायता से भी आप किसी भी shape की height या width को बढ़ाया घटा सकते हैं इस तरह से उसके लिए आपको किसी भी point पर click करके उसे drag करना होगा अपनी आवशकता नुसार आप उसे drag कर सकते हैं यह देखिए shapes का उपयोग करके हमने जल चक्र यानि water cycle बनाया है आप भी powerpoint में shapes की सहायता से एक अच्छा presentation बना सकते हैं यह तो हमने manually shapes का उपयोग करके एक water cycle बनाया कि यदि आप चाहें तो smart art option द्वारा पहले से ही तयार किये गए cycles या flow charts में से कोई भी art चुन सकते हैं चलिए हम आपको smart art option के बारे में बता देते हैं insert tab में smart art option की सहायता से हम एक project management cycle बना लेते हैं उदारन के लिए किसी company के एक employee को एक project दिया गया और उसे कहा गया कि project पर काम करने से पहले उस project की strategy या planning एक cycle द्वारा तर्शाओ तो उस cycle के लिए हम power point में smart art का उप्योग कर सकते हैं यह insert tab में हम smart art option पर click करेंगे अब यह देखिए यहाँ पर smart art का जो menu है वो open हो गया है इसमें आपको कई तरह के smart art मिलेंगे जैसे की list, process, cycle, hierarchy, इत्यादी जब हम cycle पर click करते हैं तो यहाँ पर देखिए कई सारे cycle patterns नजर आ रहे हैं यह basic cycle pattern है वैसे यहाँ पर कुछ और patterns भी हैं हमें जो cycle बनाना है वो radial cycle की तरह होगा तो हम इस पर click करते हैं और अब ok पर click करेंगे यह देखिए ok पर click करने पर cycle यहाँ पर आ गया है अब इसमें text की जगह पर आपको जो भी type करना हो वो आप type कर सकते हैं यह देखिए यहाँ पर हमने text type कर दिया है अब project के अनुसार हम बाकी जगह पर भी text type कर देंगे यह देखिए हमने बाकी जगह पर भी text type कर दिया है अब हम cycle और text की थोड़ी formatting कर लेते हैं जब भी हम कोई शेप इंसर्ट करते हैं तो forwarding के लिए format टैब आ जाता है उसकी स्माट आर्ट इंसर्ट करने पर भी Boris टैब आ जाता है और साथ ही दिजाइन टैब भी आ जाता है Design टेब में आपको Smart Art के लिए अलग-अलग तरह की Designs के Option मिलते हैं जैसे कि आप Smart Art का Color चेंज कर सकते हैं उसके लिए Change Colors के Drop Down Arrow पर क्लिक करके आप यहां से कोई भी Color चुन सकते हैं जैसे कि हमने ये Color चेंज किया Smart Art Style से आप Smart Art की Style चेंज कर सकते हैं कि देखिए जैसे-जैसे हम अलग-अलग Style पर माउस ले जाएंगे Slide में आपको changes होते हुए दिखाई देंगे इस Drop Down Arrow से आपको और भी कई सारी Styles यहां पर मिल जाएंगी यह हमने इस Style को चुना तो यह Style देखिए हमारे Smart Art में Set हो गई है अब चलिए हम आपको कुछ और Options बता देते हैं Add Shape से आप इसमें और भी Blocks जोड सकते हैं जैसे हमने इस पर क्लिक किया तो यह देखिए यहां पर एक और Circle Add हो गया है Add Bullets की सहायता से आप Smart Art के Text में Bullets Add कर सकते हैं Text Pen से आप Art में Text Insert कर सकते हैं यह देखिए हमने Text Pen पर क्लिक किया तो यहां पर एक Text Pen ओपन हो गई है इसमें पहले से ही Inserted जो Circle हैं उनके Points लिखे हुए हैं जैसे कि Understanding, Designing, Implementing और Concluding अभी हमने जो नया Circle यह Insert किया है उसके लिए यहां पर हम Text Type कर देते हैं यह हमने Type किया Result तो यह देखिए जैसे हमने इसको यहां Type किया वह यहां पर अभी हमने जो नया Circle Add किया था उसके अंदर Type होकर आ गया है आगे Option है Promote और Demote इन दोनों Options को समझने के लिए हम Result वाले Block में दो Sub Points या Bullets डाल देते हैं उसके लिए हम Add Bullets पर क्लिक करेंगे और यहीं Text Pen में हम वह Bullets Type कर रहे हैं Part 1 और Part 2 अब यहां पर आप देख सकते हैं Result के अंदर यह दो Bullets नजर आ रहे हैं जो कि यहां Circle के अंदर भी आ गए हैं अब इसमें अगर हम Part 2 Option पर क्लिक करके Demote Option पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए Part 2 जो है वो Demote होकर के Part 1 का Sub Point बन गया है इसी तरह से यदि अब हम Promote पर क्लिक करेंगे तो यह वापस से Result का ही एक सब Option बन गया है अब हम इस Text Pen को Close कर देते हैं यहां पर आप देख सकते है Move Up और Move Down यह तो Options हैं इनकी सहायता से Cycle के किसी भी Circle को उपर या नीचे खिसकाया जा सकता है यह देखिए हमने Result वाले Circle को Select करके Move Up पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं वो Concluding से पहले आ गया है और अगर अब हम Move Down पर क्लिक करेंगे तो यह वापस अपनी जगह पर आ गया है Right to Left Option की सहायता से आप Smart Art के Layout को Right to Left या Left to Right Direction में दर्शा सकते हैं यह हमने Result वाले Circle को Select कर रखा है और अब अगर हम Right to Left पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए जो Left वाले Circle थे वो Right में आ गये हैं और जो Right वाले Circle थे वो Left में चले गये हैं अब यदि आप Smart Art पर किये गई पूरी Formating हटाना चाहते हैं तो वो Reset Graphic Option की सहायता से कर सकते हैं यह देखिए जैसे हमने इस पर क्लिक किया तो देखिए Smart Art में से पूरी Formating हट गई है आज हम आपको MS PowerPoint में Chart Insert करना बता रहे हैं कई बार जब हम PowerPoint में कोई Presentation बना रहे होते हैं और कुछ लिख रहे होते हैं तो कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिने हम Chart बना कर ही समझा सकते हैं MS PowerPoint में Chart एक ऐसा Feature या साधन है जिसका उपयोग Data को Graphic रूप में समझाने के लिए किया जाता है और Chart के रूप में Data समझने में आसान हो जाता है तो चलिए आपको बता देते हैं कि PowerPoint में Chart कैसे Insert किया जाता है Chart Insert करने के लिए Insert Tab पर क्लिक करें यहां दिखाई दे रहे Options में से Chart पर क्लिक करें यहां पर आपको अलग-अलग तरह के Chart दिखाई पड़ेंगे जैसे कि Column, Line, Pie, इत्यादी और जब आप इन में से किसी भी Chart पर क्लिक करेंगे तो यहां विंडो में आपको उस तरह का Chart दिखाई देने लगेगा जैसे अभी यहां पर Column वाला Chart selected है अगर आप Line पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए यह Line वाला Chart बन गया है Pie पर जाएंगे तो यहां पर आपको Pie Chart नज़र आएगा इन में से आपको जिस भी तरह का Chart चाहिए वो आप Select कर सकते हैं यहां पर हमने Column वाला Chart सेलेक्ट किया है और यहां पर आपको Column Chart के भी अलग-अलग टाइप्स नज़र आ रहे हैं इसमें से हम 3D Clustered Column को सेलेक्ट कर रहे हैं यहां पर से चार्ट टाइप सेलेक्ट करने के बाद OK पर क्लिक कर दें यह देखिए OK पर क्लिक करते ही यहां पर स्लाइड में Chart इंसर्ट हो गया है और उसी के साथ एक Excel शीट भी ओपन हो गई है अभी जो Excel शीट ओपन हुई है उसमें पहले से ही कुछ rough data है इस data को हटा करके जो data हम इस chart में दर्शाना चाहते हैं वो हम यहां पर डाल देते हैं जैसे यहां पर हमने यह data लिया है इसमें हमने एक electronic showroom में काम कर रहे top 3 employees की sales का data लिया है साथ ही इस sheet में यह भी लिखा हुआ है कि कौन से employee ने कौन सा product कितनी quantity में बेचा है जैसे कि मोहन ने 43 OPPO smartphones बेचे हैं 25 Lenovo laptop बेचे हैं 35 LG TV बेचे हैं और 45 Samsung refrigerator बेचे हैं इसी तरह से केशा में जिस product की जितनी cell की है वो यहां पर दिया हुआ है और प्रीतम की cells के details यहां पर दिये हुए हैं और उसी के हिसाब से यहां पर आप chart बना हुआ देख सकते हैं हमने जो Excel sheet थी वो close कर दी है और अब हम आपको chart के बारे में समझा देते हैं यहां पर chart में आप तीन कलर के बार्स देख सकते हैं और यह जो तीनों कलर हैं यह अलग-अलग employees के हैं इसको हम आपको थोड़ा बढ़ा करके बता देते हैं यहां पर जो blue कलर का बार है वो मोहन का है यह जो orange कलर का बार है यह केशव का है और जो grey कलर का बार है वो प्रीतम का है चार्ट में चार अलग-अलग products के अलग-अलग bars के ग्रूप बने हुए हैं यह OPPO smartphone का बार ग्रूप है यह Lenovo laptop का यह LG TV का और यह Samsung refrigerator का हर ग्रूप में जो तीन बार्स हैं वो तीनों employees की cell को दर्शा रहे हैं जैसे की हम OPPO smartphone का जो बार ग्रूप है उसको देखते हैं इसमें यह blue bar दर्शा रहा है कि मोहन ने OPPO smartphone की कितनी cell की है औरेंज बार दर्शा रहा है कि केशव ने OPPO smartphone की कितनी cell की है उसी तरह से grey bar से आपको पता चल रहा है कि प्रीतम ने इस product की कितनी cell की है वैसे ही दूसरे products के लिए ये आगे bars बने हुए हैं चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और chart की अलग-अलग designs और styles के बारे में समझ लेते हैं और chart को customize करना बता देते हैं उसके लिए यहाँ chart पर क्लिक करें ऐसा करते ही उपर ये जो design tab है वो active हो जाएगा इस tab में आपको chart के अलग-अलग designs और colors के लिए बहुत सारे options मिलेंगे चलिए हम इन options को समझ लेते हैं यहाँ पर सबसे पहला option है add chart element add chart element को क्लिक करने पर एक menu open होगा इसके अंतरगर्द आपको कई सारे options मिलेंगे यहाँ पर पहला option है axis axis पर mouse ले जाते ही एक और sub menu open हो जाएगा इसमें आपको दो और options मिलेंगे primary horizontal और primary vertical यदि आप primary horizontal पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए bars के नीचे पहले जो products के नाम लिखे हुए थे मतलब horizontal axis में जो नाम लिखे हुए थे वो हट गए हैं और यदि आप primary vertical पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए bar के side में जो products की quantity लिखी हुई थी मतलब vertical axis में जो product की quantity लिखी हुई थी वो यहां से हट गई है अब हम वापस से इन दोनों options पर क्लिक करके इसको पहले जैसा बना देते हैं इसमें भी आपको दो options दिखेंगे प्राइमरी horizontal और प्राइमरी vertical जिस भी option पर हम माउस ले जाते हैं तो उसका change जो है वो आपको यहां स्लाइड पर दिख जाता है यदि आप प्राइमरी horizontal पर क्लिक करेंगे तो आप चार्ट में horizontal axis में यह नीचे देख सकते हैं axis title दिखाई पड़ रहा है यदि आप टाइटल का नाम बदलना चाहते हैं तो चार्ट में दिखाई दे रहे axis title पर क्लिक करें और जो भी नाम इसे देना चाहते हैं वो टाइप कर दें यह जो axis title दिखा हुआ था उसको हमने हटा दिया है और इसकी जगह हम टाइप कर देंगे product name यह यहाँ पर हमने इस axis के लिए title टाइप कर दिया है अब अगला option जो आपको add chart element में मिलता है वो है chart title जैसे ही आप यहाँ पर mouse ले जाएंगे आपको यहाँ पर तीन options दिखाई करेंगे none above chart and centered overlay अगर आप none select करेंगे तो chart में से title हट जाएगा above chart select करने पर यह पूरे chart के ऊपर यहाँ पर chart title आएगा और अगर आप centered overlay इस option को select करते हैं तो यह देखिए जो chart title है यह जो horizontal nines दिखाई दे रही हैं यहाँ पर इसके बीच में आ जाएगा हम फिल्हाल chart के लिए कोई title नहीं चाहते हैं इसलिए हम none select कर रहे हैं अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला option जो है data labels यहाँ पर mouse ले जाते ही आपको फिर दो options दिखाई देते हैं none और data call out नन पर आप mouse ले जाएंगे तो देखिए जिस स्थिती में यह चार्ट अभी दिखाई दे रहा है वैसा ही रहेगा पर अगर आप data call out पर mouse ले जाएंगे तो जितने भी बार से उन सब के ऊपर data दिखाई देगा यह देखिए जैसे ही हम data call out पर mouse ले गए तो आप देख सकते हैं हर बार के ऊपर detail दिखाई दे रही है मालीजे हमने इसको select कर लिया अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस बार के ऊपर इसकी detail आ गई है कि OPPO smartphone की कितनी quantity बेची गई 43 इसी तरह से जो grey वाला बार है इसक आपको उनकी details दिख जाएंगी अब अगर हम data labels में से none को select करेंगे तो यह यहाँ पर जो भी data labels थे वो हट गए है data labels के बाद अगला जो option है वो है data table इसे select करने पर chart के अंतरगत ही आपको एक छोटी सी table दिखाई देने लगेगी यहाँ पर data table के अंतरगत submenu में आपको तीन options दिखाई दे रहे हैं नन, with legion keys, no legion keys जैसे जैसे इन options पर हम mouse ले जाएंगे, chart में changes नज़र आएंगे अब यहाँ पर इस menu में अगला जो active option हमको नज़र आ रहा है वो है grid lines, grid lines पर mouse ले जाने पर फिर आपको एक submenu दिखेगा, जिसमें आपको यह अलग-अलग options नज़र आ रहे हैं, जैसे जैसे आप इन options पर mouse ले जाएंगे, तो आपको इसके अंदर changes नज़र आने लगेंग कि किस तरह से यहाँ पर grid lines में अंतर आ रहा है, अब यहाँ से आप जो भी grid line से लेक करना चाहते हैं, वो select कर सकते हैं, यहाँ पर हमने select किया primary major vertical, जैसे हम इसको select करते हैं, तो देखे चार्ट में vertical grid lines भी नज़र आ रही हैं, इन्हें हटाने के लिए हम तोबारा से grid lines option पर जा करके primary major vertical पर click कर देंगे, अब देखें यहाँ से जो vertical lines थी वो हट गई है, add chart element में अगला option है legend, इस option के अंतरगत आपको कुछ और options मिलेंगे, इनसे आप यह select कर सकते हैं कि चार्ट में legend अर्थाथ employees के नाम कहां पर दिखें, अभी legend यानी employees के नाम चार्ट में यहाँ पर नीचे नजर आ रहे हैं, यदि हम चाहते हैं कि यह नाम चार्ट में ऊपर की तरफ दिखाई दें तो उसके लिए हम इस sub menu में से top option पर click करेंगे, यह देखें इस पर click करते ही जो employees के नाम है वो ऊपर आ गए हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं और design tab में अन्य options को समझ लेते हैं, design tab का अगला जो option है वो है quick layout, इसे click करने पर एक menu open होगा जिसमें आपको काफी तरह के chart layouts दिखेंगे, आप देख सकते हम जिस भी layout पर mouse ले जा रहे हैं, उसका preview chart में दिखाई दे रहा है, इसमें से हम जिस भी किसी chart layout पर click कर देखेंगे, उसके हिसाब से यहाँ पर आप देख सकते हैं, chart layout चेंज हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं, अगला जो block है वो है chart styles का, यहाँ पर सबसे पहला option है, change colors, इसे click करने पर यह एक menu open हुआ है, यहाँ से आप chart का color change कर सकते हैं, यह देख देखेंगे, जैसे जैसे हम mouse अलग-अलग colors पर ले जा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर chart का color भी बदल रहा है, जैसे हमने यह color select किया, यह देखेंगे, यहाँ पर chart का color change हो गया है, इसके बाद यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं, अगला जो option है, इसमें chart के कुछ predefined styles दिये हुए है, drop down arrow पर जब आप click करेंगे, तो आपको यहाँ पर और भी कई सारे styles नजर आ जाएंगे, यह देखेंगे, जैसे जैसे हम mouse अलग-अलग style पर ले जा रहे हैं, उसका preview हमको यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है, इसमें से आप जो भी style select करना चाहे है, वो select कर सकते हैं, design tab का अगला option है, switch row और column, अभी यहाँ पर यह वाला जो option है, वो active नहीं है, उसके लिए हमको data select करना होगा, उसके लिए यहाँ पास में select data का option मिलता है, जैसे ही आपस पर click करेंगे, तो यह जो data है, वो यहाँ पर आ जाएगा, इस वाली window को अभी हम close क कर देते हैं, यह यहाँ पर हमारी excel sheet, जिस पर data था, वो छोटी सी excel sheet यहाँ पर दिखाई दे रही है, इसको हम छोटा कर देते हैं, ताकि हमको अपना chart पूरा दिखाई दे, अब देखिए, जैसे ही यह data sheet यहाँ पर आई, design tab में switch row और column वाला, जो हमारा option था, वो active हो गया ह जब हम इस पर click करेंगे, तो आप यहाँ पर नीचे देखिएगा, chart के अंदर changes हो जाएंगे, और यह changes हमको केवल chart में दिखेंगे, यहाँ पर excel sheet में नहीं, यह जैसे हमने इस पर click किया, तो यह देखिए, यहाँ पर यह changes हो गया, और यह changes क्या है, यह हम आपको बता देते हैं, कि जब हम इस option पर click करते हैं, तो row वाला जो data है, वो columns में आ जाता है, और columns वाला जो data है, वो row में आ जाता है, अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि मोहन, केशव और प्रीतम, इनकी cells के, यह 3 bar groups दिखाई दे रहे हैं, और यह जो 4 bars हैं, वो इन 4 products के हैं, अगर हम य click करेंगे, तो यह फिर change हो जाएगा, यह देखिए, यह change हो गया है, अब यह जो है, चार products के bar groups दिखाई दे रहे हैं, और यह जो bars हैं, यह मोहन केशव और प्रीतम के द्वारा की गई cells के हैं, तो अभी यह जो bars हैं, वो employees के नाम के हैं, और इस पर click करते ही यह जो bars हैं, व products के नाम के बन जाते हैं, यहां से हम इसे close कर देते हैं, और अब हम आपको बता देते हैं, अगले option के बारे में, जो है, edit data, यदि आप chart को edit करना चाहते हैं, तो वो आप edit data option की साहता से कर सकते हैं, इसके अंतर गता आपको दो option मिलते हैं, edit data और edit data in Excel, इन दोनों यह options में, option की Excel sheet इसी document के अंतरगत open हो जाएगी, और दूसरे option की जो Excel sheet है वो अलग से open होगी, data में हम जो कुछ भी changes करेंगे, वो यहां पर chart में आपको अपने आप दिखाई दे जाएगे, यहां से Excel sheet खोल करके आप data में change कर सकते हैं, चलिए हम आपको data में कुछ changes करके बता देते है उसके लिए हम यहां से यह जो menu open हुआ है, इसमें से edit data पर click कर रहे हैं, यह देखिए, यह Excel sheet यहीं पर open हो गई है, अब चुकि हमको इसमें एक row और एक column बढ़ाना है, इसलिए हम इसका size बढ़ा कर लेंगे, और यह जो selected area है, इसमें भी हमको एक column और एक row बढ़ानी है, इसलिए इसके यहां corner पर mouse से click करके, इसे drag करके हम एक column और एक row बढ़ा देंगे, यह देखिए, यहां पर हमने एक column और यह एक row extra select कर ली है, अब जैसे ही यहां पर हम एक और employee का नाम लिखेंगे, मालीजे हमने यहां पर एक और employee का नाम लिख दिया, शाम, यहां पर यह नाम add करते ही आप देख सकते हैं, नीचे, यहां पर chart के अंदर भी employee का नाम add हो गया है, अब हम शाम वाले column में उसके द्वारा की गई cell का data डाल देते हैं, जैसे ही हमने यह शाम द्वारा की गई cells का data यहां पर डाला, आप देख सकते हैं, कि यहां पर chart के अंदर भी changes हो गए हैं, इस data के अनुसार, यहां पर पहले जो आपको तीन बार्स दिखाई दे रहे थे, इन तीन employees के, वहां पर अब एक और बार शाम के नाम का जुड़ गया है, यह वाला जो बार है इस कलर का यह शाम की cells को दर्शा रहा है, अब हम यहां पर row में एक product का नाम डाल कर देखते हैं, अभी हमारे पास चार products हैं, अब हम यहां पर एक product का नाम और बढ़ा रहे हैं, यह यहां पर हमने crompton fence नाम से एक product डाला, फेरे के चार्ट में भी crompton fence add हो गया है, पर चुकि इसमें अभी कोई data नहीं है, इसलिए यहां पर bars दिखाई नहीं दे रहे हैं, अब हम यहां पर sheet में सभी employees द्वारा की गई इस product की sales का data डाल देते हैं, यह देखिए जैसे ही हमने यहां पर mohan ने इस product की जितनी sell की है उसका data डाला, तो यहां पर mohan की sell का एक बार आ गया है, इसी तरह से जैसे जैसे हम दूसरे employees द्वारा इस product के sell का data डालेंगे, आप chart में changes होते हुए देख पाएंगे, यह देखिए, अब आप देख सकते हैं, चुकि यहां पर हमने data फिल कर दिया है, इसलिए अब यहां पर chart में भी वो पूरे changes आपको दिखाई दे रहे हैं, इस पर क्लिक करने पर यह charts वाला menu open हो गया है, जिसमें से आप इसी data के लिए नया chart चुन सकते हैं, यहां से हमने line chart में line with markers option को select किया, और उसके बाद okay कर दिया, तो यह देखिए, पहले जो chart columns में दिखाई दे रहा था, वो अब change होकर के इस style में आ गया है, कई बार हमें powerpoint presentation में arrow बनाने के आवश्यक्ता होती है, arrow बनाने के लिए हमें insert tab में जाकर arrow वाला shape insert करना पड़ता है, हम आपको एक ऐसा shortcut बता रहे हैं, जिसकी सहता से आप आसानी से powerpoint presentation में arrow insert कर सकते हैं, right pointing arrow बनाने के लिए पहले अपनी slide में जहां भी आप arrow बनाना चाहते हैं, वहाँ पर एक text box insert कर लीजिए, यह यहाँ पर हमने एक text box insert कर लिया है, अब यहाँ पर हम arrows अच्छे से दिख सकें, इसलिए font size बढ़ा रहे हैं, इस text box को भी थोड़ा बढ़ा कर लेते हैं, अब यहाँ पर हम पहले तो equal to के निशान लगाएंगे, उसके बाद greater than का sign लगा देंगे, जैसे ही हम greater than का sign लगाएंगे, यह देखिए, यहाँ पर right pointing arrow बन जाएगा, अब left pointing arrow बनाने के लिए, पहले less than का sign लगाएं, और उसके बाद दो equal to के sign लगाएं, यह देखिए, दो equal to के sign लगाते ही, left pointing arrow बन गया है, अभी यह जो हमने arrows बनाएं, यह देखने में hold थे, आप चाहें तो light arrow भी बना सकते हैं, उसके लिए, दो बार dash का sign लगाएं, और उसके बाद greater than का sign लगादें, तो यह देखिए, यह light right pointing arrow बन गया है, इसे तरह से आप light left pointing arrow भी बना सकते हैं उसके लिए पहले less than का sign लगाएं और उसके बाद 2 बार dash लगाँएं 2 बार dash लगाते ही यह light left pointing arrow बन जाएगा double pointing arrow बनाने के लिए less than का sign लगाईए फिर equal to का sign लगाईए और उसके बाद greater than का sign लगादीजी ये देखिए double pointing arrow बन गया है अब आगे बढ़ते हैं और आपको copyright ट्रेड मांक इत्यादी के sign लगाना बता देते हैं उसके लिए हम एक नई slide ले लेते हैं यदि आप copyright का mark बनाना चाहते हैं तो उसके लिए bracket open करके c लिखिए और फिर bracket close कर दीजी ये देखिए ये copyright का sign बन गया है इसी तरह से trademark का sign बनाने के लिए bracket open करें फिर tm लिखकर bracket close कर दें ये देखिए ये trademark का sign यहाँ पर बन गया है कई बार school, college में हमें अलग-अलग text, layouts या paragraph alignment इत्यादी समझाने के लिए अपने powerpoint presentation में example paragraph लिखने की आवशक्ता होती है example देने के लिए कोई भी text type करने में काफी समय चला जाता है इसी समस्या का समाधान हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं जिससे आपका काफी समय बचेगा साथ ही हम आपको powerpoint presentation में math equation insert करना और किसी chemical equation में subscribe और superscript कैसे लगाते हैं उसके shortcut भी बताएंगे powerpoint में हम random paragraph एंटर करने के लिए rant function का उप्योग करेंगे जिस तरह हम excel में rant function का उप्योग करके कुछ random numbers एंटर कर सकते हैं ठीक उसी तरह powerpoint में rant function का उप्योग करके random paragraph एंटर कर सकते हैं random paragraph एंटर करने के लिए slide में text box insert करें उसके लिए insert पर जाकर यहां से हम text box insert कर सकते हैं यहां पर हमने text box insert कर लिया है अब इसमें equal to का sign लगाएंगे और type करेंगे rant इसके बाद bracket open करके फिर close कर देंगे और enter प्रेस कर देंगे यह देखिए यहां पर कुछ random paragraphs आ गए हैं चलिए shortcut का एक और पाठ हम आपको बता देते हैं इसके लिए इन paragraphs को हम हटा देते हैं अब हम फिर से equal to का sign लगाएंगे rant formula टाइप करेंगे और bracket open करेंगे अब यदि आप कोई निश्चित संख्या में paragraphs और sentences चाहते हैं तो वो numbers यहां bracket के अंदर type कर दें उधारन के लिए हम slide में दो paragraphs एंटर करना चाहते हैं तो हमने type किया 2 और हम यह चाहते हैं कि हर paragraph में 3-3 sentences हों तो उसके लिए दो type करने के बाद कॉमा लगा के हम type करेंगे 3 अब हम bracket को close करके फिर enter प्रेस करेंगे अब आप यहां देख सकते हैं कि यहां पर 2 paragraphs आ गए हैं और दोनों ही paragraphs में 3-3 sentences हैं इसको फिर से undo कर देते हैं और एक और example देखते हैं माली जी हमें 4 paragraphs चाहिएं जिसमें 2-2 sentences हों तो यहां पर rent function type करके bracket में हम पहले type करेंगे 4 क्योंकि हमको 4 paragraphs चाहिएं फिर कॉमा लगा के जितने sentences के वो paragraphs चाहिएं वो number यहां पर type कर देंगे हम चाहते हैं कि 2-2 sentences के 4 paragraph हों तो 4 लिखने के बाद कॉमा लगा के अब हम type करेंगे 2 bracket close कर देंगे और enter press करेंगे अब यहां पर आप देख सकते हैं यह 4 paragraphs यहां पर आ गए हैं हर paragraph में 2-2 sentences हैं चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आपको PowerPoint के कुछ अन्य features और उनके shortcuts बता देते हैं अब हम आपको बताते हैं कि slide में math equation यानि गणितीय सम्मिकरन कैसे लिख सकते हैं math equation तब काम आती है जब हम office में finance से संबंधित या फिर school या college में maths या science संबंधित presentation देना चाहते हैं उधारन के लिए हमें इस slide में area of circle की equation लिखनी हैं तो उसके लिए insert tab के equation option के drop down arrow पर click करें यहां click करते ही math equations की एक list open हो जाएगी इसमें आपको अलग-अलग math equations दिखाई देंगी इसमें से आप जिस भी equation पर click करेंगे वो slide में insert हो जाएगी हमें area of circle चाहिए इसलिए हम इस equation पर click करेंगे यह देखे PowerPoint में math equation कुछ इस तरह से उपयोग की जा सकती है अब चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको equation option की drop down list के अन्य options के बारे में समझा देते हैं उसके लिए हम वापस से इन सारी चीजों को यहां से हटा देते हैं यहां पर से हमने पहले जो equation ली थी वो हटा दी है और अब हम वापस insert tab में equation के drop down arrow पर click करेंगे यहां पर next option है insert new equation इस option के सायता से आप equation खुड type कर सकते हैं उसके लिए इस पर click करेंगे यह देखें यहां पर लिखा हुआ आ गया है type equation here यहां design tab के अंतरगत आपको कुछ structures दिखेंगे इनमें से आप अपने अनुसार equation structure चुनकर equation type कर सकते हैं उदारन के लिए हमने script option को click किया इसे click करने पर यहां एक menu open हो गया है इस menu में आपको अलग-अलग subscribe और superscript के options देखने को मिलेंगे हम इनमें से एक option पर click करते हैं यह click करते ही देखिए हमारे द्वारा selected math structure slide में insert हो गया है अब हम इसे edit करते हैं उसके लिए यह जो नीचे वाला box है इस पर click करके type करेंगे a फिर उपर वाले box में click करके superscript type करेंगे यहां हमने square लगाने के लिए to type किया है तो यह देखिए यहां पर आप देख सकते हैं कि यह इस तरह से नजर आएगा इसी तरह powerpoint में आपको कई predefined equations और उनके structures मिल जाएंगे चले आगे बढ़ते और equation option की drop down list का आखिरी option देख लेते हैं इस list में आखिरी option है ink equation इस option को select करने पर आपका mouse pointer एक pen की तरह दिखाई देगा जिसकी सहायता से आप equation लिख सकते हैं जैसे हमने उस पर click किया देखिए यह window open हो गई यहां पर right math here लिखा हुआ है अब जहां पर यह लिखा हुआ है यहां पर हम equation लिखना शिरू करते हैं हमने लिखा a square फिर हम insert पर click कर देंगे insert पर click करते ही देखिए हमारे द्वारा लिखा हुआ equation slide में insert हो गया ये तो हमने equation option की सहयता से slide में equation insert करना सीखा चलिए अब हम आपको math equation में subscript और superscript बनाने का shortcut बता देते हैं माली जी हमें एक equation लिखनी है a square plus b square equals to c square अभी यहां पर हमने square के लिए ये two type किया है अब हमें इस equation में लिखे हुए सभी two को square बनाना है पहले हम इसका font size थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं अब हम control key press करके तीनो two को select कर लेंगे और उसके बाद control shift और plus squeeze को press करेंगे यह देखे अब यहां पर जो formula आप देख रहे हैं यह जो two था वो अब superscript बन गया है अब यह हो गया a square plus b square is equal to c square यहां पर हम आपको एक मतपुन बात बता दें कि अभी तो हमने एक साथ तीनों को superscript बनाया आप चाहें तो एक एक करके भी character को superscript बना सकते हैं चले आगे बढ़ते हैं और आपको किसी chemical equation में किसी number को subscript में लिखना बता देते हैं उसके लिए पहले यहां पर हम एक chemical equation लिख लेते हैं यह हमने लिखा 2H2 plus O2 is equal to 2H2O अब यहां से हम उन numbers को select कर लेंगे जिने हम subscript बनाना चाहते हैं इसके लिए भी हम पहले इस font को बड़ा कर लेते हैं यह हमने control की प्रेस करके एक एक करके उन सभी numbers को select कर लिया जिने subscript बनाना है अब control और plus keys को प्रेस करेंगे यह देखिए chemical equation के selected numbers सभ इसक्रिप्ट बन गए हैं हमने powerpoint में पहले से ही एक table insert की हुई है powerpoint में table कैसे insert की जाती है यह सीखने के लिए आप हमारे दौरा बनाई गए वीडियो insert a table and customize it with different styles, colors, etc. in ms powerpoint बाय क्या लेकि देख सकते हैं अब हम इस table पर click करेंगे इस पर click करते ही ऊपर menu बाहर में layout tab enabled हो गया है उस पर click करें इस tab में rows and columns block के अंतरगर्ट आप सबसे पहरा option देख सकते हैं delete इसके drop down arrow को click करने पर एक menu open होगा इसमें आपको तीन options दिखेंगे पहला है delete columns जिसकी सायता से आप selected columns को delete कर सकते हैं दूसरा है delete rows इसकी सायता से आप selected rows को delete कर सकते हैं और तीसरा है delete table जिसकी सायता से आप पूरा table delete कर सकते हैं उदारण के लिए हम column 2 पर click करके इस menu से delete column पर click कर रहे हैं तो देखिए second column delete हो गया है इसे तरह से आप row को भी delete कर सकते हैं या पर चाहें तो table भी delete कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते और उससे पहले ctrl z प्रेस करके table को पहले की तरह कर देते हैं ले आउट टैप के rows and columns block में अगला option है insert above इस option की सायता से आप selected row के ऊपर दूसरी row insert कर सकते हैं यदि आप एक से ज्यादा rows insert करना जाते हैं तो उसके लिए आपको उतनी rows select कर दी हैंगी चलिए आपको row insert करके बता देते हैं हमने row B में कहीं पर क्लिक किया इसके बाद insert above option पर क्लिक किया इस पर क्लिक करते ही देखे एक row insert हो गई है इसी तरह insert below option के सायता से आप row के नीचे दूसरी row insert कर सकते हैं हमने row B से row D तक तीन rows को select करके insert below option पर क्लिक किया तो देखे रो D के नीचे तीन rows insert हो गई है इस तरह आप किसी row के ऊपर या नीचे जितनी rows चाहें add कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं ले आउट अपके rows and columns block में अगले options हैं insert left और insert right insert left option की सायता से आप selected column के left side में दूसरा column insert कर सकते हैं और insert right option की सायता से आप selected column के right side में दूसरा column insert कर सकते हैं चलिए अब layout tab के merge block के options को समझ लेते हैं इसके लिए हम टेबल में कुछ data डाल देते हैं यह देखिए हमने टेबल में कुछ numbers लिख दिये हैं layout tab के merge block का पहला option है merge cells इस option की सायता से आप table में एक row या फिर एक column के एक से अधिक cells को combine कर सकते हैं चलिए हम आपको यह करके दिखा देते हैं जिन cells को merge करना चाहते हैं उन्हें select करें हमने C row के सभी cells को select किया अब merge cells option पर click करेंगे देखे click करते ही सभी cells combine हो गये हैं और data एक ही cell में आ गया है अब हम merge block का अगला option समझ लेते हैं अगला option है split cells इस option की सायता से एक cell में दो या दो से अधिक cells बनाई जा सकती है अधारम के लिए हमने C row के इस cell में click करके split cells option पर click किया click करने पर यह window आ गई है इसमें पूछा जा रहा है कि आप कितनी columns और rows आड़ करना चाहते हैं column और row बढ़ाने या गटाने के लिए आप यहां दिखाई दे रहे arrows की सहयता ले सकते हैं हमने number of columns को 3 पर set किया और row को 1 पर अब ok पर click करेंगे ok पर click करते ही देखिए selected cell तीन columns में split हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं layout tab में अगला block है cell size इस block में दिखाई दे रहे options की सहयता से आप table में cell की size बढ़ा या खटा सकते हैं यदि आप row की height बढ़ाना या खटाना चाहते हैं तो पहले उस row में कहीं पर भी click करें उसके बाद table row height के सामने दिखाई दे रहे box के up या down arrow पर click करके row की height बढ़ाया खटा सकते हैं देखिए हम up arrow पर click कर रहे हैं तो row की height बढ़ रही है इसी तरह down arrow पर click करने से height कम होगी इसके बाद है table column width option यदि आप column के width बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो पहले उस column में कहीं भी click करें उसके बाद table column width के सामने दिखाई दे रहे box के up या down arrow पर click करके column की width बढ़ाया घटाई जा सकती है देखिए हम up arrow पर click कर रहे हैं तो column के width बढ़ रही है इसी तरह down arrow पर click करने से width कम हो जाएगी cell size block का अगला option है distribute rows इस option पर click करके आप table की सभी rows की height को एक समान कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कि अभी हमारी table के कुछ rows की height अलग है तो हमने table पर click करने के बाद distribute rows option पर click किया और ये देखिए सभी rows की height एक समान हो गई है इसी तरह यदि आपके table में columns की width अलग अलग है और आप एक ही बार में उन्हें एक size का करना चाहते हैं तो table पर click करने के बार layout tab में आकर distribute columns option पर click करें ऐसा करते हैं सभी columns की width एक समान हो गई है चलिए अब आपको आगे के options की जानकारी दे देते हैं layout tab में अगला block है alignment इस block के options की सायता से आप table के text का alignment ठीक कर सकते हैं यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि text alignment से संबदेज वीडियोज आपको हमारे YouTube चैनल पर PowerPoint की playlist में मिल जाएंगे इस playlist के link हमने वीडियो के नीचे description में भी दी है layout tab का अगला block है table size इस block के options की सायता से आप table की height और width बढ़ा या घटा सकते हैं table की height बढ़ाने या घटाने के लिए table पर कहीं पर भी click कीजिए फिर table size block में height के सामने दिखाई दे रहे box के up arrow पर click करें यह देखिए height बढ़ रही है इसी तरह down arrow पर click करने पर table की height कम हो रही है और यदि आप table की width बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो इसके लिए table पर कहीं पर भी click करें फिर table size block में width के सामने दिखाई दे रहे box के up arrow पर click करें ऐसा करने से देखिए table की width यानी चोड़ाई बढ़ रही है इसी तरह down arrow पर click करने पर table की चोड़ाई कम हो रही है अब हम आपको बता रहे हैं layout tab के आखिरी block के बारे में यह आखिरी block है arrange blocking options की सायता से आप slide में insert किया हुए table को अपनी अनुसार align कर सकते हूं आज हम आपको powerpoint में view tab के कुछ options की जानकारी दे रहे हैं इन options की सायता से आप presentation का view बदल सकते हैं ruler, grid lines को hide या unhide कर सकते हैं slides को zoom in या zoom out कर सकते हैं इत्यादी तो चलिए आज का अध्याय शुरू करते हैं हमने यहां एक powerpoint presentation open किया हुआ है हम आपको सबसे पहले presentation views block के बारे में बताएंगे इस block के options की सायता से आप slide को अलग-अलग तरीके से देख सकते हैं इस block में सबसे पहले है normal view जब भी हम ms powerpoint पर काम करते हैं तो prior यही view दिखाई देता है जब भी आप यह देखना चाहते हों कि print होकर presentation कैसा दिखेगा तो normal view काम आता है next view है outline view हम इस पर click करते हैं इस पर click करते ही आप left side में देख सकते हैं कि slides की जगह केवल slides में लिखे हुए headings और text दिखाई दे रहा है आप चाहें तो यहां से भी text या फिर heading को edit कर सकते हैं देखें यहां हमने तीसरी slide में inappropriate rules के अंतरगत दिखाई दे रहे bullet points में एक और point add किया तो देखिए इस presentation के उसी slide में भी ये point add हो गया है presentation views block का अगला option है slide sorter इस पर click करने पर आप देख सकते हैं presentation की सभी slides के thumbnails एक साथ एक ही जगह पर दिखाई पड़ रहे हैं यहां से आप आसानी से अपने presentation की slides को आगे या पीछे arrange कर सकते हैं arrange करने के लिए केवल slide पर click करें और drag करके उसकी जगह change कर दें चलिए अब आपको अगले view की जानकारी दे देते हैं next option है notes page इसे click करने पर आप देख सकते हैं उपर slide है और उसके नीचे उस slide का note है print होने के बाद ये page कुछ इस तरह का दिखेगा अब हम देखते हैं presentation views block का आखरी option जो है reading view ये view slide show की तरह काम करता है पर ये slide show की तरह full screen में नहीं दिखता इस पर click करके हम आपको ये बता देते हैं ये देखिए इस view में presentation कुछ इस तरह से दिखेगा आगे की slide देखने के लिए इस slide पर click करें या फिर right की press करें skip की press करके हम इस view से बाहर आ जाते हैं चलिए अब view tab के आगे के blocks की जानकारी आपको दे देते हैं पर उससे पहले normal view पर click करके presentation को हम normal mode में ले आते हैं MS PowerPoint में view tab का अगला block है master views इस block के options की साहता से आप अपने presentation के लिए स्वयम कोई design बना सकते हैं यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि master views की विस्त्रे जानकारी हम आपको भविश्य में आने वाली वीडियो में देंगे फिलहाल हम view tab के show block की जानकारी आपको दे देते हैं show block में पहला option है ruler इस option का उप्योग करके ruler को height या unheight कर सकते हैं फिलहाल presentation में ruler नहीं दिख रहा है तो ruler को लाने के लिए ruler option के आगे बने box पर click करें यह देखिए इस पर click करते ही presentation में ruler दिखाई दे रहा है अब show block का दूसरा option है grid lines इस option के आगे दिखाई दे रहे box को click करने पर slide पर grid lines दिखाई देने लगती हैं यह graph की तरह होती हैं जिनके साहता से slide में insert किये हुए image, chart, इत्यादी को किसी particular जगर पर align और arrange करना असान हो जाता है हम grid lines के आगे दिखाई दे रहे box पर click करके इन्हें हटा देते हैं चलिए अब show block का तीसरा option देख लेते हैं यह है guides इसके आगे दिखाई दे रहे box पर click करने पर यह देखिए slide के बीच में एक horizontal और एक vertical guideline आ गई है आप इन guidelines को mouse की सायता से drag करके अपने अनुसार set कर सकते हैं और slide में insert किये हुए image, chart, इत्यादी को अच्छे से align और arrange कर सकते हैं हम guides के आगे दिखाई दे रहे box पर click करके इन्हें हटा देते हैं अब show block का चोथा option है notes इस option पर click करके आप presentation में slides के नीचे दिखाई दे रहे notes को hide या unhide कर सकते हैं अब इस slides के नीचे notes दिखाई दे रहे हैं हम notes option पर click कर रहे हैं ये देखिए notes option पर click करते ही सभी slides के नीचे से notes hide हो गए हैं यदि आप notes को unhide करना चाहते हैं तो दोबारा से notes option पर क्लिक कर दीजिए, ये देखिए notes फिर आ गए हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं और view tab का zoom block देख लेते हैं, इस block के options की सायता से आप slide को zoom in या zoom out कर सकते हैं, ये हम आपको करके दिखा देते हैं, जूम option पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करते ही एक window open होगी, इस window में आपको अलग-अलग zoom percent दिखेंगे, इन में से आप अपनी आवशक्ता अनुसार zoom percent चुन कर slides को अपने हिसाब से छोटा या बढ़ा करके देख सकते हैं, उधारण के लिए हमने 50 percent के आगे दिखाई दे रहे बटन पर क्लिक किया, अब OK पर क्लिक करेंगे, OK पर क्लिक करते ही देखिए, slide पहले से छोटी हो गई है, जूम के बाद अगला option है fit to window, इस पर क्लिक करने पर slide window की size में fit हो जाएगी, यानि normal size में आ जाएगी, हम इस पर क्लिक करते हैं, ये देखिए, fit to window पर क्लिक करते ही slide नormal size में आ गई है, पावर पॉइंट में view tab का अगला ब्लॉक है color oblique gray scale, इस ब्लॉक में सबसे पहला option है color जो पहले से ही selected रहता है, जिसके कारण हमारे presentation में सभी colors दिखते हैं, अब यदि आप अपने presentation को black and white करना चाहते हैं, तो नीचे दिखाई दे रहे options में से gray scale या फिर black and white पर क्लिक कर दीजी, gray scale और black and white options में ज्यादा फर्क नहीं होता है, हम gray scale पर क्लिक कर रहे हैं, इस पर क्लिक करते ही देखिए सभी slides की images और text black and white हो गई हैं, और साथ ही एक नया tab भी आ गया है, इस tab में अलग-अलग shades और effect के options दिये हुए हैं, हम जिस भी option पर क्लिक करेंगे, slide में insert किये हुए object पर उसका असर दिखेगा, उदारंग के लिए हमने inverse gray scale पर क्लिक किया, तो देखिए सभी slides कुछ इस तरह से दिखाई पड़ेंगी, यानि उनका जो background है वो black हो गया है, और यदि हम gray with white fill पर क्लिक करते हैं, तो सभी slides कुछ इस तरह से दिखेंगे, यहां हम आपको बता दें कि gray scale या black and white के सभी options तब उप्योगी होंगे, जब आपके presentation में कोई theme लगी हो, और आप अपने presentation का black and white print out निकालना चाहते हों, उदारंग के लिए हम एक theme लगा कर gray scale के options का उप्योग बता देते हैं, हमने ये theme चुनी है, अब view tab में आकर gray scale option पर click करेंगे, इस पर click करते ही देखे हमारे द्वारा set की हुई theme दिखाई नहीं दे रही है, पर अब यदि हम gray scale tab में दिखाई दे रहे किसी option पर click करेंगे, तो हमें theme दिखाई देने लगेगी, हमने light gray scale पर click किया, तो theme इस तरह से दिख रही है, वैसे ही बागे के options से shades चेंज होते जाएंगे, अब हम back to color view option पर click करके presentation को फिर से color में ले आते हैं, view tab का अगला block है window, window block में पहला option है new window, इस option की सायता से आप एक ही समय में एक ही presentation की दो या दो से अधिक slides पर काम कर सकते हैं, हम इसको करके दिखा देते हैं, new window option पर हमने click किया, click करते ही इसी नाम के presentation की एक और window खुल गई है, देखिए पहले वाले presentation के नाम के आगे one लिखा है और जो नई window खुली है, उसमें भी नाम वो ही है, बस नाम के आगे two लिखा हुआ आगया है, अब हम इन में से जिस भी window में change करेंगे, वो change दूसरी window में अपने आप हो जाएगा, यदि आप open की हुई windows को एक ही screen पर एक साथ देखना चाहते हैं, तो उसके लिए arrange all option पर क्लिक करें, इस पर क्लिक करते ही देखिए windows इस तरह से arrange हो जाएंगी और आप इन्हें एक साथ देख सकते हैं, यदि हम cascade windows option पर क्लिक करते हैं, तो powerpoint की windows एक के उपरे कुछ इस तरह से arrange हो जाएंगी, यहाँ हम आपको बताना चाहेंगे कि इस option की विस्तुरित जानकारी आप हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो, अब हम window block का आखरी option समझ लेते हैं, विंडो ब्लोग का आखरी option है, switch windows, इसके drop-down arrow को क्लिक करने पर एक menu open होगा, इसमें उन powerpoint presentations की list दिखेगी, जो फिल हाल आपके computer पर खुले हुए होंगे, इन message जिस भी presentation पर आप जाना चाहते हैं, उसके नाम पर क्लिक कर दें, उस पर क्लिक करते ही वो presentation आपके सामने आ जाएगा, आज हम आपको powerpoint में view tab के master views की जानकारी दे रहे हैं, master views block के options की सहता से आप अपनी अनुसार presentation की सभी slides के लिए layout जैसे की fonts, color, style, इत्यादी set कर सकते हैं, हम आपको बता दें कि master view में slide master theme option की तरह ही काम करता है, फर्क केवल इतना है कि slide master का प्रयोग एक साथ सभी slide में बदलाव करने के लिए किया जाता है, चलिए हम आपको एक उधारण देकर समझा देते हैं, हमने उधारण के लिए एक presentation open किया हुआ है, पहले हम इसमें एक theme set कर लेते हैं, उसके लिए design टैब में जाएंगे और theme block के drop down arrow पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ दिखाई दे रहे themes में से किसी भी एक theme पर क्लिक करेंगे, यह देखिए theme set हो गई है, अमा लिजे हम अपनी पहली slide में title में कुछ बदलाव करते हैं, जासे कि title को हमने underline कर दिया, तो यह change केवल इसी slide में होगा, बाकी slides में नहीं, यदि आप चाहते हैं कि यह change सभी slides में एक साथ हो जाए, तो इसके लिए हम slide master का उप्योग करेंगे, उसे पहले हम इस slide के title को पहले की तरह कर देते हैं, अब slide master का उप्योग करने के लिए view tab पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर master views ब्लॉक के अंतरगत slide master option पर क्लिक करेंगे, slide master option पर क्लिक करते ही आपको left side में slides के अलग-अलग layouts दिखेंगे, इन में से पहली वाली बड़ी slide master slide कहलाती है, इस slide में किये गए किसी भी परिवर्तन से अन्य सभी slides प्रभावित होती हैं, उदारण के लिए हमने master slide में title को underline किया, तो देखिए नीचे सभी layouts में title underline हो गया है, इसी तरह हम master slide में और भी changes कर देते हैं, हम title का color बदल कर blue कर देते हैं, और नीचे दिखाई दे रहे पहले bullet point को bold और red color का कर देते हैं, यह देखिए हमने सारी changes कर दिया हैं, और आप देख सकते हैं कि यह changes सभी layouts में दिखाई पड़ रहे हैं, चलिए अब आपको slide master tab के कुछ और options की जानकारी देते हैं, स्यादी से संबंधित options आपको edit themes और background block के अंदरगत मिलेंगे, यह options MS PowerPoint के design tab के options की तरह ही काम करते हैं, हम आपको बता दें कि इन options की अधिक जानकारी आपको हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो, अब आगे बढ़ने से पहले हम इस कस्टमाइज की गई master slide की theme को save कर लेते हैं, जिससे की भविश्य में हम उसका उप्योग कर पाएं, theme को save करने के लिए themes option के drop-down arrow पर क्लिक करें, फिर open हुए menu में से save current theme option पर क्लिक करें, इस पर क्लिक करते ही ये window आएगी, इस window में computer की उस location पर जाएं, जहां पर आप इस customize की हुई theme को save करना चाहते हैं, इसके बाद इस theme को जो भी नाम देना चाहते हैं, file name के सामने वाले box में वो नाम दे कर save पर क्लिक कर दें, save पर क्लिक करते ही ये theme save हो जाएगी, अब master views को close कर देते हैं, और देखते हैं कि हमने master slide में जो बदलाव किये हैं, वो हमारे presentation में कैसे दिख रहे हैं, और bullet points बोल्ड और लाल कलर के हो गए हैं, चलिए अब आपको बता देते हैं कि भविश्य में कभी अगर आपको यही customize की हुई theme set करनी हो, तो वो कैसे करेंगे, उसके लिए हमने एक नया presentation खोल लिया है, अब design tab में जाकर themes block के drop down arrow पर क्लिक करेंगे, ओपन हुए menu में से browse for themes option पर क्लिक करेंगे, उस पर क्लिक करते ही एक window open होगी, इस window पर आपने जहां customize की हुई theme सेव की हुई है, उस location पर जाएं, हमने computer desktop पर customize की हुई theme सेव की है, तो हम desktop पर जाएंगे और theme पर double click कर देंगे, double click करते ही ये theme, themes block में दिखाई देने लगेगी और साथ ही apply भी हो जाएगी, इसी तरह आप master slide की सहयता से ready-made themes को अपने अनुसार customize करके apply कर सकते हैं, यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि यदि आप अपने अनुसार नया layout बनाना चाहते हैं, यानि शुरुआत से ही उसमें title, picture, box, text box इत्यादी अपने अनुसार सेट करना चाहते हैं, तो उस पर आधारित वीडियो हम जल्दी publish करेंगी, अब हम view tab के master views का अगला option समझ लेते हैं, view tab में master views का अगला option है handout master, इस पर click करेंगे, handout master में slides कुछ इस तरह से दिखती हैं, अर्थाथ हम एक page पर 1, 2, 3, 4, 6, या फिर 9 slides का printout निकाल सकते हैं, फिलाल आप देख सकते हैं, एक page पर 6 slides हैं, यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि handout master तब उप्योगी होता है, जब हम बहुत अधिक audience को presentation दे रहे हूं, तो SMA presentation का ऐसा printout निकाल कर audience के बीच बाढ़ सकते हैं, जिससे audience presentation को हसानी से समझ सके, आप page setup block के slide पर page option से यह set कर सकते हैं, कि आपको printout के समय एक page पर कितनी slides का printout चाहिए, चले आगे बढ़ते हैं, और आपको master views block के आखिरी option की जनकारी दे देते हैं, उसके लिए close master view पर क्लिक करके handout master को बन कर देंगे, अब view tab पर क्लिक करें, master views का आखिरी option है notes master, इससे आप यह customize कर सकते हैं, कि जब notes के साथ presentation का printout निकालें, तो वो कैसा दिखे, हम notes master पर क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करते ही notes master view दिखेगा, और notes master tab भी enable हो जाएगा, इस tab के options की सहायता से आप printout निकालते समय notes वाली slides कैसी दिखे, वो design और layout सैट कर सकते हैं, चलिए हम इसके बारे में और जानकारी दे देते हैं, notes page orientation option की मदद से आप ये set कर सकते हैं, कि notes वाली slide portrait हो या lens gap, slide size option की सहायता से आप slide के आकार को बदल सकते हैं, place holder block में आपको कही सारे options दिखेंगे, इन options की सहायता से आप ये set कर सकते हैं, कि आपको notes वाली slide पर header, footer, date, इत्यादी डालना है या नहीं, next block है themes, यहां से आप notes वाली slide के print out की theme चुन सकते हैं, इसके बाद है background block, यहां से आप notes वाली slide के print out के लिए fonts, background, style, effects इत्यादी चुन सकते हैं, हम close master views पर click करके इस view से बाहर आ जाते हैं, हमें बाहर हैं, यहां से आपको, पूल्मकि क की बाहर हैं, इस समी हमें,